हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब? मैं हूं आपके मैम इला क्रांति और आज मैं आज सभी कक्षा दसवीं के बच्चों के लिए लेकर के आई हूं बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर का ONE SHOT REVISION, जिसमें मैं पूरा विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव ये चैप्टर आप लोगों को एक शॉट में पढ़ाने वाली हूं। बहुत मजेदार जादुई चैप्टर है ये, बहुत मजा आने वाला है आप लोगों को इस चैप्टर में। तो बिल्कुल जल्दी से फटाफट से सारे बच्चे आ जाओ, सारे दोस्तों को बुला लो भाई, कौन-कौन बच्चे आ गए हैं? चलो भाई फटाफट कमेंट करो, फटाफट फटाफट जल्दी से इस वीडियो की लिंक आप शेयर कर दो अपने WhatsApp ग्रुप में, Telegram ग्रुप में और जहां जहां आपके सारे दोस्त हैं, Instagram में, सारे जगह अपने दोस्तों को शेयर कर दो, स्कूल ग्रुप में भी भेज दो भाई। फटाफट से सारे बच्चे आएंगे तो जल्दी जल्दी हम आज के इस सेशन को स्टार्ट करेंगे, ठीक है? तो भाई आ, जल्दी हम बात करेंगे विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव की। तो भाई हम आ, विद्युत चैप्टर ऑलरेडी पढ़ चुके होंगे, राइट? तो वहां पर विद्युत धारा के बाद किस तरह से मतलब चुंबक का प्रभाव जो है देखने के लिए मिलता है, बिल्कुल एक जादूगरी की तरह होता है, बिल्कुल एक मैजिक होता है। बचपन में आप सभी बच्चों ने कभी ना कभी जादू जरूर देखा होगा, जादूगरी देखने के लिए कभी आप गए होंगे। कौन-कौन बच्चा गया है जल्दी से मुझे कमेंट्स करके आप सभी बच्चे बताएंगे कि आप में से कोई बच्चे कभी किसी ने भी जादूगरी देखी है, किसी जादूगर को देखा है जादू दिखाते हुए, हाँ कि ना? जल्दी से कमेंट्स करके बताओ, फटाफट कमेंट्स करके बच्चे बताते जाएंगे, ठीक है? तो बिल्कुल मैं आज आप लोगों को बहुत सारे ऐसी बातें बताने वाली हूं, ऐसे आप लोगों को टॉपिक्स बताने वाली हूं जिसमें बिल्कुल आप लोग जो है ये मैजिकल इफेक्ट जो चुंबक का जो है एक जादूगरी है वो उसके कॉन्सेप्ट्स को आप लोग पढ़ोगे, कैसे हो रहा है, क्या हो रहा है। जैसे कि आप लोगों ने अपने आसपास बहुत सारी चीजें देखी होंगी, ठीक है? आ, जैसे कि आप लोगों ने जो है मोटर वगैरह भी देखा होगा, यहाँ पर आप लोगों को जैसे डायग्राम में मैं दिखा रही हूँ, ठीक है? इस तरह के आप लोगों ने बहुत सारे यंत्र देखे होंगे, ठीक है? तो इन सब चीजों के बारे में हम डिस्कस करेंगे कि ये सारी चीजें जो है किस तरह से जो है चलती है और इसके पीछे का जो लॉजिक होता है, साइंस होता है, वो क्या होता है। सारे चुंबकीय प्रभाव से चलते हैं, सबको वन बाय वन करके पढ़ेंगे। पर सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि इस चैप्टर में हम कौन-कौन सा टॉपिक हम कवर करेंगे, ठीक है? तो क्या मेरे प्यारे बच्चे सभी रेडी हो? हाँ कि ना? जल्दी से बताओ, कमेंट्स करके बताओ, रेडी हो? चलो फटाफट से क्विकली स्टार्ट करते हैं। पहला टॉपिक है, हम सबसे पहले चुंबक के बारे में समझेंगे, चुंबकीय क्षेत्र के बारे में समझेंगे, है ना? चुंबकीय क्षेत्र के बारे में समझेंगे और चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के बारे में समझेंगे। उसके बाद हम किसी विद्युत धारावाही चालक के कारण चुंबकीय क्षेत्र देखेंगे। क्या किसी, अ, विद्युत धारावाही चालक के कारण चुंबकीय क्षेत्र, मतलब कि अगर किसी तार में हम लोग क्या करते हैं, अगर करंट बहाते हैं, विद्युत धारा बहाते हैं, तो उसके चारों तरफ कैसे चुंबकीय क्षेत्र बनता है, इस चीज को हम ध्यान से समझने वाले हैं। आ, उसके बाद परिनालिका में प्रवाहित विद्युत धारा के कारण चुंबकीय क्षेत्र। तो परिनालिका एक तरह की, एक तरह का यंत्र होता है, मतलब यंत्र मतलब एक सिस्टम है जिसमें जब अगर हम क्या करते हैं, धारा को अगर बहाते हैं, प्रवाहित करते हैं, तो उसमें किस तरह से जो है चुंबकीय क्षेत्र बनता है, इसको हम लोग सीखेंगे। उसके बाद चुंबकीय क्षेत्र में किसी विद्युत धारावाही चालक पर हम बल देखेंगे। ठीक है, पहले तो हम लोगों ने चुंबकीय क्षेत्र देखा, चुंबकीय क्षेत्र देखने के बाद हम बल की बात करेंगे, विद्युत मोटर के बारे में समझेंगे। तो आप लोगों ने मोटर तो बहुत सारे देख, बहुत सारे जगह देखा होगा, आपके घरों में भी कई कई जगहों पे मोटर इस्तेमाल किए जाते हैं, है कि नहीं। और उसके अलावा अब अब बच्चे तो बहुत स्मार्ट हो गए हैं और बिल्कुल जो है काफी सारे जगह वो जो है बिल्कुल इधर देख ताक करके पूरा सारा कुछ जो है पता लगा करके बिल्कुल इंफॉर्मेशन कलेक्ट करके लेकर के आ जाते हैं। जो बच्चे मेरे से कनेक्टेड है मैं जानती हूँ वो क्या करते हैं, बिल्कुल दोस्तों के साथ घूमते हुए हर जगह जाएंगे, पूछ के आएंगे कि भाई ये जो है मोटर कैसे चलता है, इसको क्या बोलते हैं, क्या इसको जनरेटर बोलते हैं, है ना। तो आप लोगों ने देखा होगा बहुत सारे जगह जनरेटर भी बिल्कुल चलते रहता है, डीजे वगैरह जो रहता है, आप आजकल जो डीजे बॉक्स बड़ा बड़ा जो लगा हुआ रहता है और वो पूरे सिस्टम में जो है वो उसको ऑपरेट करने के लिए वहां पर वो लोग जनरेटर लगा करके रखते हैं। घरों में बहुत सारे आ, मतलब जैसे कि आ, मोटर पंप वगैरह का इस्तेमाल बहुत सारे जगहों में किया जाता है। ठीक है, तो वो सब आप लोग देख रहे होंगे, पर वहां पर किस तरह से विद्युत मतलब कि विद्युत और चुंबक का क्या प्रेरण होता है जिसकी वजह से वो सारी चीजें जो है चलती है, तो ये विद्युत चुंबकीय प्रेरण भी हम देखेंगे। विद्युत जनित्र मतलब कि जनरेटर आप लोगों ने देखा होगा, है कि नहीं। अब कई जगह पे क्या होता है कि जैसे लाइट गोल वगैरह हो जाता है तो कई जगह जैसे शादियों में जनरेटर लगा होता है, आ, मतलब कि अगर गलती से कभी लाइट गोल हो गया तो भाई उसके लिए हम पहले से सिस्टम लगा करके रखे होते हैं, या तो फिर डीजे वगैरह जहां पर होता है, डीजे वगैरह जब इस तरह से निकलता है तो वहां पर भी उसको ऑपरेट करने के लिए क्या लगा होता है, जनरेटर लगा होता है। तो बहुत सारे जगह आप अपने आसपास लाइफ में आप लोगों ने देखा होगा अपनी जिंदगी में जहां पर ये सारी चीजें इस्तेमाल करी जाती है। और इन सबके पीछे का बेटा साइंस क्या होता है ये आज आप लोग जो है समझने वाले हो। घरेलू विद्युत परिपथ के बारे में भी हम समझेंगे। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं हमारा मैजिकल टॉपिक, मजेदार टॉपिक, चुंबक। सबसे पहले तो भाई चुंबक के खेल तो बचपन में मैंने भी खेले थे, क्या आप लोगों ने कभी चुंबक का खेल खेला? बिल्कुल मजा आता है ना, मजा आता है, है कि नहीं। तो भाई आप लोग यहाँ पर ये फोटो देख पा रहे हो, ठीक है। तो ये क्या है, देखो यहाँ पर आपको एक जो है बिल्कुल इस तरह से चुंबक दिखाई दे रहा है और ये यहाँ पर यू शेप में एक चुंबक दिखाई दे रहा है। तो वैसे चुंबक जो पाया जाता है, देखो चुंबक का, का मतलब क्या होता है, तो चुंबक जो यहाँ पर आकर्षण या प्रतिकर्षण का जब गुण देखा जाता है किसी इस तरह के पथरीले टुकड़े पे या छोटे से टुकड़े पे जब आकर्षण और प्रतिकर्षण का जब गुण देखा जाता है, ठीक है। तो वो क्या होता है, मतलब ये अगर अपनी तरफ किसी चीज को आकर्षित करेगा या अपने से ढकेलेगा, इसका मतलब क्या है, ये चुंबक है, ठीक है। ये किसको किसको आकर्षित या प्रतिकर्षित कर सकता है, तो लोहे या धातु से बन, लोहे से बनी चीजों को ये क्या कर सकता है, ये आ, आकर्षित और प्रतिकर्षित कर सकता है, लोहे की चीजों को आकर्षित या प्रतिकर्षित कर सकता है, ठीक है। इसके अलावा सबसे पहले मैग्नेटिक कंपास, चुंबकीय सुई जिसको बोलते हैं, आजकल तो मोबाइल फोन्स में जो है मैग्नेटिक कंपास और चुंबकीय सुई होती है, पर पहले के जमाने में बहुत से समय सदियों से जो है आ, कई जगहों पर दिशाओं के ज्ञान के लिए, है ना, क्या किया जाता था, इस तरह के मैग्नेटिक कंपास या चुंबकीय सुई का इस्तेमाल किया जाता था, ठीक है। जिससे जो है, जैसे कि समुद्र में अगर समुद्र की लहरों के बीच में कोई जहाज तैर रही है तो उनको कहाँ से पता चलेगा कि कौन सा डायरेक्शन है, कौन सी दिशा है, ठीक है। तो इस तरीके से मैग्नेटिक कंपास या चुंबकीय सुई के इस्तेमाल से वो क्या करते हैं, ये पता लगाते हैं कि कौन सी दिशा में हमको आगे बढ़ना है, ठीक है। तो इस तरह से और भी बहुत सारी चीजें हैं। तो भाई देखो, यहाँ पर आप लिख सकते हो कि जो चुंबक होता है, चुंबक जो है सबसे पहले तो ये 600 ईसा पूर्व में जो है चुंबक देखा गया, और यहाँ पर जो है ये <clears throat> ईसा पूर्व, ठीक है, देखा गया, चुंबक के बारे में खोज किया गया सबसे पहले। और यहाँ पर आ, मतलब कि मैग्नेटाइट करके एक मटेरियल होता है, ठीक है, सबसे तो वो बहुत सारी चीजें हैं जिसकी वजह से हम लोगों को यहाँ पर जो है मैग्नेटिक, मतलब कि ये मैग्नेटिक चीजें हम लोगों को मिलती है। इस चुंबक को हम जो है अंग्रेजी में क्या बोलते हैं, मैग्नेट बोलते हैं, ठीक है। तो इसके बारे में वैसे आप लोगों ने कक्षा छठवीं से आठवीं के से ले आठवीं तक लेकर के बीच में आप लोगों ने थोड़ा बहुत चुंबक के बारे में तो जरूर पढ़ा होगा, छोटी छोटी चीजें आप लोगों ने पढ़ी होगी। अब आप लोग कक्षा दसवीं में आ गए हो तो बिल्कुल आप थोड़े से डिटेल्स में इसके बारे में, चुंबक के बारे में आप लोग पढ़ोगे, इसके साइंस को समझोगे। और जब आगे की कक्षाओं में आप जाओगे, जैसे कि कक्षा बारहवीं में, तो और भी ज्यादा डिटेल में आप लोगों को पढ़ना है। तो अगर आप चाहते हो कि आप जो है अपने स्कूल में कक्षा दसवीं और बारहवीं में अच्छा परफॉर्म करो, तो उसके लिए आप लोगों को ये जो विद्युत और चुंबक वाला जो चैप्टर अध्याय है आपका, ये बहुत अच्छे से क्लियर होना चाहिए। समझ में आ रहा बेटा? पक्का ना? श्योर समझ में आ रहा है कि नहीं? चलो ठीक है, तो बिल्कुल आप लोग को जो है अगर इस चैप्टर को आप अच्छे से ध्यान से पढ़ोगे तो आगे की क्लासों में भी आप लोगों को बहुत से अच्छे नंबर लेकर के नंबर लेकर के आ सकते हो, और सारे जो छोटे छोटे कॉन्सेप्ट्स हैं वो बहुत से अच्छे से आप लोगों को क्या होंगे, क्लियर हो पाएंगे, ठीक है। तो बिल्कुल इस तरह से जो है यहाँ पर चुंबक बना। और इसके बाद आ, हम ये देख सकते हैं कि जो विद्युत है और चुंबक, इसके पहले हम लोगों ने विद्युत वाला चैप्टर पढ़ा था, ठीक है। तो विद्युत वाले चैप्टर में क्या हो रहा था, विद्युत वाले चैप्टर में हम जो है आवेश, हमारे पास क्या था, विद्युत आवेश था, और विद्युत आवेश जब क्या हो रहा था, प्रवाहित हो रहा था, ठीक है, तो हम लोगों को क्या मिल रही थी, विद्युत धारा के विद्युत आवेश के प्रवाहित होने के कारण हम लोगों को विद्युत धारा मिल रही थी और जब जो है विद्युत धारा मिल रही थी और जब आवेश था, ठीक है, इस आवेश के चारों तरफ़ एक प्रभाव क्षेत्र बनता था जो क्या कहलाता था, विद्युत क्षेत्र कहलाता था। क्या कहलाता था? विद्युत क्षेत्र, जिसको हम क्या करते थे, ई अक्षर से प्रदर्शित करते थे, ठीक है। और यहाँ पर जो आवेश था, ये मान लो कि अगर बिंदु आवेश अगर कोई है, मान लो कि यहाँ पर एक कोई धनात्मक आवेश है, ठीक है, तो इस आवेश का जो क्षेत्र था वहाँ पर क्या महसूस होता था, महसूस होता है, यहाँ पर बल महसूस होता है। हम लोगों ने जो है पिछले चैप्टर में जो है थोड़ी बहुत विद्युत के रिलेटेड जब हम लोगों ने ये चैप्टर पढ़ा था तो वहाँ पर हम लोगों ने बातें पढ़ी है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो बल है वो क्या कहलाता है, विद्युत बल कहलाता है। बिल्कुल आप लोगों को मैंने इसके पहले वाले लेक्चर में इन सब की चीजों के बारे में पढ़ाया था। और जब हम चुंबक की बात करते हैं, ठीक है, तो चुंबक की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पर क्या होता है, ये जो है एक धातु होता है, ठीक है, मतलब एक प्रकार का धातु होता है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, मैग्नेटाइट, ठीक है, जिससे क्या बनता है, मैग्नेट बनता है, ठीक है, किससे क्या बनता है, मैग्नेट बनता है। अब इस मैग्नेट में क्या होता है, चुंबकीय गुण पाया जाता है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, चुंबकीय गुण पाया जाता है, इसलिए हम लोग इसको बोलते हैं क्या, चुंबक। चुंबकीय गुण का मतलब यह है कि ये किसी लोहे की बनी वस्तुओं को क्या करता है, या चुंबक को या लोहे की बनी वस्तुओं को अपनी तरफ आकर्षित करता है या फिर प्रतिकर्षित करता है। तो यहाँ पर आकर्षण और प्रतिकर्षण का गुण देखा जाता है इन चुंबकों में, आकर्षण और प्रतिकर्षण का गुण देखा जाता है, जिसकी वजह से बहुत सारा जो है हम लोगों को मैजिकल परफॉर्मेंस इसका देखने के लिए मिलता है, जिसकी वजह से हमारा साइंस बहुत ज्यादा डेवलप किया। हम लोगों ने अभी तक के बहुत सारे जितने भी टेक्निकल डेवलपमेंट किए हैं वो बिल्कुल इस विद्युत और चुंबकीय प्रभाव के कारण ही कर पाए हैं, ठीक है बेटा, समझ में आ रहा है? ओके, चलो बहुत अच्छी बात। तो ये हो गया। अब यहाँ पर जो है ये जो आकर्षण और प्रतिकर्षण जो पाया जाता है, इस क्षेत्र को हम क्या बोलते हैं, चुंबकीय क्षेत्र बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम इसको, चुंबकीय क्षेत्र बोलते हैं। और इस चुंबकीय क्षेत्र के प्रभाव क्षेत्र में एक तरह के इन आकर्षण और प्रतिकर्षण जिन बलों का अनुभव किया जाता है, इनको हम कहते हैं क्या, चुंबकीय बल। क्या बोलते हैं हम, चुंबकीय बल। तो पूरे चैप्टर में ये सारी चीजें ही जो है हम डिटेल में पढ़ने वाले हैं। विद्युत से रिलेटेड हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं और बिल्कुल इन प्रभाव क्षेत्रों में यहाँ पर विद्युत बल जहाँ पर लग रहा होता था, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी हम आकर्षण और प्रतिकर्षण देखते हैं, है कि नहीं? आकर्षण और क्या देखते हैं, प्रतिकर्षण हम देखते हैं, ठीक है। तो इस तरह से मैंने आप लोगों को यहाँ पर तुलना करके, कंपैरिजन करके बताया चुंबक और विद्युत के बीच में, जो हम आगे यहाँ पर चुंबक में डिटेल्स में आगे पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर लेफ्ट, यहाँ पर ये आपके राइट में जो आपका ये डायग्राम है, इस डायग्राम को आप लोगों को ध्यान से देखना है, ठीक है। तो यहाँ पर जो ये पहला डायग्राम है बेटा, ये जो पहला डायग्राम है ये है विद्युत बल का।
ठीक है, ये क्या है, विद्युत बेल का डायग्राम है, मतलब कि जो घरों पे घंटी लगी होती है ना, ठीक है, तो ये जैसे कि मान लो कि कोई आया आपके दरवाजे पर तो वो क्या बजाता है, बेल बजाता है। क्या बजाता है, बेल बजाता है। तो बिल्कुल उसकी संरचना है। और यहाँ पर ये जब बेल बजता है तो बिल्कुल ये भी जो है ये चुंबकीय प्रभाव और चुंबकीय बल पर ही कार्यरत एक यंत्र होता है जिसका इस्तेमाल हम अपने घरों में करते हैं। इसके अलावा आप लोगों ने इस तरह की गाड़ी जो है आप लोगों ने देखी होगी, ठीक है, क्रेन आप लोगों ने देखा होगा, जहां पर क्या होता है, मान लो कि किसी चीज को अगर उठाना होता है, बिल्कुल बहुत बड़ी चीजों को, या इंडस्ट्रियल एरिया में इस तरह की मशीनों का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो इस तरह की जितनी भी बड़ी-बड़ी मशीनें हैं, ठीक है, ये बिल्कुल चुंबकीय प्रभाव से कार्यरत होती है। यहाँ पर पूरा विद्युत चुंबकीय प्रभाव से ही इनको बनाया जाता है, ठीक है। जितना भी अंदर का यहाँ पर फंक्शन होता है ना, यहाँ पर ये खींचता है या फिर किसी चीज को मतलब कि इधर से उधर शिफ्ट करता है, जो भी करता है, ये मशीन जैसे भी यहाँ पर चलती है, ऑपरेट होती है, बिल्कुल सारी की सारी चीजें जो है आपके चुंबकीय प्रभाव पर आधारित होती है। और ये जो है यहाँ पर एमआरआई मशीन है बेटा, जैसे कि कभी-कभी हेल्थ इश्यूज होता है ना, तो डॉक्टर क्या करते हैं, एमआरआई और सीटी स्कैन करने के लिए जो है सजेस्ट करते हैं। आप लोगों ने अपने बड़ों के मुंह से सुना होगा, कभी भी क्या होता है, डॉक्टर अगर कुछ इशू होता है मान लो कि हेल्थ में, जिसको सामान्यतः एक्सरे के माध्यम से नहीं देखा जाता, तो नहीं देखा जा सकता, तो वहां पर एमआरआई या फिर सीटी स्कैन करने के लिए डॉक्टर सजेस्ट करता है। ये एमआरआई मशीन होती है। कौन-कौन बच्चे डॉक्टर बनना चाहते हैं आगे बढ़ के, आगे चल के, तो बिल्कुल भाई साइंस बहुत जरूरी है, चाहे आप जो है, अ, मेडिकल फील्ड में जाओ, चाहे आप इंजीनियरिंग के फील्ड में जाओ, ये सारी चीजें आप लोगों को जिंदगी में हमेशा काम आने वाली है, सामान्य जिंदगी में भी काम आने वाली है। अगर आप कुछ और सब्जेक्ट लेते हो या आर्ट्स या कॉमर्स लेते हो, फिर भी आप लोगों को इन छोटी-छोटी चीजों से जो है बिल्कुल फैमिलियर होना है, तो इसलिए हर चीज को ध्यान से सुनना। अब यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो, ये ट्रेन देख पा रहे हो, तो यहाँ पर इस ट्रेन में, ये फास्ट ट्रेन है बहुत ज्यादा, बिल्कुल इन ट्रेन में भी जो है सारे के सारे, अ, जो अंदर के पार्ट्स होते हैं वहां पर चुंबकीय प्रभाव का इस्तेमाल किया जाता है, विद्युत चुंबकीय प्रभाव का इस्तेमाल किया जाता है। ये पूरा सिस्टम जो होता है इस ट्रेन का, बिल्कुल इन सारे हम जो बेसिक कॉन्सेप्ट पढ़ रहे हैं ना, इनका इस्तेमाल करके ही उनके अंदर के सारे यंत्रों को जो है बनाया जाता है। तो बहुत मजा आएगा आप लोगों को इस चैप्टर में, ठीक है। अब आप ये, ये डायग्राम आप लोग देख सकते हो, ठीक है। इधर का ये वाला डायग्राम आप देखोगे तो यहाँ पर हम लोगों ने क्या किया है, चुंबक का यहाँ पर एक टुकड़ा लिया हुआ है, ठीक है। ये क्या है हमारे पास, छड़ चुंबक है। क्या है ये हमारे पास, छड़ चुंबक है। और यहाँ पर ये जो है क्या है, लोहे की कील है। तो आप लोग देख पा रहे हो कि यहाँ पर जब हम क्या कर रहे हैं, इस छड़ चुंबक को इस लोहे की कील के पास लेकर के आ रहे हैं, तो क्या हो रहा है, यह बिल्कुल जो है इससे आकर्षित हो रहा है।
आकर्षण के कारण यहाँ पर क्या हो रहा है, ये बिल्कुल इससे चिपक करके यहाँ पर जो है इस सतह से ऊपर उठ जा रहा है, है ना, बिल्कुल चिपक जा रहा है। मतलब कि उसकी कितनी क्षमता है, चुंबक का छड़ कितना पावरफुल है उसके ऊपर डिपेंड करता है, निर्भर करता है यहाँ पर। और आप यहाँ पर देख रहे हो कि ये जो चम्मच रखी हुई है बिल्कुल ये भी आकर्षित होगी, पर चम्मच जो है ये छड़ चुंबक काफी छोटा सा है, तो अगर हम इसको उठाने की कोशिश करेंगे तो आकर्षित तो होगा, परंतु इसको पूरा उठा करके ऊपर नहीं ले जा पाएंगे, क्योंकि छोटा सा छड़ चुंबक है, उसका जितना बल उसकी होगी, उसकी क्षमता जितनी होगी, तो उस उतने पे ही क्या करेगा, आ, मतलब कि उसको उठा करके वो कर सकता है। आप लोग यहाँ पर लोहे की बनी, यहाँ पर लोहे का जो घड़ी, ये जो घड़ी है जिसमें यहाँ पर ये जो पट्टी है लोहे, घड़ी की जो पट्टी है वो लोहे की बनी हुई है। आप देख पा रहे हो कि यहाँ पर भी ये क्या करेगी, ये चुंबकीय छड़ जो है इसको भी आकर्षित करेगी। जो भी लोहे से बनी हुई चीजें रहती है, ठीक है, उसको क्या करती है ये चुंबक जो है आकर्षित करती है। क्या करती है, इन सभी जगह में क्या देखा जाता है, आकर्षण देखा जाता है। तो यहां पर केवल और केवल आकर्षण देखा जा रहा है। लोहे से बनी चीजों को हमेशा छड़ चुंबक आकर्षित करेगा, कभी प्रतिकर्षित नहीं करेगा। मतलब प्रतिकर्षण का मतलब होता है दूर भेजना और आकर्षण का मतलब है पास खींच करके आना। तो यहाँ पे आकर्षण हो रहा है, इसका मतलब क्या हो रहा है, आकर्षण हो रहा है मतलब कि यहाँ पर खींच कर आ रहा है, ठीक है, पास आ रहा है, खींच कर पास आ रहा है। बात समझ में आई बेटा? और मैं आप लोगों को बिल्कुल बहुत मजेदार वीडियोस भी आप लोगों को दिखाने वाली हूं, तो बिल्कुल आप लोगों को शुरू से लेकर के अंत तक के क्लास में बने रहना है और बहुत मजेदार वीडियोस के साथ मैं आप लोगों को जो है आज का ये पूरा जो आप लोगों का विद्युत चुंबकीय प्रभाव है ये मैं आप लोगों को जो है बताने वाली हूँ, ठीक है। अब हम बात करेंगे चुंबक के प्रकार की। तो बेटा देखो, अभी मैंने आप लोगों को एक साधारण छड़ चुंबक के बारे में दिखाया, छड़ चुंबक के बारे में बताया, ठीक है। अब यहाँ पर इस छड़ चुंबक में दो ध्रुव होते हैं। क्या होते हैं? दो ध्रुव होते हैं। एक ध्रुव जो होता है वो क्या कहलाता है? उत्तरी ध्रुव कहलाता है। क्या कहलाता है? एक ध्रुव उत्तरी, और दूसरा ध्रुव जो है वो क्या कहलाता है? दक्षिणी ध्रुव कहलाता है। क्या कहलाता है? दक्षिणी ध्रुव। अब ये दक्षिणी ध्रुव को हम एस से प्रदर्शित करते हैं, मतलब इसको अंग्रेजी में हम बोलते हैं क्या? साउथ पोल, ठीक है। और यहां पर इस उत्तरी ध्रुव को हम बोलते हैं नॉर्थ पोल। तो नॉर्थ, एन फॉर नॉर्थ और एस फॉर साउथ। बात समझ में आई? एन फॉर नॉर्थ और एस फॉर साउथ, दो पोल होते हैं, ठीक है। अब ये जो छड़ चुंबक होते हैं ये बहुत सारे प्रकार के होते हैं। इसके पहले जैसे छड़ चुंबक और एक यू शेप का मैंने आप लोगों को बताया था, ठीक है। तो इस तरह की इसकी आकृतियों के आधार पर भी इन चुंबक के बहुत सारे प्रकार होते हैं। और इसके अलावा, ठीक है, इसके अलावा दो तरह के चुंबक पाए जाते हैं। अगर इनका जो मैं एकदम मतलब बेसिक से अगर डिवीजन आप लोगों को बताऊं तो उसमें से पहला प्रकार है प्राकृतिक चुंबक। क्या है? प्राकृतिक चुंबक। और दूसरा प्रकार है आप लोगों का कृत्रिम।
कृत्रिम। तो भाई आप लोग प्राकृतिक और कृत्रिम का मतलब तो बचपन से ही जान रहे होंगे, ठीक है। प्राकृतिक चुंबक का मतलब ये हो गया जो प्रकृति में जो है, आ, जो है प्रकृति में जो है पाई जाती है, है ना, उसको हम जो है आ, प्राकृतिक चुंबक बोलते हैं। और कृत्रिम चुंबक का मतलब ये हो गया कि जो हम लोगों को कुछ मटेरियल, ठीक है, कुछ धातुएं जो है अगर हम लोगों को मतलब प्रकृति में जो मिलती है, ठीक है, उसका इस्तेमाल करके हम कृत्रिम रूप से जो चुंबक बनाते हैं वो क्या कहलाता है, कृत्रिम चुंबक कहलाता है। और बिल्कुल आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि प्राकृतिक रूप से जो चुंबक पाया जाता है बिल्कुल गहरे गहरे खदानों में, अंदरों में, बिल्कुल जमीन के अंदर, आप सभी को पता है कि यहाँ पर जो है लौह तत्व पाए जाते हैं। इन लौह तत्व में जो है ये मैग्नेटाइट का पत्थर है। क्या है ये? ये क्या है? मैग्नेटाइट का पत्थर, जो मैंने आप लोगों को सबसे पहले बताया था कि चुंबक किससे बनता है, तो बिल्कुल मैग्नेटाइट से बनता है। ये मैग्नेटाइट का पत्थर, ठीक है, मैग्नेटाइट का पत्थर प्राकृतिक रूप से बिल्कुल जमीन के अंदर, जैसे कोयला मिलता है ना, कोयला जमीन में मिलता है, हीरा भी जमीन में मिलता है, सोना भी जमीन में मिलता है, सब कुछ जमीन के अंदर से ही मतलब बिल्कुल जो धरती माता है वो इस तरह के हमारे लिए बहुत ही आ, रोचक, आकर्षक बहुत सारे प्रकार के हम लोगों को प्राकृतिक रूप से जो है बहुत सारी वस्तुएं जो है हमको देती है। तो बिल्कुल इस तरह से जो प्रकृति में पाई जाने वाली चुंबक है वो प्राकृतिक रूप से मिलने वाले चुंबक को हम प्राकृतिक चुंबक कहते हैं। जैसे कि इसका एग्जाम्पल है मैग्नेटाइट का पत्थर। ये मैग्नेटाइट का पत्थर आप लोग चित्र में देख सकते हो। कृत्रिम चुंबक की बात करें तो ये जो छड़ चुंबक है और इसके अलावा यू शेप का जो चुंबक मैंने बताया, गोल शेप का भी चुंबक आता है और अलग अलग तरह के चुंबक पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये सारे तरह के जो चुंबक है वो क्या कहलाते हैं, कृत्रिम चुंबक कहलाते हैं। ये कृत्रिम चुंबक लोहे या इस्पात को कृत्रिम तरीके से क्या करते हैं, लोहे या इस्पात को कृत्रिम तरीके से कृत्रिम बनाया जाता है, जो क्या कहलाते हैं, कृत्रिम चुंबक कहलाते हैं। जैसे कि छड़ चुंबक या चुंबकीय सुई, ठीक है, छड़ चुंबक और चुंबकीय सुई का चित्र भी मैंने आप लोगों को दिखाया था। यहां पर ये देखो, ये कहाँ गया भाई, कहाँ गया, ये रहा। ये जैसे ये छड़ चुंबक और ये चुंबकीय सुई, ये क्या है, ये कृत्रिम चुंबक है। दोनों ही क्या है, कृत्रिम चुंबक है, है ना। और इसके बाद अब चुंबकीय चुंबक के हम लोगों ने प्रकार तो देख लिए, और इसके बाद हम देखेंगे कुछ चुंबक के बारे में और हम थोड़ी बातें समझेंगे, ठीक है। तो जैसे कि जब हम, वैसे तो हम जो भी चुंबक का इस्तेमाल करते हैं वो कृत्रिम तरीके से बनाए गए चुंबकों का इस्तेमाल ही करते हैं हम सारे यंत्रों में, तो वो अलग-अलग शेप या आकार के हो सकते हैं। जैसे कि यू शेप का मैंने दिखाया, छड़ चुंबक आप लोगों को दिखाया, और इसके अलावा गोल, बिल्कुल इस तरह गोल चुंबक भी होता है। तो इस तरह के अलग-अलग जो है आप धीरे-धीरे और बड़े होते जाओगे, डिटेल में आप पढ़ते जाओगे। तो यहाँ पर हम सिर्फ और सिर्फ छड़ चुंबक के बारे में जो है डिटेल में यहाँ पर समझने वाले हैं। और इस डायग्राम में आप देख सकते हो कि यहाँ पर ये जो छड़ चुंबक है ये पूरा एक छड़ चुंबक है। क्या है ये? पूरा एक छड़ चुंबक है, जिसके क्या है, दो ध्रुव हैं।
एक जो है उत्तरी ध्रुव है और एक दक्षिणी ध्रुव है, ठीक है। तो यहाँ पर, यहाँ पर अगर मान लो कि इस छड़ चुंबक को दो टुकड़ों में हम तोड़ेंगे तो क्या होगा? अगर हम यहाँ पर इस छड़, छड़ चुंबक को अगर हम क्या करेंगे, तोड़ देंगे, ठीक है, इस छड़ चुंबक को अगर हम तोड़ देंगे तो क्या होगा कि इसके दो टुकड़े हम लोगों को मिलेंगे। जब हमको इनके दो टुकड़े मिलेंगे ना, तो इन टुकड़ों में भी हम लोगों को क्या मिलेगा, दो पोल मिलेंगे, एक उत्तरी ध्रुव और एक दक्षिणी ध्रुव, और एक उत्तरी ध्रुव और एक दक्षिणी ध्रुव, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोगों को चुंबक का एक गुण पता चलता है कि आप चुंबक को कितने भी छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ोगे, ठीक है, फिर भी उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव कभी अलग नहीं होते। उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव कभी भी अलग नहीं होते। इनको मोनोपोल भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मोनोपोल भी बोलते हैं। और इस तरह से कभी भी जो है एक ध्रुव वाला चुंबक कभी जिंदगी में नहीं पाया जाता। एक ध्रुव वाला चुंबक कभी भी जिंदगी में नहीं पाया जाता। जितनी बार हम चुंबक के जितने टुकड़े कर ले, अगर मान लो कि इस चुंबक को मैं और दो टुकड़ा कर दी, इस चुंबक को मैं और दो टुकड़ा कर दी, उस टुकड़े का भी टुकड़ा कर दी, तो हर बार आप लोगों को क्या मिलेगा, हर टुकड़े में दो ध्रुव मिलेंगे, एक उत्तरी ध्रुव और एक दक्षिणी ध्रुव, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग चुंबक में जो है हमको गुण देखने के लिए मिलता है। हर बार चुंबक के टुकड़ों में जो है क्या होता है, दो ध्रुव ही पाए जाते हैं। जितने बार उसको टुकड़ों में तोड़ोगे तो उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव अपना बना लेता है, ठीक है। इसके बाद ये वाला चित्र आप यहाँ पर क्या देख पा रहे हो, यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि ये जो है एक छड़ चुंबक है। ये इस छड़ चुंबक का क्या है, साउथ पोल है। मान लो ये लिखा हुआ है साउथ पोल है, मान लो छड़ चुंबक का एस लिखा हुआ है, मतलब कि साउथ पोल है, ठीक है। यहाँ पर क्या है, लोहे की कील रखी हुई है। लोहे की कील को ये क्या कर रहा है, यहाँ पर ये छड़ चुंबक आकर्षित कर रहा है। बात समझ में आ रही है बेटा? क्यों भाई बात समझ में आ रही है? देखो अभी ध्यान से सबसे पहले सभी बच्चों को यहाँ पे जो है छोटी-छोटी चीजों को समझते जाना है, बिल्कुल ध्यान से सुनते जाना है। जो भी मैं बता रही हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है ये छोटी-छोटी चीजें, ठीक है। तो गुण भी पूछे जाते हैं चुंबक के, और जब आप ध्यान से सुनते जाओगे तो आगे आप लोगों को इस चुंबकीय प्रभाव के कारण किस तरह से बहुत सारी चीजें जो है चलती है वो मैं आप लोगों को दिखाऊंगी, तो उसमें आप लोगों को बहुत मजा आएगा। तो प्लीज आप लोग ध्यान से सुनते जाओ। और यहाँ पर देखो, यहाँ पर देखो कि जब ये लोहे की कील को अपनी तरफ आकर्षित कर रहा है तो है क्या, ये तो कील है, लोहे का टुकड़ा है, ठीक है। लोहे या इस्पात से बनी वस्तुओं को क्या करता है, अपनी तरफ खींचता है चुंबक, है ना। तो जब ये इसको खींच रहा है ना, तो यहाँ पर आकर्षण के फलस्वरूप यहां पर ही जो है ना इसका विपरीत ध्रुव बन जाएगा। क्या बन जाएगा, इसका विपरीत ध्रुव। मतलब कि यहां पर अगर मैं इसके एस ध्रुव, मतलब ये छड़ चुंबक का एक सिरा जो है उत्तरी ध्रुव, दूसरा सिरा दक्षिणी ध्रुव, और मैं यहां पर इस छड़ चुंबक के दक्षिणी ध्रुव से क्या कर रही हूं, दक्षिणी ध्रुव से यहां पर इस लोहे के कील को जो है पास लेकर के आ रही हूं, लोहे के कील के पास इस चुंबक को लेकर के आ रही हूं, तो ये लोहे का कील आकर्षित हो रहा है और आकर्षण के बाद इस दक्षिणी ध्रुव के पास आने के बाद यहाँ पर विपरीत ध्रुव बन जाएगा, जो कि क्या होता है, दक्षिण का विपरीत उत्तर ध्रुव, है ना, विपरीत ध्रुव यहाँ पर जो है बन जा रहा है। तो जैसे कृत्रिम प्रकार के चुंबक जो बनाए जाते हैं ना, तो वो बिल्कुल इस तरह से लोहे के टुकड़ों को भी एक प्रक्रिया होती है, उन प्रक्रिया के बारे में भी मैं आप लोगों को बताऊंगी। विद्युत चुंबकीय प्रेरण का जो हमारा टॉपिक है वहां पर हम देखेंगे कि इस सामान्य लोहे की कील को किसी प्रक्रिया के द्वारा एक चुंबक में कैसे बदला जा सकता है। ठीक है, तो है ना जादुई, मजा आ रहा है कि नहीं? सभी बच्चे जल्दी से मेरे को कमेंट्स करके बताएंगे है कि नहीं मैग्नेटिज्म जादुई है कि नहीं, जल्दी से बताओ। यस मैम, नो मैम, जल्दी फटाफट से सब हैंड रेज करके बताएंगे, जल्दी फटाफट। ओके, बहुत अच्छी बात, ग्रेट। तो बिल्कुल इस तरह से जब यहाँ पर क्या हो रहा है, तो यहाँ पर क्या हम गुण देख रहे हैं, यहाँ चुंबक के आकर्षण का गुण देख रहे हैं और आकर्षण के आकर्षण के कारण यहाँ पर इस लोहे को यहाँ पर जो है जो इसके पास खींच करके आ रहा है उसको उत्तरी ध्रुव में बदल दिया और यहाँ पर जो दूर वाला हिस्सा है उसको किसमें बदल दिया, दक्षिणी ध्रुव में बदल दिया। ये क्या है, चुंबक का प्रभाव। सोच रहे हो यहाँ पर एक छोटे से छड़ चुंबक का प्रभाव कैसे दिख रहा है, है कि नहीं? तो यहाँ पर ये लोहा भी चुंबक बन गया, लोहा भी क्या बन गया, बिल्कुल चुंबक बन गया। तो बिल्कुल हंगामा पिक्चर में भी ऐसा ही होता है ना, होता है एक जो है बिल्कुल जो है बिजली के तार से वहां पर चिपक जाता है, तो वो भी चुंबकीय प्रभाव के कारण, आकर्षण के कारण ऊपर से चिपक जाता है। फिर पीछे एक के बाद एक लाइन से जो है आप लोगों ने किसी ना किसी कॉमेडी पिक्चर में ये चीजें देखी होगी, वैसे हंगामा मूवी में बिल्कुल ऐसा देखा जाता है, सब लाइन वार चिपकते जाते हैं, चिपकते जाते हैं। उसी तरीके से अगर मैं यहाँ पर दूसरी किल ले आऊंगी ना, तो ये दूसरी किल भी यहाँ पर क्या हो जाएगी, ये दूसरी किल भी बिल्कुल यहाँ पर चिपक जाएगी, क्योंकि जब इस तरह से हम जो है लोहे की कील को इस चुंबक के पास लेकर के आए तो यहाँ पर भी क्या उत्पन्न हो गया, चुंबकीय प्रभाव उत्पन्न हो गया, और ये तभी तो उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव इसमें बन गए, है कि नहीं? बिल्कुल इस तरह से। अब अगला चित्र ये बहुत इंटरेस्टिंग है। यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर हम लोगों ने ना लोहे के जो लोहे का जो मतलब कहना चाहिए पाउडर है, ठीक है, बिल्कुल उस पाउडर को हम लोगों ने यहाँ पर जो है छड़ चुंबक, ये हमारा क्या है, ये जो बीच में आप लोग लाल रंग का देख रहे हो ये बिल्कुल छड़ चुंबक है जिसके दो ध्रुव हैं। हम क्या करते हैं, इस छड़ चुंबक के पास में, इस छड़ चुंबक के पास हम लोहे के अगर मान लो कि जो पाउडर है उसको इस तरह से क्या करते हैं, मान लो कि मैं सिंपली इस तरह से पूरा छिड़क दी, क्या कर दी मैंने इस तरह से, मान लो कि लोहे के ऊपर मैंने सारे लोहे मतलब कि सॉरी छड़ चुंबक के पास में मैंने सारे लोहे के जो पाउडर है जो मतलब बिल्कुल एकदम बारीक रूप में है, उसको मैंने जब इस तरह से छिड़क दिया, ठीक है, तो छिड़कने के बाद क्या होता है, इस तरह से ये जितने भी मतलब कि लोहे के जो पाउडर रूप में जो है एकदम बारीक पिसा हुआ जो लोहे का टुकड़ा है, ठीक है, वो बिल्कुल इस तरह से शेप में आ जाता है, ठीक है। यहाँ पर ये जो शेप आप लोग देख रहे हो ना, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है, बिल्कुल ध्यान से देखना। ये शेप जो आप लोग देख रहे हो ना, ये ये शेप बहुत ही बारीक रूप में है। अगर आप ध्यान से देखोगे तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पर देख पाओगे कि यहाँ पर जो उत्तरी ध्रुव है, उत्तरी ध्रुव से लेकर के दक्षिणी ध्रुव तक यहाँ पर जो है आ, मतलब लाइन से लाइन है, इस तरह से लाइंस, बारीक बारीक लाइंस बन रही हैं, बहुत सारी लाइंस बनी हुई हैं यहाँ पर, बारीक बारीक लाइंस बनी हुई हैं और यहाँ पर ध्रुव के पास इस तरह से लाइंस बनी हुई हैं, ठीक है। ये क्या है, रेखाएं खींची हुई है इस तरह से। ये जो रेखाएं हैं बेटा, ये जो रेखाएं बनती है ये प्रैक्टिकल एक आ, मतलब आपको दिखाने के लिए है कि किस तरह से किसी छड़ चुंबक के पास जो है उसकी चुंबकीय बल रेखाएं उसके चुंबकीय क्षेत्र में बनती है, ठीक है। मतलब कि जहां तक के इस चुंबक का क्षेत्र रहेगा वहां तक के क्या होगा, लोहे की जो, लोहे का जो ये क-, मतलब बारीक पाउडर है वो बिल्कुल आकर्षित होगा और आकर्षित होकर के इस तरह से रेखाओं में जो है बिल्कुल जो है इस तरह से वितरित हो जाएगा, सब तरफ फैल जाएगा इस तरह से लाइन वार, ठीक है। अब ये लाइंस ये दिखाती है कि अगर मान लो कि कोई लोहे का चुंबक है, सॉरी जो छड़ चुंबक है उसके पास अगर हम लोग लोहे के भुरके को या फिर पाउडर को जब डालते हैं तो किस तरह से वो चुंबकीय बल रेखाएं यहाँ पर बनाता है, ठीक है। चुंबकीय रेखाएं कैसे बनाता है, बिल्कुल इस तरह से ये दिखाता है आप लोगों को। तो है ना बड़ा इंटरेस्टिंग, मजेदार है कि नहीं? तो बिल्कुल आप ये जो है बिल्कुल प्रैक्टिकल करके देख सकते हो और यहाँ पर बिल्कुल आपको दिखाया गया है, ठीक है। तो ये कैसे होता है, ये कैसे बनता है, इसको समझने के लिए हम लोगों को चुंबकीय बल रेखाओं या फिर चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं को और अच्छे से समझना है, ठीक है। चुंबकीय बल रेखा या चुंबकीय क्षेत्र रेखा को और अच्छे से समझने के लिए ये डायग्राम आप लोगों के सामने है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर इस डायग्राम में हम लोगों ने क्या लिया है, एक छड़ चुंबक लिया है और इस छड़ चुंबक में क्या किया हम लोगों ने, पास में जो है एक क्या लेकर के आए हम लोग यहाँ पर, चुंबकीय सुई लेकर के आए। क्या लेकर के आए हम, चुंबकीय सुई, ठीक है। क्या लेकर के आए, बिल्कुल मैं लिख देती हूं यहाँ पर, ये हम यहाँ पर लेकर के आए चुंबकीय सुई और ये क्या है यहाँ पर, ये जो है वो है हमारा छड़ चुंबक, ठीक है, छड़ चुंबक है हमारा। अब यहाँ पर अगर हम क्या करेंगे, इस चुंबकीय सुई को इस छड़ चुंबक में, अगर हम इस छड़ चुंबक में इस चुंबकीय सुई को जैसे कि अगर हम यहाँ पर रखते हैं, ठीक है, तो हर बार इसका जो विक्षेप है, यहाँ पर जो चुंबकीय सुई है उसमें विक्षेप दिखाता है, दिशा दिखाती है, ठीक है। तो जैसे कि हम अगर यहाँ पर रखें तो बिल्कुल चुंबकीय सुई में विक्षेप यहाँ पर दिखाएगा। अब जैसे कि मैंने क्या किया, यहाँ पर लोहे का जो हमारा छड़ सॉरी यहाँ पर जो हमारा छड़ चुंबक है इसके इस कॉर्नर में रखा, ठीक है, इस कॉर्नर पे रखा, तो हर बिंदु पर ये क्या दिखाएगा, यहाँ पर जो है चुंबकीय क्षेत्र की जो दिशा है उसको ये बताता है। तो आप लोग देख पा रहे हो कि चुंबकीय सुई जो है इस दिशा में जो है हम लोगों को विक्षेप दिखा रहा है। किस दिशा में दिखा रहा है, यहाँ पर हम लोगों को चुंबकीय सुई इस तरह से इस दिशा में हम लोगों को यहाँ पर विक्षेप दिखा रहा है। इसका मतलब हुआ कि इस छड़ के इस कोने पर, छड़ छड़ चुंबक के इस कोने पर जो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा है वो ये है, ठीक है। उसके बाद आप अगर अगले डायग्राम में देखोगे, अगले डायग्राम में आपको जब आप यहाँ पर बीच में इस तरह से रख करके देखोगे तो यहाँ पर आपको जो है आ, मतलब कि चुंबकीय क्षेत्र की दिशा जो है आप लोगों को इस दिशा में दिखाया जाएगा, जो कि क्या दिखाता है, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा बताता है। फिर हम क्या करेंगे, इस चुंबकीय सुई या कंपास का जो है हम लोग पोजीशन चेंज करेंगे। पहले हम लोगों ने इस पोजीशन पे रखा, फिर हमने इस पोजीशन पे रखा, उसके बाद जब हम इस पोजीशन पे रखेंगे तो यहाँ पर क्या होगा, इस तरह से इस दिशा में जो है हम लोगों को चुंबकीय सुई का विक्षेप प्राप्त होगा। ठीक है, तो इसका मतलब हमको क्या समझ में आया, हर बिंदु पर जो चुंबकीय क्षेत्र की जो दिशा होती है वो अलग-अलग होती है। इस तरह से हम क्या करेंगे, अगर हर इस इनको बहुत पास-पास में रख के देखेंगे, ठीक है, पास-पास में रख के देखेंगे तो इस तरह से हमको क्या दिखाएगा, ये दिशा दिखाएगा। ये पास-पास में अगर हम रख के देखें तो बिल्कुल इस तरह से। ठीक है, अब यहाँ पर क्या हो रहा है, मान लो कि हम इन लाइन को मिलाते हैं, मान लो कि क्या करते हैं, हम इन लाइन को मिलाते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर ये जो दिशा बता रहा है ना, वह इसकी स्पर्शज्या को बता रहा है। किसको बता रहा है, यहाँ पर इसकी स्पर्श रेखा, हर बिंदु पर इसकी स्पर्श रेखा, स्पर्शज्या इसको बोलते हैं, आप लोगों ने गणित में पढ़ा होगा। बिल्कुल स्पर्शज्या की दिशा जो दिखा रही है हर बिंदु पर समझ में आ रहा है कि जो चुंबकीय बल रेखाएं हम बना रहे हैं, यहाँ पर जो सीख रहे हैं बनाना, उसकी दिशा जो है हर बिंदु पर अलग अलग होती है, उसकी स्पर्शज्या की दिशा में होती है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकती हूँ कि जैसे यहाँ पर ये जो चुंबकीय बल, चुंबकीय बल रेखाएं बनी है, बिल्कुल ये रेखा आप लोग देख सकते हो, ठीक है, उसके बाद ये रेखा आप लोग देख पा रहे हो, और इसकी दिशा भी यहाँ पर एरो बना करके आप लोगों को दिखाया गया है। ये एरो क्या प्रदर्शित करता है, चुंबकीय बल रेखाओं की दिशा को प्रदर्शित करता है। ठीक है, अब यहाँ पर देखो ये जो है उत्तरी ध्रुव की तरफ इस तरह से बाहर निकलती हुई रेखाएं हैं, और यहाँ पर आप देख रहे हो कि उत्तर से दक्षिणी ध्रुव की तरफ जा रहा है ये निकलकर चुंबकीय बल रेखाएं, और ये किस तरह से जा रही है, बंद वक्र बना रही है। क्या बना रही है, बंद वक्र बना रही है। ये देख पा रहे हो उत्तर से दक्षिण की तरफ चुंबक के बाहर ये चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा है। और यहाँ पर हम दक्षिणी ध्रुव की तरफ अगर देखें तो दक्षिणी ध्रुव के तरफ आप लोग देख सकते हो ये जो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं हैं उनकी दिशा दक्षिणी ध्रुव के अंदर की तरफ आ रही है, यहाँ पर उत्तरी ध्रुव से बाहर की ओर जा रही है। और एक और बात आप लोग इस डायग्राम में ये भी देख सकते हो, क्या देख सकते हो, यहाँ तो बाहर जा रही है, ठीक है, लिख देती हूं मैं यहाँ पर जो रेखाओं की दिशा है वो बाहर की तरफ है, और यहाँ पे क्या है, दक्षिणी ध्रुव में अंदर की तरफ है, ठीक है। और यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर बंद वक्र बन रहा है, क्या बन रहा है, बंद वक्र बन रहा है, ठीक है। और यहाँ पर देखो जब ये चुंबक के ध्रुव के पास है, चुंबक के ध्रुव के पास है, ठीक है, बल रेखाएं को अगर चुंबक के ध्रुवों के पास अगर देखेंगे तो यहाँ पर बल रेखाएं बहुत ही ज्यादा पास पास होती है, एक दूसरे से सटी हुई होती है। कैसी होती है? पास पास होती है, एक दूसरे से सटी हुई होती है, ठीक है। अब जैसे ही क्या होता है, पास, यहाँ पर तो पास है, एक दूसरे से सटी हुई है, और जैसे जैसे क्या होता है हम दूर जाते जाते हैं, तो आप अगर यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर क्या है, बल रेखाएं जो है काफी दूर दूर हैं, ठीक है, और दूर दूर है तो यहाँ पर जो चुंबकीय क्षेत्र का प्रभाव होगा वो कम होगा। यहाँ पर ध्रुवों के पास चुंबकीय क्षेत्र का जो प्रभाव होगा, ठीक है, वो क्या होगा, अधिक होगा, है कि नहीं। इसीलिए जब हम कील को आकर्षित कर रहे थे तो आप लोगों ने कील को आकर्षित करते हुए जब आप लोगों ने देखा था तो ध्रुव के पास ये जल्दी आकर्षित हो रहा था, क्योंकि ध्रुव के पास जो है चुंबकीय बल रेखाएं सघन होती है, पास पास होती है। सघन और पास पास होने की वजह से यहाँ पर जो है आ, मतलब कि यहाँ पर चुंबकीय प्रभाव मजबूती से पाया जाता है। बिल्कुल जो प्रैक्टिकल मैंने आप लोगों को बताया था, यहाँ पर लोहे के भुरके का आप लोगों को जो बताया था, तो आप यहाँ पर भी बल रेखाओं बल रेखाओं के बारे में देख पा रहे हो, समझ पा रहे हो। बिल्कुल यही शेप प्राप्त हुआ ना, अभी अभी जो आप लोगों ने चुंबकीय सुई से जो देखा यही शेप प्राप्त हुआ है कि नहीं भाई? क्यों प्राप्त हुआ, हाँ कि ना? यस और नो, जल्दी से बताओ। मजा आ रहा है? बिल्कुल पढ़ने में मजा आना चाहिए, और बिल्कुल ये बहुत ही प्रैक्टिकल चीजें हैं और ये प्रैक्टिकल चीजें पढ़ने में काफी ज्यादा मजा आता है। एंड I hope कि आप लोगों को बहुत अच्छे अच्छे डायग्राम्स देखने में भी बहुत ज्यादा मजा आ रहा होगा, है कि नहीं? तो बिल्कुल अब हम बारी है, जो भी चुंबक के गुण हम लोगों ने पढ़े उसको आप बिल्कुल नोट कर सकते हो, पेन कॉपी में बिल्कुल नोट करना है, जो भी मैं बता रही हूँ आप बिल्कुल नोट्स बना सकते हो, शॉर्ट नोट बन जाएगा जिसको आप बार बार रिवाइज कर सकते हो। तो हम लोगों ने चुंबक के गुण में क्या क्या देखा, दो ध्रुव होते हैं, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव, ठीक है, ये तो हम लोगों ने देख लिया, ये पहला गुण हो गया हमारा। फिर चुंबक के अंदर अनुचुंबकीय पदार्थ जैसे लोहा, निकिल, कोबाल्ट आदि आकर्षित करने का गुण पाया जाता है। तो ये भी हम लोगों ने देखा, जैसे कि यहाँ पर लोहे की कील को आकर्षित कर रहा था, चम्मच को आकर्षित कर रहा था और घड़ी को आकर्षित कर रहा था। तो ये सारी चीजें किससे बनी हुई है, अनुचुंबकीय पदार्थ जैसे कि लोहा, निकिल या कोबाल्ट से बनी हुई चीजें हैं, ठीक है। तो इन तरह की चीजों को आकर्षित करने का क्या पाया जाता है, आकर्षित करने का गुण पाया जाता है। तीसरा गुण क्या है, चुंबक के दोनों ध्रुव को मिलाने वाली रेखा को क्या बोलते हैं हम, चुंबकीय अक्ष बोलते हैं। तो बिल्कुल इस तरह से जो हमारा चुंबक है, इस छड़ चुंबक के दो ध्रुव हैं एन और एस, ठीक है। तो इन दोनों को मिलाने वाली जो रेखा है वो क्या कहलाती है, चुंबकीय अक्ष कहलाती है। तो बिल्कुल नोट कर सकते हो आप लोग। अगला पॉइंट क्या है, चुंबक के समान ध्रुवों में प्रतिकर्षण और विपरीत ध्रुवों में आकर्षण होता है, ठीक है। समान ध्रुवों में प्रतिकर्षण और विपरीत ध्रुवों में आकर्षण होता है। तो बिल्कुल आप यहाँ पर देख सकते हो कि जैसे कि मैं एक छड़ चुंबक यहाँ पर लेती हूँ, ये क्या है, मान लो इसका ध्रुव एन और एस इस तरह से है, ठीक है। यहाँ पर मैं आप लोगों के लिए दूसरा छड़ चुंबक लेकर के आती हूँ। मान लो कि यहाँ पर क्या है, एन और यहाँ पर एस है। तो आप लोग यहाँ पर देखोगे कि यहाँ पर क्या है, विपरीत ध्रुव है। क्या है यहाँ पर, विपरीत ध्रुव है, एस और एन क्या है, एक दूसरे के विपरीत है। तो यहाँ पर आपको क्या देखा जाएगा, विपरीत ध्रुवों में आकर्षण का गुण पाया जाता है। तो यहाँ पर आप लोग को आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पर क्या होगा, आकर्षण होगा, ठीक है। अगर इसके विपरीत, अगर मैं क्या करूं, इसके विपरीत अगर एक छड़ चुंबक लूं जिसमें ये जो है ये उत्तरी ध्रुव, ये दक्षिणी ध्रुव, ये वाला छड़ चुंबक, इसमें ये वाला उत्तरी ध्रुव और ये वाला दक्षिणी ध्रुव, तो यहाँ पर क्या है, समान ध्रुव एक तरफ है। क्या है, समान ध्रुव एक तरफ है। तो जब इस तरह से एक समान ध्रुव एक तरफ होंगे तो इनके बीच में क्या देखा जाएगा, प्रतिकर्षण। प्रतिकर्षण का मतलब क्या होगा, प्रतिकर्षण का मतलब होता है कि ये ध्रुव जो है एक दूसरे से दूर जाएंगे, एक दूसरे के पास नहीं आएंगे। यहाँ पर क्या रहे थे, आकर्षण हो रहा था, मतलब कि पास आ रहे थे, ठीक है। और प्रतिकर्षण हो रहा है, इसका मतलब क्या होगा कि यहाँ पर ये जो सिरा है वो एक दूसरे से दूर भागेंगे। तो बिल्कुल चुंबक का खेल जब बचपन में खेला होगा तब आप लोगों ने देखा होगा कि बहुत सारे जो चुंबक के टुकड़े होते हैं, तो किसी चुंबक के पास अगर लेकर के जाओगे तो वहां पर क्या होता है, वो बिल्कुल खींचता है, बिल्कुल खींच कर आता है। ये देखो, मान लो कि ये, मान लो कि ये मेरी उंगलियां हैं और ये उंगलियां हैं मान लो, ठीक है, और यहाँ पर मान लो कि यहाँ पर जो है विपरीत ध्रुव हैं, तो क्या होंगे, ये बिल्कुल इस तरीके से धीरे धीरे जो है खिंचाते जाएंगे और इस तरह से खिंचा करके क्या होंगे, आपस में इस तरह से चिपक जाएंगे, अगर विपरीत ध्रुव होगा तो। और मान लो कि इन उंगलियों के सिरों पर अगर समान ध्रुव है, मतलब कि मान लो कि दक्षिण दक्षिण या फिर उत्तर उत्तर, दो समान ध्रुव हैं, ठीक है, तो होगा क्या, वो बिल्कुल ऐसे होगा, ऐसे खिसकेगा, ऐसे खिसकेगा, ऐसे खिसकेगा, ऐसे खिसकेगा, ऐसे खिसकेगा, और इस तरह से वो क्या होगा, दूर भेजेगा, दूर भेजेगा, पास नहीं आएगा, ठीक है। तो ये गुण होता है चुंबक का, तो बिल्कुल आप नोट कर सकते हो, है ना। और अगला गुण है ध्रुवों के चुंबकत्व का मान सर्वाधिक। ध्रुवों के चुंबकत्व का मान सर्वाधिक, इसका मतलब जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था कि यहाँ पर ध्रुवों के पास चुंबकीय बल रेखाएं आपकी क्या होती है, काफी अधिक पास पास होती है। तो यहाँ पर जो चुंबक चुंबकत्व है आप लोगों का, ठीक है, यहाँ पर जो चुंबकत्व है, यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर चुंबकत्व जो है अधिक होगा, ठीक है, क्या होगा, अधिक होगा। जबकि यहाँ पर जहां पर दूर दूर है वहां पर क्या होगा, न्यून, मध्य में न्यूनतम होगा, ठीक है, और चुंबक से दूर जाने पर भी कम होता जाएगा। ध्रुवों के पास चुंबकत्व सर्वाधिक और मध्य में क्या होगा, न्यूनतम। ध्रुवों पर सर्वाधिक और मध्य में न्यूनतम, तथा बिल्कुल मध्य में शून्य होता है। चुंबकत्व बिल्कुल मध्य में क्या होता है, शून्य होता है। और जहां पर शून्य होता है उसको हम क्या बोलते हैं, उदासीन बिंदु कहते हैं। क्या बोलते हैं, उदासीन बिंदु। तो जैसे कि मान लो कि ये चुंबक है, तो यहाँ पर मध्य में क्या होगा, चुंबकत्व बिल्कुल ही शून्य होगा और इसको हम क्या बोलेंगे, उदासीन बिंदु।
ठीक है, तो इस तरह से हम लोगों ने चुंबक के गुण देखे। और क्या गुण है भाई देख लेते हैं। गर्म करने पर अथवा पीटने पर, देखो इसको भी पीट रहे हैं, क्यों भाई आप लोगों ने पिटाई खाई है कि नहीं? देखो बेचारा चुंबक भी यहाँ पर पिटाई खा रहा है, है कि नहीं? तो गर्म करने पर या फिर पीटने पर चुंबकत्व का मान कम हो जाता है, ठीक है। और चुंबक को तोड़ने पर उसके प्रत्येक खंड पुनः ही क्या बन जाते हैं, नया चुंबक बन जाते हैं। और नया चुंबक का मतलब हर टुकड़े में उसके उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव आ जाते हैं, ठीक है। तो ये सारे चुंबक के गुण हम लोगों ने देख लिए। अब हम बात करेंगे चुंबक के उपयोग के बारे में। तो सबसे पहला उपयोग क्या है, लौह पदार्थों की पहचान करने में, ठीक है, लौह पदार्थों की पहचान करने में। तो सबसे पहली बात होता क्या है, कहीं पर जैसे कि पूजा पाठ वगैरह जैसी चीजें होती है, वहां पर जो है सिक्के डाले जाते हैं काफी सारे। मान लो कि जैसे कि पानी के अंदर जो है सिक्के डाले गए हैं, तो छोटे-छोटे बच्चे, गांव के बच्चे क्या करते हैं, वहां पर जो है सिक्कों को इकट्ठा करने के लिए वो बिल्कुल जो है नदी में चुंबक को रस्सी से बांध करके फेंकते हैं और होता क्या है, सिक्के इकट्ठे हो जाते हैं, उनकी पॉकेट मनी बन जाती है, है कि नहीं? तो आप लोगों ने भी कभी देखा या सुना होगा इस तरह से, आप लोगों ने बच्चों को करते हुए देखा होगा। बिल्कुल सारे कॉइन्स इकट्ठे कर लेते हैं, वो सिक्के इकट्ठे कर लेते हैं, ढेर सारे सिक्के इकट्ठे करके मजे करते हैं फिर, है कि नहीं? तो बिल्कुल लौह पदार्थों की पहचान करने में हम इसका उपयोग कर सकते हैं। और भी बहुत सारी चीजें हैं, इसके बहुत सारे आप लोगों को जो है आगे चल करके, अ, उपयोग देखे जाएंगे कि लौह पदार्थों की पहचान करना कहीं पर कितना ज्यादा जरूरी होता है, जो हमको चुंबक जो है मदद करता है। दिक् सूचक के निर्माण में, ठीक है, दिक् सूचक के निर्माण में जो है, मतलब दिशा सूचक के निर्माण में बिल्कुल जो चुंबकीय सुई बनी होती है तो वहां पर भी चुंबक का ही उपयोग किया गया है। चुंबक का टुकड़ा से ही वहां पर जो है क्या बनाया गया है, चुंबकीय सुई बनाई गई है। कंप्यूटर की मेमोरी के निर्माण में तो बिल्कुल आप, आप जो है कंप्यूटर का आप लोगों ने इस्तेमाल किया होगा, कभी देखा होगा, वहां पर जो उसके अंदर की जो मेमोरी बनी होती है उसका मदरबोर्ड बना होता है, आप लोगों ने कंप्यूटर के बारे में भी पढ़ा होगा। तो वो सारी चीजें किससे निर्मित होती है, वहां पर उसको निर्मित करने के लिए चुंबक का उपयोग किया जाता है। एटीएम में डेबिट कार्डों पर चुंबकीय पदार्थों का लेप होता है जिससे प्रयोगकर्ता की पहचान अंकित होती है। तो भाई छोटे-छोटे कार्ड्स तो आप लोगों ने देखे ही होंगे, ATM card, debit card, credit card, और आजकल तो बहुत सारे कार्ड्स आ गए हैं, ठीक है। तो उन सभी कार्डों में चुंबकीय पदार्थों का लेप लगा होता है जिसका उपयोग किया जाता है। हर इंसान के लिए अलग-अलग, अ, मतलब कि वहां पर बिल्कुल उसके बार कोड्स वगैरह रहते हैं, उसके अंदर के हम साइंस में नहीं जाएंगे, बट इतना समझना है कि चुंबक का उपयोग हर जगह है, बहुत सारे जगह है, मतलब बिल्कुल सारे जगह आप लोगों को साइंस ही देखने के लिए मिलेगा, फिजिक्स देखने के लिए मिलेगी आप लोगों को। इसीलिए हम कहते हैं ना कि हमारे चारों तरफ, हमारे आसपास सब जगह क्या है, बिल्कुल साइंस ही है, ठीक है। तो साइंस में फिजिक्स आप लोगों को ज्यादातर अपने चारों तरफ देखने के लिए मिलेंगी, क्योंकि बिल्कुल भौतिक जगत में आप रहते हो और इस भौतिक जगत में भाई भौतिकी आप पढ़ रहे हो, तो बिल्कुल बहुत अच्छे से आप लोगों को समझना है। इस जिंदगी में आपको हर जगह इसका जो है इस्तेमाल करना ही करना है, तो आना चाहिए, हर बच्चे को आना चाहिए। तो बिल्कुल बिल्कुल भी कठिन नहीं है फिजिक्स। मैं जानती हूँ कि आप बच्चे क्या सोचते हो, क्या सोचते हो, जल्दी से बताऊं, बता दूं, पक्का बता दूं। आप बच्चे सोचते हो कि ये जो फिजिक्स है वो बहुत ही ज्यादा कठिन है, समझ में नहीं आती है। इवन मेरे छोटे भाई बहन भी हैं, वो बोलते हैं कि दीदी केमिस्ट्री समझ में आ जाती है और इसके अलावा हमको जो है बायो समझ में आ जाता है, मैथ्स वाले बच्चों को मैथ्स भी समझ में आ जाता है, पर फिजिक्स समझ में नहीं आती, फिजिक्स टफ लगता है। तो भाई फिजिक्स बिल्कुल भी टफ नहीं है। अगर मैं हूं तो बिल्कुल भी आप लोगों को टफ नहीं लगने दूंगी और बहुत ही आसान करके मैं आप लोगों को फिजिक्स पढ़ा रही हूं यहां पर। और आप सभी बच्चों को इस साइंस को पढ़ने में, इस फिजिक्स को पढ़ने में बहुत मजा आना चाहिए, क्योंकि बिल्कुल मैं आप लोगों को जो है आ, हम लोगों का जो रियल लाइफ में हम कहां कहां पर इस्तेमाल करते हैं वो सारे एग्जाम्पल्स मैं आप लोगों को, बहुत सारे ढेरों एग्जाम्पल्स मैं आप लोगों को बताती जाऊंगी। और बिल्कुल ध्यान से आपको क्या करना है, सिर्फ आपको अपनी इला क्रांति मैम को ध्यान से सुनते जाना है और पूरी पूरी फिजिक्स आपके लिए एकदम आसान बन जाएगी, ठीक है। सुनोगे ना पक्का? ओके ग्रेट। बिल्कुल देख सकते हो आप लोग ध्वनि विस्तारक यंत्र या रेडियो में, टीवी पर, पंखा में। देखो अब जैसे कि चुंबक के उपयोग की बात हम लोग यहाँ पर, जैसे कि अगर हम लोगों को एग्जाम में पूछा तो वहां पर हम कैसे लिखेंगे, इसके लिए हम लोग पढ़ रहे हैं। तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या हो सकता है, आप लोगों को चुंबक के गुण और चुंबक के उपयोग लिखने के लिए आ सकता है। देखो बाकी सारी चीजें तो बेसिक्स है, आपको समझने के लिए बताई जाती है, पर परीक्षा में आपको चुंबक के गुण या फिर चुंबक के उपयोग पूछेगा। आगे जितने भी सवाल आएंगे तो वहां पर आप लोगों के लिए क्या-क्या सवाल आपको एग्जाम में आ सकते हैं वो मैं आप लोगों को बताती जाऊंगी। अब प्राकृतिक चुंबक और कृत्रिम चुंबक, मतलब चुंबक के मतलब पूछ लेगा कि प्राकृतिक चुंबक क्या है, कृत्रिम चुंबक क्या है, ये भी पूछ सकता है, तो वो एक नंबर का ही आएगा, उससे ज्यादा का नहीं आएगा। पर चुंबक के गुण, चुंबक के उपयोग ये आप लोगों को दो नंबर के पूछे जा सकते हैं, तो बिल्कुल आप गुणों को बहुत अच्छे से लिख सकते हो। अगला गुण यहाँ पर देख सकते हो कि अस्थायी चुंबक नरम लोहे और स्थायी चुंबक इस्पात के बने होते हैं, ठीक है। अस्थायी चुंबक का मतलब ये होता है कि जब हम चुंबक को क्या करते हैं, किसी लोहे के टुकड़े के पास जब लेकर के जाते हैं तो वो अस्थायी रूप से चुंबक की तरह व्यवहार करता है। जैसे कि इस डायग्राम में आप लोगों ने देखा होगा कि यहाँ पर ये जो लोहे का कील है ये क्या है, अस्थायी रूप से क्या होगा, अस्थायी रूप से चुंबक की तरह व्यवहार करेगा। किसकी तरह व्यवहार करेगा? चुंबक की तरह व्यवहार करेगा। तो ये किसका बना होता है? अस्थायी चुंबक जो है नरम लोहे का बना होता है। किसका बना होता है? नरम लोहे का बना होता है। बिल्कुल यहाँ पर मैं क्लियर कर देती हूँ, नरम लोहे का बना होता है अस्थायी चुंबक। जबकि जो स्थायी चुंबक है वो किसका बना होता है? ये जो स्थायी चुंबक है ये बने होते हैं किसके? इस्पात के। ये जो स्थायी चुंबक है ये बने होते हैं इस्पात के। अब ये लोहा तो सब जानते हो, पर इस्पात एक तरह का लौह अयस्क होता है, मटेरियल है सब, है ना, खनिज तत्व हैं सारे के सारे। बिल्कुल आप लोगों ने सोशल साइंस में, आप लोगों ने सामाजिक विज्ञान में इन सब चीजों के बारे में पढ़ा होगा, भूगोल में खनिज तत्वों के बारे में। तो ये सारी चीजें जो है आप लोग बचपन में पढ़ चुके हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और स्थायी चुंबक इस्पात का बना होता है, बिल्कुल ये गुण है चुंबक के, सॉरी उपयोग है कि किसका उपयोग कहां पर किया जाता है, तो नर्म लोहे का अस्थायी चुंबक के लिए और इस्पात का स्थायी चुंबक के लिए। विद्युत घंटी, ट्रांसफार्मर के क्रोड, डायनेमो आदि में अस्थायी रूप चुंबक का उपयोग किया जाता है। जैसे कि मैंने आप लोगों को जो सबसे पहले यहाँ पर चित्र दिखाया था, ये बिल्कुल किसका चित्र था, यहाँ पर ये आप लोगों का विद्युत घंटी का चित्र था। तो यहाँ पर अस्थायी चुंबक का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तभी तो क्या होता है, जब बटन दबाते हैं तो यहाँ पर क्या बन जाता है, बटन दबाते हैं तो वो बिल्कुल अस्थायी चुंबक जो है उपयोग में आता है। और इसके अलावा ट्रांसफार्मर आप लोगों ने अपने घरों के आसपास देखा होगा, आपके घरों में जो घरेलू परिपथ भी आप लोग इस चैप्टर में पढ़ोगे तो बिजली जो आती है तो सब आप अपने गली मोहल्ले में या घरों के बाहर आप लोगों ने ट्रांसफार्मर लगे देखे होंगे। तो बिल्कुल उस ट्रांसफार्मर में अंदर में भी अस्थायी चुंबकों का ही इस्तेमाल किया जाता है, जिसको जब हमको जरूरत होता है तब उसको जो है चुंबक बना लेते हैं, जब जरूरत नहीं होता है तो वो मतलब उसका चुंबकत्व खत्म हो जाता है, ठीक है। और डायनेमो मतलब कि जो जनित्र हम पढ़ते हैं, पढ़ेंगे आगे, वहां पर भी अस्थायी चुंबक का इस्तेमाल होता है। और लाउड स्पीकर में, धारा मापी में, दिक्सूचक में, रेल के डिब्बों में को जोड़ने के लिए स्थायी चुंबक का इस्तेमाल किया जाता है। देखो अब इसमें से सबसे बढ़िया एग्जाम्पल क्या है पता है, रेल का डिब्बा। तो आप लोगों ने देखा होगा रेल का डिब्बा, आहा आहा रेल का डिब्बा, वाह वाह। तो इस तरीके से बचपन में हम खेलते थे बिल्कुल। पर वहां पर होता क्या था कि हम ये बहुत आश्चर्यजनक वाली बात होती थी हमारे लिए कि ये जो ट्रेन के बहुत सारे डिब्बे हैं, इस तरह से ये डिब्बे जो हैं, पहले आगे में इंजन होता है, इंजन इन सारे ट्रेन के डिब्बों को क्या करता है, बिल्कुल खींचता जाता है। जब ये खींचता जाता है तो ये सब एक साथ एक के पीछे एक खिंचाते हुए कैसे चले जाते हैं। तो आप लोगों ने देखा होगा जब इंजन बदलता होगा ना, जब इंजन बदलता होगा तब आप लोगों ने रेलवे स्टेशन में देखा होगा कि बड़ा सा इस तरह का शेप होता है, यहाँ पर इस तरह का शेप होता है बड़ा सा, ठीक है। उसको क्या करते हैं, जो इंजन का ये जो शेप होता है ना, उसको ट्रेन के डिब्बे से जो है ला करके जोड़ते हैं, ला करके जोड़ते हैं। तो ये बहुत ही क्या करते हैं, बहुत ही पावर के साथ, बहुत ही ताकत से जो है एक दूसरे से क्या हो जाते हैं, चिपक जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो एक दूसरे से बहुत ही पावरफुल तरीके से जो है चिपक जाते हैं, वो क्या होते हैं, वो एक्चुअल में जो है स्थायी चुंबक होते हैं, ठीक है। और ये स्थायी चुंबक बहुत ही पावरफुल, इतने पावरफुल कि ये इसके पीछे के जितने भी डब्बे हैं उनको क्या करता है, खींचता चला जाता है। अगर हम उनके पीछे और कितने भी ट्रेन के डिब्बे जोड़ दें, ठीक है, तो बिल्कुल वो क्या करेगा, ट्रेन की पटरी में सारे डिब्बों को अपने पीछे खींचता लेकर के चला जाएगा। स्थायी चुंबक का वहां पर क्या होता है, इस्तेमाल होता है, ठीक है। तो इस तरह से बहुत सारे उपयोग है, ये तो थोड़े बहुत उपयोग आप लोगों ने देखे हैं, और बहुत सारे उपयोग बिल्कुल आप लोगों को कमेंट्स में बताना है और क्या-क्या चुंबक के उपयोग हैं जो आप लोगों ने देखा है और आप लोग अभी तक के देखते आए हैं, तो बिल्कुल उन सारे उपयोग को आप लोगों को बताना है। तो हम एक बार डेफिनेशंस देख लेते हैं, परिभाषाएं देख लेते हैं जो भी अभी तक के मैंने आप लोगों को पढ़ाया है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर आप लोगों को चुंबक और चुंबकीय क्षेत्र के बारे में पढ़ाया है। तो चुंबक की परिभाषा तो कोई नहीं पूछेगा, वो बस इतना ही है कि 600 ईसा पूर्व जो है चुंबक की खोज हुई है। मैग्नेटाइट के जितने भी मतलब मैग्नेटाइट का जो पत्थर होता है उससे जो है वो मतलब वो प्राकृतिक रूप से उसमें चुंबकत्व पाया जाता है और उसके द्वारा ही क्या बनाए जाते हैं, बहुत सारे जो है चुंबक बनाए जाते हैं, अलग-अलग उसके उपयोग किए जाते हैं। उसके अलावा जो है कृत्रिम चुंबक भी बनाए जाते हैं, तो लोहे और इस्पात की चीजों से जो है कृत्रिम चुंबक जो है बनते हैं, ठीक है। और बिल्कुल अब इन चुंबक के चारों ओर जो प्रभाव क्षेत्र होता है, जहां पर हम आकर्षण या प्रतिकर्षण का अनुभव कर पाते हैं, वो चारों ओर का जो क्षेत्र है वो क्या कहलाता है, चुंबकीय क्षेत्र कहलाता है। परिभाषा नोट कर लो, बिल्कुल चुंबकीय क्षेत्र की परिभाषा आपको पूछेगा कि किसी भी चुंबक के चारों ओर का वह क्षेत्र जिसमें चुंबकीय प्रभाव का, किसका, चुंबकीय प्रभाव का अनुभव किया जाता है, उस क्षेत्र को हम क्या कहते हैं, चुंबकीय क्षेत्र कहते हैं। किसका, चुंबक का चुंबकीय क्षेत्र कहते हैं। चुंबकीय प्रभाव जहां पर महसूस किया जाएगा। मान लो कि जैसे कि ये मान लो कि कोई छड़ चुंबक है, तो भाई इसके मान लो कि कुछ दूरी तक तो ही हम इसका प्रभाव देख पाएंगे ना, कुछ दूरी तक ही हम क्या देख पाएंगे, इसका प्रभाव देख पाएंगे, तो वो क्या कहलाएगा, जो प्रभाव क्षेत्र है वही चुंबक कहलाएगा। और यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो कि एक छड़ चुंबक है जिसका उत्तरी ध्रुव इस सिरे पर है, दक्षिणी ध्रुव इस सिरे पर है। तो मैंने जब आप लोगों को चुंबक के गुण बताए थे तो मैंने आप लोगों को बताया कि उत्तर से दक्षिण की तरफ बाहर में जो है आप लोगों की चुंबकीय बल रेखाएं जाती है। तो इस डायग्राम में एकदम क्लियर क्लियर दिख रहा है आप लोगों को कि यहाँ पर आप लोग देख रहे हो कि बिल्कुल जो चुंबकीय बल रेखाएं बनी हुई है इस तरह से जो बंद वक्र बनाती है, उत्तर से दक्षिणी ध्रुव में बाहर की तरफ से जाती है और यहाँ पे उत्तरी ध्रुव में अंदर की तरफ समाती हुई दिखाई देती है चुंबकीय बल रेखाएं। इन चुंबकीय बल रेखाओं को ही हम चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं बोलते हैं। ये इनके प्रभाव क्षेत्र में ही बन रहा है, है ना। चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं अंदर की तरफ जा रही हैं और यहाँ पर उत्तरी ध्रुव से बाहर की तरफ आ रही हैं और यहाँ पर चुंबक के अंदर में, चुंबक के अंदर में इन चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की जो दिशा है, चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा वो कहाँ है, यहाँ पर दक्षिण से उत्तर की ओर है, दक्षिण से उत्तर की ओर।
कहां पर? अंदर में, ठीक है, कहां पर, कहां पर है? अंदर में, ठीक है, कहां पर? अंदर में। और बाहर में क्या है? बाहर में कहां है? उत्तर से, बाहर में उत्तर से दक्षिण की ओर है कि नहीं? और देखो ध्रुवों के पास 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 है, ध्रुवों के पास कैसी है? पास पास है। और जैसे ही हम ध्रुव से दूर जाते जा रहे हैं तो यहाँ पे क्या है? दूर दूर है, ठीक है। और बिल्कुल यहाँ पर जो बीच की रेखा है, उत्तर से दक्षिण ध्रुव को मिलाने वाली रेखा, वो क्या कहलाती है? अक्ष कहलाती है, चुंबकीय अक्ष। और यहाँ पर जो इसके सेंटर में यहाँ पर जो है क्या होता है? चुंबकत्व जो है बिल्कुल शून्य होता है बीच में, मध्य में। और ध्रुवों पर क्या होता है? अधिक होता है। जहां पर भी यहाँ पर बल रेखाएं काफी ज्यादा पास पास होंगी, यहाँ पर जो है चुंबकीय क्षेत्र का प्रभाव क्या होगा? बहुत अधिक होगा। इसीलिए जब भी कुछ चीजें आकर्षित होती है ना, तो ध्रुवों पर सबसे ज्यादा आकर्षण जो है देखा जाता है, ठीक है। तो अब हम देखेंगे यहाँ पर, पहले तो हम लोगों ने चुंबक के गुण और चुंबक के उपयोग देखे, अब हम चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के या फिर चुंबकीय बल रेखाओं के गुण देखेंगे, ठीक है। तो ये चुंबकीय क्षेत्र रेखा और ये चुंबकीय बल रेखा का एक ही मतलब है, ठीक है। चुंबकीय क्षेत्र रेखा या चुंबकीय बल रेखा का एक ही मतलब है। जो ये डायग्राम मैंने आप लोगों को दिखाया, यही क्या है आपकी चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं या फिर चुंबकीय बल रेखाएं हैं। तो पहला गुण क्या बोलता है? पहला गुण कहता है कि चुंबकीय रेखाएं बंद वक्र के रूप में होती है। किसी चुंबक के बाहर चुंबकीय रेखाएं उत्तर से दक्षिणी ध्रुव की ओर चलती है और चुंबक के भीतर दक्षिण से उत्तरी ध्रुव की तरफ चलती है। तो बिल्कुल मैंने आप लोगों को बताया है, बाहर में उत्तर से दक्षिण, अंदर में क्या है, दक्षिण से उत्तर की ओर चल रही हैं, ठीक है। और चुंबकीय बल रेखाओं का अंत नहीं, मतलब रेखाएं तो बिल्कुल आ, बनी रहती है बिल्कुल, पर उसका प्रभाव कहाँ पर रहता है, ध्रुवों पर सबसे अधिक रहता है। और ये चुंबकीय बल रेखाएं जो हम बना रहे हैं ये बिल्कुल काल्पनिक बल रेखाएं होती है। कैसी होती है? काल्पनिक बल रेखाएं होती है। दूसरा गुण कहता है कि किसी भी चुंबकीय बल रेखा पर खींची गई स्पर्श रेखा उस बिंदु के चुंबकीय क्षेत्र की दिशा बताती है। किसकी दिशा बताती है? चुंबकीय क्षेत्र की दिशा बताती है। तो बिल्कुल इसके पहले मैंने आप लोगों को यहाँ पर समझाया है, यहाँ पर क्या है, ये सारी स्पर्श रेखाएं हैं और ये सारी स्पर्श रेखाएं क्या बता रही है, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को बता रही हैं। किसको बता रही हैं? चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को बता रही हैं। दो चुंबकीय बल रेखाएं कभी भी एक दूसरे को नहीं काटती। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चुंबकीय गुण है, ठीक है, चुंबकीय बल रेखाओं का गुण है कि ये एक दूसरे को कभी भी नहीं काटती हैं, क्योंकि अगर एक दूसरे को काटेंगी तो क्या होगा, कटान बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की दो दिशा प्राप्त नहीं हो सकती, क्योंकि इस तरह से हमारी बल रेखाएं हैं, ठीक है। तो हर बिंदु पर इस इनमें यहां पर क्या है, हर बिंदु पर अलग अलग दिशा है, हर बिंदु पर क्या है, अलग अलग दिशा है। पर मान लो कि जैसे एक ही दिशा हुई तो इस तरह से अगर एक दूसरे को काटेगी, ठीक है, अगर क्या करेंगी, एक दूसरे को काटेंगी तो ये कटान बिंदु हो गया, ठीक है। अब ये कटान बिंदु पर हो, होना क्या चाहिए, इस इस बिंदु पर एक दिशा होनी चाहिए, पर ऐसा संभव है ही नहीं, ऐसा संभव है ही नहीं। तो इसलिए क्या होता है कि बल रेखाएं एक दूसरे को कभी भी नहीं काटती, कभी भी नहीं, क्या कभी भी नहीं काटती। बात समझ में आ रही है? बहुत इंपॉर्टेंट है ये, बिल्कुल आपको जितने भी स्टार लगा सकते हो, लिख सकते हो, पूछ सकता है कि क्यों एक दूसरे को नहीं काटती है चुंबकीय बल रेखाएं। आपको एक नंबर दो नंबर का आपको छोटा सा सवाल आ सकता है, पूछ सकता है। और उसके बाद अगला गुण है चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं का कि जिस स्थान पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता अधिक होती है वहां पर सघन रेखाएं, सघन रेखाओं से दर्शाया जाता है, तथा चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मान कहाँ क्या होता है, चुंबकीय क्षेत्र की, जहां पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मान अधिक होता है वहां पर क्या होती है, रेखाएं सघन होती है, और जहां पर चुंबकीय क्षेत्र रेखा तीव्र, की तीव्रता का मान कम होता है वहां पर कम रेखाएं होती है। क्या होती है, वहां पर कम रेखाएं होती है। जैसे कि आप इस डायग्राम में देख सकते हो कि यहां पर, यहां पर क्या है, यहां पर, यहां पर जो है चुंबकीय क्षेत्र की जो तीव्रता है, देखिए चुंबकीय क्षेत्र को हम बी से प्रदर्शित करते हैं और चुंबकीय क्षेत्र की जो तीव्रता है यहाँ पर जो है अधिक है और अधिक है तो यहाँ पर कैसी है, सघन है, ठीक है। और यहाँ पर जैसे कि दूर दूर है तो यहाँ पर क्या है, दूर दूर है तो यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता क्या होगी, कम होगी। तो ये इसका जो है गुण है, आखिरी गुण है, ठीक है। बिल्कुल इस तरह से आप चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के गुण देख सकते हो, नोट कर सकते हो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो, फटाफट स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से, बिल्कुल आपको एग्जाम में पूछा जाएगा। हाँ भाई नोट कर लिया, कर लिया नोट, वेरी गुड। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, चुंबकीय बल रेखाओं के गुण आते हैं, ये सवाल एग्जाम में आप लोगों को दो नंबर तीन नंबर के क्वेश्चन पूछ सकता है। अब अभी तक हम लोगों ने जो है चुंबक और चुंबक के क्षेत्र, चुंबकीय बल रेखाओं के बारे में और कैसे ये बल रेखाएं बनती है, इनके गुण क्या है, इसके उपयोग क्या है, इन सब के बारे में अभी तक के हम लोगों ने पढ़ा है। अब हम बात करेंगे, अगर हम एक चालक तार लेते हैं, क्या लेते हैं, अगर हम एक चालक तार लेते हैं तो यहां पर क्या होती है, विद्युत धारा अगर प्रवाहित होती है तो इसको हम बोलते हैं क्या, विद्युत धारावाही चालक, ठीक है। क्या बोलते हैं हम इसको, विद्युत धारावाही चालक, मतलब ऐसा चालक तार जिसमें विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है, ये कहलाता है विद्युत धारावाही चालक। तो भाई देखो, हर एक शब्द का आपको मतलब यहाँ पर समझना है, तभी सारी चीजें जो है क्लियर होगी। अब अगर इस विद्युत धारावाही चालक के कारण अगर हम लोगों को चुंबकीय क्षेत्र देखना है तो इस कॉन्सेप्ट को हम लोग समझेंगे। इसका मतलब क्या हुआ कि जो हम लोगों ने विद्युत धारा चैप्टर में पढ़ा कि हम क्या कराते हैं, अगर हमारे पास मान लो कि कोई तांबे का तार या एल्यूमिनियम का तार है, कोई भी चालक तार है, इसमें से अगर हम क्या करवाते हैं, आई धारा प्रवाहित करवाते हैं, तो आवेशों के प्रवाह के कारण क्या उत्पन्न होगा, विद्युत धारा उत्पन्न होगी। और यहाँ पर क्या होगा, इसके चारों तरफ जो है एक प्रभाव क्षेत्र भी उत्पन्न होगा। ये जो क्षेत्र है वो क्या कहलाता है, आप लोगों का चुंबकीय क्षेत्र कहलाता है। और इस चुंबकीय क्षेत्र के प्रभाव क्षेत्र में अगर हम क्या करते हैं, अगर हम कोई मैग्नेट लेकर के आते हैं या फिर चुंबक लेकर के आते हैं, ठीक है, तो या तो फिर हम लोग कोई दूसरा धारावाही चालक तार भी यहाँ पर लेकर के आते हैं तो भी क्या होगा, इसके प्रभाव क्षेत्र में चुंबकीय प्रभाव महसूस किया जाएगा। तो जो अभी तक के हम लोगों ने जो भी चुंबक के गुण प-, पढ़ रहे थे, जो भी चुंबक के गुण हम लोगों ने समझा है, चुंबकीय बल रेखाओं के जो गुण समझा है, उसी तरह से यहाँ पर चुंबकीय बल रेखाएं भी बनेंगी, चुंबक के गुण भी यहाँ पर मौजूद होंगे, पर ये अस्थायी चुंबक होंगे। जब तक के हम यहाँ पर विद्युत धारा का प्रवाह करते रहेंगे तब तक के हम लोगों को ये चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय प्रभाव देखने के लिए मिलेगा। जैसे ही हम विद्युत धारा के प्रवाह को हटा देंगे, ये चुंबकीय प्रभाव जो है बिल्कुल पूरा पूरा हट जाएगा और पूरा क्षेत्र सामान्य हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? अब यहाँ पर जब हम लोगों को ये टॉपिक पढ़ना है तो हम लोग दो तरीके से यहाँ पर पढ़ेंगे। एक तो हम लोग पढ़ेंगे किसके लिए, पहला टॉपिक हमारा होगा सीधे धारावाही चालक तार के कारण हम लोगों को क्या देखना है, चुंबकीय क्षेत्र देखना है। दूसरा टॉपिक हमारा होगा कि वृत्ताकार पाश के कारण हम लोगों को क्या देखना है, वृत्ताकार पाश के कारण हम लोगों को चुंबकीय क्षेत्र देखना है। मतलब कि यहाँ पर अगर मान लो हम आई धारा इस वृत्ताकार पाश में अगर हम प्रवाहित करवा रहे होते हैं तो वहां पर चुंबकीय क्षेत्र कैसे उत्पन्न होता है, चुंबकीय बल रेखाएं कैसे बनती है, तो इसके बारे में हम जो है वन बाय वन समझते जाएंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं सीधे धारावाही चालक के कारण क्या है, सीधे धारावाही चालक से विद्युत धारा जब प्रवाहित होने लगती है तो होने के कारण कैसे चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। तो यहाँ पर ये वाली जो लाइन है, ये वाली लाइन आप लोग देख पा रहे हो, ये है आप लोगों का धारावाही चालक तार, ठीक है, ये चालक तार है। जब हम लोग यहाँ पर विद्युत धारा प्रवाहित करवा रहे हैं तो बिल्कुल जैसे विद्युत धारा के चैप्टर में हम लोगों ने विद्युत परिपथ के बारे में पढ़ा था, वैसा ही एक परिपथ हम लोगों ने लगा दिया है। जैसे ही हम यहाँ पर स्विच को क्या करते हैं, ऑन करते हैं, तो यहाँ पर क्या होता है, धारा का प्रवाह एक्स से वाई दिशा में जो है धारा का प्रवाह शुरू हो रहा होता है। और जब एक्स से वाई दिशा में यहाँ पर धारा का प्रवाह शुरू होता है तो यहाँ पर इस चालक तार के चारों तरफ जो है क्या बनती है, चुंबकीय बल रेखाएं बनती है। और ये जो चुंबकीय बल रेखाएं हैं वो देख पा रहे हो आप लोग, वृत्ताकार शेप में यहाँ पर चुंबकीय बल रेखाएं बन रही है। परंतु एक चीज का आप लोगों को यहाँ पर ध्यान रखना है कि ये जो वृत्ताकार शेप में आपकी चुंबकीय बल रेखाएं बन रही है, इन सभी का केंद्र जो है वो समान होगा। तो इसको हम बोलते हैं संकेंद्री। क्या बोलते हैं हम इसको, संकेंद्री। लिख लो भाई, संकेंद्री बल रेखाएं, ठीक है, संकेंद्री वृत्ताकार क्षेत्र रेखाएं, है ना, संकेंद्री रेखाएं बन रही है। शेप कैसा है इनका, वृत्ताकार शेप है, जैसे कि इसके पहले बंद वक्र बन रहा था, अलग-अलग शेप में हम लोगों ने देखा है यहाँ पर। और बिल्कुल यहाँ पर जितने तार के पास में होंगी, जितने पास में होंगी यहाँ पर उतना ही क्या होगा, यहाँ पर जितने पास होंगी वृत्त बल रेखाएं उतनी ही ज्यादा सघन होंगी, और जैसे जैसे दूर जाती जाएंगी ये बल रेखाएं दूर दूर होती जाएगी। और इस तार के पास में ठीक जैसे हम लोगों ने चुंबक के लिए पढ़ा था, सेम वही गुण वही उपयोगिता इसकी भी होगी जो जो हम लोगों ने चुंबक के लिए पढ़ा था, ठीक है। तो बिल्कुल इस तरह से आप लोग क्या पढ़ सकते हो, सीधे चालक से विद्युत धारा जब प्रवाहित हो रही होती है तो इस केस में आप लोग क्या पढ़ सकते हो, चुंबकीय क्षेत्र के बारे में जो है आप पढ़ सकते हो। यहाँ पर देखो ये जो रॉड रखी हुई है, यहाँ पर आप लोग जो देख पा रहे होगे, ठीक है, बिल्कुल ये जो रॉड है यहाँ पर ये बिल्कुल चालक तार है, तांबे की तार है। अब इस तांबे की तार के चारों तरफ हम लोगों ने जो लौह इस्पात के जो भुरके थे, आयरन फिलिंग बोलते हैं इसको अंग्रेजी में, ठीक है, तो इसको हम लोगों ने क्या किया था, उसको चारों तरफ डाल दिया। जैसे हम लोगों ने मैग्नेट के चारों तरफ, चुंबक के चारों तरफ डाला था, वैसे ही हम लोगों ने यहाँ पर क्या किया, धारावाही चालक तार के चारों तरफ जब हम लोगों ने डाल करके देखा, ठीक है, तो ये डायग्राम में जो हम लोगों को जैसे मिल रहे हैं बल रेखाएं, वैसे ही हम लोगों को क्या मिलती है यहाँ पर, संकेंद्री बल रेखाएं मिलती है। और बिल्कुल इसके चारों तरफ वृत्ताकार, जिसका केंद्र जो होता है क्या होता है, जिसका केंद्र जो है वो बिल्कुल समान होता है। अब देखो यहाँ पर जो विद्युत धारा है इस तरह से ऊपर से नीचे की तरफ बह रही है, किधर बह रही है, ऊपर से नीचे की तरफ बह रही है, ठीक है। तो यहाँ पर जब धारा ऊपर से नीचे की तरफ बह रही होती है तो इसके लिए हमको चुंबकीय क्षेत्र की दिशा भी पता चल सकता है। जैसे कि हम लोगों ने देखा था इस तरह से अगर हमारे पास छड़ चुंबक है तो बाहर में हमारा उत्तर से दक्षिण की तरफ थी दिशा, ठीक है, किधर से किधर थी, उत्तर से दक्षिण की तरफ थी, और अंदर की ओर कहां से कहां थी, अंदर की ओर जो है दक्षिण से उत्तर की तरफ थी। ये जो है वो हमारी जो है दिशा थी चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा, ठीक है, छड़ चुंबक के केस में, छड़ चुंबक के केस में, ठीक है, ये छड़ चुंबक के केस में था। पर जब हम लोग यहाँ पर किसी चालक तार में धारा प्रवाहित कर रहे हैं तब चुंबकीय क्षेत्र जब बन रहा है तो इसको अगर हम लोगों को ज्ञात करना है तो सबसे पहले तो यहाँ पर जो है तार के दोनों तरफ अलग-अलग दिशा होगी, एक तरफ दूसरी एक तरफ अलग होगी। इस दिशा को ज्ञात करने के लिए हम एक नियम पढ़ते हैं, इस नियम को बोलते हैं दक्षिण हस्त अंगुष्ठ का नियम, या फिर दाहिने हाथ के अंगूठे का नियम भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है, दाहिने हाथ के अंगूठे का नियम भी कहा जाता है।
और मैक्सवेल कॉर्कलुक। साइंटिस्ट अलग अलग हैं पर बिल्कुल सेम रूल दिया इन्होंने। और बिल्कुल यहाँ पर हम देखेंगे कि ये जो हमारे हाथ का अंगूठा है, ये हाथ के अंगूठे से ही हम लोग सिंपली क्या कर सकते हैं, इस साइंस के इस मतलब इस साइंस का जो हम दिशा का ज्ञान है उसको हम कर सकते हैं। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, अपने दाहिने हाथ का अंगूठा उठाएंगे। बिल्कुल सबको ही भाई, सबको ही बिल्कुल इस तरह से उठाओ, दाहिने हाथ का अपना अंगूठा उठाओ। और ये जो हमारा ये जो अंगूठा है ये क्या करता है, ये जो है विद्युत धारा की दिशा को बताता है। तो इस नियम का इस्तेमाल हम लोग कब करते हैं, इस सीधे धारावाही चालक तार के लिए जब हम लोगों को क्या निकालना होता है, जब हम लोगों को चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करनी होती है, तब हम लोग क्या करते हैं, इस अंगूठे के नियम का इस्तेमाल करेंगे। तो बिल्कुल चित्र में आप देख पा रहे हो कि हम लोग अंगूठे को बिल्कुल धारावाही चालक तार में जैसे कि नीचे की तरफ बह रही है धारा, तो बिल्कुल उसी तरह से हम लोग यहाँ पर अपने अंगूठे को रख लेते हैं और बिल्कुल इसको इस तरह से फैलाते हैं जैसे ये जो हमारा अंगूठा है और ये जो उंगलियां हैं इसके बीच में नब्बे अंश का कोण बन रहा है, एक दूसरे के लंबवत है, इस तरह से उठाएंगे। और इन ये जो उंगलियां हैं, ठीक है, ये जो हमारी उंगलियां हैं ये जो है चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को बताती है, आ, मतलब कि चुंबकीय क्षेत्र किधर जाएगा, अगर घूमेगा तो किधर जाएगा वो बताता है। और जो है मतलब जैसे कि अंदर की ओर और बाहर की ओर चुंबकीय क्षेत्र की दिशाएं पाई जाती है, तो ये हथेली से सीधा बाहर निकलती हुई होंगी, ठीक है। ये जो मेरी हाथ की हथेली आप लोग देख रहे हो और ये जो पेन देख रहे हो, ये बिल्कुल इस तरह से बाहर निकलती हुई होंगी। तो क्या होगा, ये इस तरीके से मुड़ेंगी, ये बिल्कुल इस तरह से मुड़ेंगी, बिल्कुल नागिन नागिन की तरह, ये देखो है ना, इस तरीके से, ये ऐसा। बात समझ में आया? तो जब ये अंगूठा है इसको इसको हम देखेंगे, ध्यान से सुनना भाई, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आगे भी आप लोगों को बहुत काम आने वाला है और बहुत ही आसान है। ये क्या हो गया, ये अंगूठे की तरफ आप देख पा रहे हो कि ये देखो, ये उंगलियों से ये बाहर की तरफ निकल रही है, ठीक है, इस तरह से बाहर की तरफ निकल रही है और ये हाथ के पीछे से वापस जा रही है, ठीक है, यहाँ पर हाथ के पीछे से कहाँ जा रही है, बाहर जा रही है। तो अगर हम इस दिशा में बोले, ठीक है, इस दिशा में जब हम लोग बोले तो यहाँ पर जो है चुंबकीय क्षेत्र बाहर की तरफ आ रहा है, ठीक है, बाहर की ओर आ रहा है, और यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर अंदर की ओर जा रहा है। क्या हो रहा है, अंदर की ओर जा रहा है। तो जब अंदर की ओर चुंबकीय क्षेत्र जा रहा होता है तो इस तरह से हम उसको एक गोले के अंदर डॉट बना करके दिखाते हैं। क्या करते हैं, एक गोले के अंदर डॉट बना करके दिखाते हैं, मतलब कि जो हमारा, ठीक है, जो हमारा यहाँ पर चालक तार है, ठीक है, इस चालक तार में जो दिशा है वहां पे क्या जा रही है, सॉरी ये जो दिशा है ये अंदर की ओर जा रही है, ठीक है, कहाँ जा रही है, अंदर की ओर जा रही है। और यहाँ पर जो है, सॉरी एक चीज यहाँ पर आप करेक्ट कर लेना कि जब अंदर की ओर जा रही होती है तो ये क्रॉस करके दिखाते हैं। देखो इसको मैं थोड़ा समझाने के लैंग्वेज में दिखाती हूँ। क्रॉस का मतलब है दरवाजा बंद, और यहाँ पर कौन चला गया, यहाँ पर जो चुंबक है वो अंदर घुस गया, क्षेत्र जो है अंदर घुस गया। मान लो कि यहाँ पर कौन बैठा है यहाँ पर, मान लो कि शिवाय बैठा है, किसी स्टूडेंट का शिवाय नाम है, ठीक है। तो यहाँ पर मान लो कि जो शिवाय है, ठीक है, वो क्या हो गया, अंदर घुस गया, दरवाजे को बंद कर लिया, अंदर चला गया, दरवाजे को बंद कर लिया, ठीक है। अब वापस से घूम करके आएगा यहाँ पर बाहर की तरफ और यहाँ पे दरवाजा खुला मतलब कि डॉट, ये दरवाजा खुला मतलब ये दिशा कौन सी दिखाती है, बाहर की ओर, बाहर की तरफ दिखाता है चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को, और ये जो है अंदर की तरफ दिखाता है, अंदर की तरफ चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को बताता है। तो भाई ये बहुत याद रखना, और यहाँ पे ज्यादातर कंफ्यूजन होता है, ठीक है। तो बिल्कुल आप लोग ये डायग्राम में देख सकते हो कि यहाँ पर जब इस तरह से नीचे की तरफ जा रहा है, नीचे की तरफ जब इस तरह से जा रहा है तो नीचे की ओर जाते हुए ये जो संकेंद्रीय बल रेखाएं जो बन रही है, तो इसमें जो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा होगा यहाँ पर जो है अंदर की तरफ होगी, अंदर की तरफ मतलब दरवाजा बंद रहा और जो हमारा शिवाय है वो अंदर घुस गया, दरवाजा बंद कर लिया, ठीक है। अब यहाँ पर बाहर की तरफ निकलती हुई दिखाई देंगी, तो बाहर की ओर मतलब कि दरवाजा खुला और यहाँ पर डॉट बन जाएगा, बिल्कुल दरवाजा खुला है, चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं बाहर की तरफ आ रही है। तो बहुत ही मतलब छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट और कंफ्यूजिंग कॉन्सेप्ट है जिसमें हमेशा लोगों को कंफ्यूजन होता है, सभी बच्चों को कंफ्यूजन होता है। तो मेरे प्यारे बच्चों, आपको तो कंफ्यूजन नहीं होगा ना, अंदर और बाहर बस इतना ही तो है, ठीक है। और अंदर गए मतलब कि दरवाजा बंद हो गया, बाहर आए मतलब दरवाजा खुल गया, तो बस इतना ही है। अगर हम इसको समझे यहाँ पर लिखना कैसे है, तो लिख सकते हो कि यदि कोई दाहिने हाथ से विद्युत धारावाही चालक को इस प्रकार पकड़े कि अंगूठा विद्युत धारा की दिशा को संकेत करता है, तो उंगलियां चारों चालक के चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र की क्षेत्र रेखाओं की दिशा में क्या रहेगी, चुंबकीय क्षेत्र की क्षेत्र रेखाओं की दिशा में लिपटी रहेगी, ठीक है। चुंबकीय क्षेत्र की क्षेत्र रेखाओं की दिशा में लिपटी रहेगी। तो हमारी उंगलियां लिपटी हुई है ना, ये देखो मैंने बोला पहले ऐसे सीधी थी, बाहर की तरफ निकल रही थी। आशीर्वाद दे रही हूँ मेरे प्यारे बच्चों, बिल्कुल अच्छे से पढ़ाई लिखाई करो, अच्छे नंबर लेकर के आओ। और बिल्कुल ये जो है इस तरह से क्या हो गई, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा उंगलियों की दिशा में लिपटी हुई रह गई। और बिल्कुल ये जो कॉर्क का स्क्रू रूल आप यहाँ पर देख पा रहे हो, ये क्या है, स्क्रू का शेप है। और बिल्कुल अगर आप स्क्रू को, किसी स्क्रू को कसते हो, अगर दाहिने हाथ से कस रहे हो तो वो कैसे घूमेगा, बिल्कुल यूं यूं करके घूमेगा। कैसे घूमेगा, बिल्कुल यूं यूं करके घूमेगा। तो जिस दिशा में आपका स्क्रू घूम रहा है वो क्या है, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को बताता है। किसको बताता है, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को बताता है। अब यदि हम यह विचार करें कि हम किसी कॉर्क के स्क्रू को विद्युत धारा की दिशा में आगे बढ़ा रहे हैं, मतलब यहाँ पर ये जो दिशा है वो क्या है, विद्युत धारा की दिशा है, तो कॉर्क स्क्रू की जो घूर्णन की दिशा है वो क्या है, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा होगी। मतलब यूं जो है क्लॉकवाइज, मतलब कि कहना चाहिए कि सीधे घूम रही है, ठीक है, घड़ी की तरह से घूम रही है, घड़ी जिस दिशा में चक्कर लगाता है उस दिशा में घूम रही है, क्लॉकवाइज घूम रही है, ठीक है। तो यहाँ से इस तरीके से क्लॉकवाइज ये दिख नहीं पाएगा भाई, इसको आपको इमेजिन ही करना पड़ेगा। और बिल्कुल आपको बहुत ही बढ़िया मैं आपको इमेजिनेशन यहाँ पर करवाती हूँ, जिसके लिए एक बहुत ही बढ़िया सा मैं आप लोगों को जो है यहाँ पर वीडियो भी दिखाने वाली हूँ। तो ये है, आप लोग बिल्कुल इस वीडियो को देख करके विजुअलाइज कर तक, कर सकते हो। यहाँ पर काफी आ, ये हैंड रूल का जो है काफी अच्छे से आप लोगों को दिखाया गया है और इस वीडियो में आप लोग देख पा रहे हो, देख पा रहे हो। देखो इस तरह से मान लो कि चालक तार बह रही है, ये ग्रीन कलर का जो है वो आप लोगों का चालक तार है, ठीक है। और यहाँ पर देखना अभी क्या होगा, विद्युत धारा जो है प्रवाहित होना शुरू करेंगी, ठीक है, विद्युत धारा प्रवाहित होना शुरू करेंगी और जैसे ही विद्युत धारा, जैसे ही हम इस तार को जोड़ेंगे वैसे ही विद्युत धारा प्रवाहित होंगी और यहाँ पर धारा का प्रवाह किनके कारण होगा, आवेश के प्रवाहित होने के कारण होगा। ये लो होने लग गई, देखो बिल्कुल देख रहे हो अंगूठे के दिशा में ये जो आप लोगों के आवेश है वो बिल्कुल बह रहे हैं, धन आवेश होल्स बह रहे हैं। बिल्कुल विद्युत धारा के चैप्टर में मैंने आप लोगों को दिखाया हुआ है। और ये ब्लू कलर की लाइन जो बन रही है, ये ब्लू कलर की लाइन जो है वो चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा को बता रहा है। किसकी दिशा को बता रहा है? तो आपको ये राइट हैंड को केवल जो है फोकस करना है अभी, ठीक है। ये जो लेफ्ट हैंड है इसके बारे में भी हम आगे पढ़ेंगे। यहाँ पर जो ये, पर अभी आप इस वीडियो में देख सकते हो कि यहाँ पर जो लेफ्ट हैंड है, ठीक है, इसमें ये जो हमारी मध्यमा उंगली है, ये मध्यमा उंगली किसको दर्शाती है, विद्युत धारा के प्रवाह की दिशा को दर्शाती है। और ये जो पहली वाली हमारी जो उंगली है, ये पहली वाली उंगली जो ब्लू कलर की लाइन बनी हुई है चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को बताती है। और ये जो हमारा अंगूठा है यहाँ पर, बिल्कुल ये देखो एक दूसरे के लंबवत 90 डिग्री के कोण पर बने हुए हैं। आप लोगों को देखकर समझने में जरूर आसानी हो रही होगी और जो इमेजिनेशन है आप लोग बहुत अच्छे से कर पा रहे होंगे। एंड आई होप कि आप लोगों को बहुत मजा आ रहा होगा। इसी चीज को हम थ्योरेटिकली पढ़ते हैं बिल्कुल। तो हम लोगों ने यहाँ पर दो तरह के नियम देखे, एक हम लोगों ने राइट हैंड थंब रूल देखा और एक हम लोगों ने जो है, अ, फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम हम लोगों ने देखा। क्या देखा हम लोगों ने? फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम हम लोगों ने देखा है, ठीक है। तो बिल्कुल इसको याद रखना है आप लोगों को, थोड़ी देर में ही आप लोगों को ये आगे आएगा, ठीक है। अब तो समझ में आ गया ना सभी को, किसको किसको मजा आया जल्दी से बताओ। दाहिने हाथ का नियम बहुत ही आसान लगा होगा आप लोगों को, लगा कि नहीं लगा जल्दी से बताओ, कमेंट्स करके बताना है किसको किसको मजा आया। तो बिल्कुल हाँ, इसी तरह से मैं आप लोगों को जो है बहुत अच्छे से विजुअलाइज करवाने वाली हूँ और बहुत ही आसान तरीके से आप लोगों को पूरी फिजिक्स समझाने वाली हूँ। तो बिल्कुल आप लोगों को जो है बने रहना है क्लास में। अब हम जो है यहाँ पर हमारा जो सेकंड टॉपिक है विद्युत धारावाही वृत्ताकार पाश, किसके कारण? वृत्ताकार पाश के कारण चुंबकीय क्षेत्र। मतलब कि हमारे पास जो लंबी तार थी उसको हम लोगों ने क्या किया, इस तरह से गोलाकार शेप में मोड़ दिया और गोलाकार शेप में मोड़ने के बाद यहाँ पर हमारे रिंग की जैसे संरचना जिसको हम क्या बोलते हैं, वृत्ताकार पाश बोलते हैं। अब इस पाश में जब हम लोग क्या करते हैं, एक विद्युत परिपथ से इसको जोड़ते हैं, जैसे कि वहां पर बैटरी से तार कनेक्ट करते हुए दिखाया, वैसे ही हम यहाँ पर जैसे कि अगर तार लगाते हैं तो होता क्या है, विद्युत धारा जो है जो है आप लोगों की कैसे प्रवाहित हो रही है यहाँ पर, बिल्कुल यहाँ पर जो है तार है, यहाँ पर धन आवेश है, तो जैसे कि विद्युत परिपथ के आप बारे में आप लोगों ने पढ़ा था, तो इस दिशा में आप लोगों की विद्युत धारा जो है वो क्या हो रही है, प्रवाहित हो रही है। तो यहाँ से प्रवाहित होना शुरू करी और धारा की दिशा क्या हो गई, इस तरह से आप लोगों की धारा की दिशा हो गई। तो इसके लिए चुंबकीय क्षेत्र कैसे बनेगा, ठीक है, तो इसके लिए चुंबकीय क्षेत्र तो बिल्कुल यहाँ पर लाइंस में तो जैसे कि सीधे धारावाही चालक तार के कारण बना था, है ना, संकेंद्री बिल्कुल वैसे ही बनेगा, परंतु यहाँ पर बीच में कैसे बनेगा, बीच में जो है इस तरह से बनेगा। तो यहाँ पर जो है इस तरह से जो बन रहा है बीच में, ठीक है, केंद्र के पाश के अंदर जो बन रहा है, तो बिल्कुल ये जो है आप लोगों का छड़ चुंबक की तरह बिहेव करेगा। अंदर में छड़ चुंबक के अंदर में क्या हो रहा था, दक्षिण से उत्तर की ओर क्या हो रहा था, दक्षिण से उत्तर की ओर बल रेखाएं जा रही थी, और छड़ के बाहर क्या जा रही थी, उत्तर से दक्षिण की तरफ, छड़ के बाहर उत्तर से दक्षिण की तरफ। तो इसका मतलब यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो कि यहाँ पर जो बल रेखाएं हैं, ठीक है, यहाँ पर जो बल रेखाएं हैं बीच में, ठीक है, यहाँ पर थोड़ा इसको मिटा लेते हैं, चित्र में हम लोगों को विजिबिलिटी हो जाएगी। हाँ बिल्कुल, ये बीच में जो है इस तरह से इस दिशा में बन रहा है, और ये चुंबकीय बल रेखाओं की दिशा एक एक लाइन बनाती हूँ ताकि आप लोगों को विजिबिलिटी क्लियर हो। ये जो है यहाँ पर चुंबकीय बल रेखाओं की दिशा है, ये दिख रहा है सभी को बहुत ही आसानी से दिख रहा है कि नहीं? जल्दी से मुझे कमेंट्स करके बताओ, सबके कमेंट्स देख रही हूं मैं बिल्कुल ध्यान से। और यहाँ पर तो मतलब कि जैसे कि इधर से इधर आ रहा है अंदर की तरफ, इसका मतलब क्या किया इसने, यहाँ पर इसने जो है ध्रुव बना लिए, पोल बना लिए। तो जिधर से आ रहा है अंदर वो उत्तरी दक्षिणी ध्रुव, और जिधर जा रहा है उधर उत्तरी ध्रुव, क्योंकि अंदर में दक्षिण से उत्तर और बाहर में उत्तर से दक्षिण। तो बाहर में क्या हो रहा है, ये देखो ये उत्तर है तो उत्तर से दक्षिण जा रहा है, ये उत्तर है उत्तर से दक्षिण जा रहा है, और अंदर में दक्षिण से उत्तर, मतलब कि इसने क्या कर लिया, यहाँ पर इसने एक छड़ चुंबक की तरह जो है अपना गुण दिखाया और उत्तर और दक्षिणी ध्रुव बना लिए। अलग से अगर हम लोग सिर्फ सारी की सारी बल रेखाओं को यहाँ पर बनाए तो आप लोग देख पा रहे हो चित्र में यहाँ पर बिल्कुल इस चीज को ही मैंने उठा करके ऐसा कर दिया है। और जैसे कि ये जो है इस दिशा में आ रहे हैं तो आप लोग देख पा रहे हो कि अंदर में क्या होता है, वृत्ताकार पाश के अंदर में दक्षिण से उत्तर की ओर आता है। तो अंदर में जितनी भी बल रेखाएं हैं इस वृत्ताकार पाश के अंदर में देखो यहां तक ये सारी की सारी क्या हो रही हैं, ये सारी की सारी जो है आपकी दक्षिण से उत्तर की तरफ आ रही है, क्योंकि इन्होंने ध्रुव का निर्माण कर लिया। और यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर जो है बाहर में क्या हो रही है, देखो बाहर में उत्तर से दक्षिण जा रही है, बाहर में क्या हो रही है, उत्तर से दक्षिण जा रही है। तो इस तरह से आप लोगों की जो बल रेखाएं हैं यहाँ पर निर्मित होती है। तो क्या आप लोग इसको भी यहाँ पर जो है विजुअलाइज करना चाहोगे तो बिल्कुल आप विजुअलाइज कर सकते हो, है ना। इसको अगर आप विजुअलाइज करना चाहोगे तो इसको भी आप विजुअलाइज कर सकते हो, बहुत ही आसान है, मजेदार है। और जो साइंस के आप लोगों के टॉपिक्स है वो इसी तरह से विजुअलाइज करने वाले हैं और पढ़ने में बहुत ही मजेदार है, ठीक है। तो बिल्कुल भी कठिन नहीं है फिजिक्स, बल्कि फिजिक्स जो है बड़ी ही इंटरेस्टिंग है। क्या है? बड़ी ही इंटरेस्टिंग है। मजा आ रहा है सभी को? देखो अब इसके लिए जब आप लोगों को लिखना होगा तो कैसे लिखोगे, जब विद्युत धारा को एक वृत्ताकार लूप में चालक से क्या करा जाता है, बहाया जाता है, प्रवाहित किया जाता है, तो धारावाही पाश, धारावाही पाश का मतलब क्या हो गया कि जिसमें हम विद्युत धारा को बहा रहे हैं, ठीक है। क्या कर रहे हैं, विद्युत धारा को बहा रहे हैं, उसके प्रत्येक बिंदु पर चारों ओर क्या बनेंगे, संकेंद्री वृत्ताकार पैटर्न बनेंगे। संकेंद्री मतलब कि जिनके केंद्र समान हो ऐसे वृत्ताकार पैटर्न बनेंगे। चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है, धारावाही चालक के चारों तरफ चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा ना, हाँ कि ना, जल्दी से बताओ, होगा ना? क्यों भाई होगा ना? ध्यान से सुन रहे हो कि नहीं लेक्चर? बिल्कुल बहुत जल्दी से, बहुत ही आसानी से हम लोगों को जो है पूरा क्लियर करना है और बिल्कुल आगे बढ़ते जाना है लगातार। वृत्ता विद्युत विद्युत धारावाही वृत्ताकार पाश चालक का प्रत्येक बिंदु एक विद्युत धारावाही सीधा चालक की तरह व्यवहार करता है, ठीक है। किसकी तरह व्यवहार करता है? बिल्कुल यहाँ पर देख पा रहे हो कि आप लोग यहाँ पर जो हम लोगों ने यहाँ पर देखा था तो जो सीधे धारावाही चालक तार के लिए हम लोगों ने पढ़ा था उसी की तरह व्यवहार करता है, ये हम लोगों ने देख लिया था बिल्कुल, ठीक है। तो इस तरह से हम लोगों को यहाँ पर क्या है, दिशाएं मिल गई थी और ठीक इस तरफ मतलब बाजू ए के तरफ और बी की तरफ, दोनों तरफ हम लोगों ने बिल्कुल ही ऐसे ही इसका व्यवहार देखा था, ठीक है। तो ये तो हो गया आप लोगों का विद्युत धारावाही वृत्ताकार पाश के कारण चुंबकीय क्षेत्र और सीधे धारावाही चालक तार के कारण चुंबकीय क्षेत्र, दोनों ही टॉपिक आप लोगों के पूरे हो गए हैं, ठीक है। अब ये जो है, ये जो है वो क्या कहलाते हैं, अब जो भी अभी तक के आप लोगों ने पढ़ा है ये आ, मतलब विद्युत धारा बहाने के कारण जो है चुंबकीय प्रभाव दिखाते हैं, ठीक है। तो सारे के सारे अस्थायी चुंबक हैं। क्या है? अस्थायी चुंबक, ठीक है। क्या है? अस्थायी चुंबक। एक और अस्थायी चुंबक के बारे में मैं आप लोगों को यह बताने जा रही हूं। आप लोग यहाँ पर सामने में जो डायग्राम देख पा रहे हैं, चित्र देख पा रहे हैं, बिल्कुल इस चित्र में क्या किया गया है, यहाँ पर जो है एक बेलन आकृति का, मतलब कि यहाँ पर क्या लिया गया है, एक विद्युत रोधी, पास पास लिपटे विद्युत रोधी तांबे के तार की बेलन की आकृति अनेक फेरों वाली कुंडली, को परिनालिका कहते हैं। तो यहाँ पर जो हम लोग लिख रहे हैं, ये अंदर का जो हिस्सा है, ये वाला हिस्सा जो है क्या है, विद्युत रोधी है। क्या है ये? विद्युत रोधी है। अब इस विद्युत रोधी के ऊपर हम लोगों ने क्या किया है, जो हमारा चालक तार है तांबे का, ये तांबे का तार आप लोग देख पा रहे हो, बिल्कुल तांबे कलर, कॉपर कलर का ही है यहाँ पर। और इस कॉपर कलर के तार को हम लोगों ने क्या किया, इस विद्युत रोधी के जो है चारों तरफ हम लोगों ने पास पास बिल्कुल इस तरह से लपेट दिया है और इसको हम बोलते हैं क्या, कुंडली। और जितनी बार हम लोगों ने लपेटा है उतने फेरे हैं। जितने बार लपेटोगे तो हर लपेटे को क्या बोलते हैं, एक फेरा। हर लपेटे को क्या बोलते हैं, एक फेरा है। तो बिल्कुल इस तरह से हम लोगों ने एक कुछ बनाया है। क्या बनाया है? एक कुछ बनाया है जिसको हम बोलते हैं परिनालिका और अंग्रेजी में बोलते हैं इसको क्या, सोलेनॉइड। ठीक है, तो इसका अगर अगर हम लोगों को लिखना हुआ परिनालिका किसको बोलते हैं तो आप लिख सकते हो पास पास लिपटे, पास पास लिपटे विद्युत रोधी में तांबे के तार की बेलन आकृति की अनेक फेरों की संख्या। अब ये जो विद्युत रोधी जो हम लोगों ने लिया है बेलनाकार आकृति का लिया है, जिसमें हम तांबे के तार को लपेट रहे हैं पास पास, तो ये कैसी कुंडली बन रही है, बेलनाकार आकृति की अनेक फेरों वाली कुंडली। क्या बन रही है यहाँ पर, बेलनाकार आकृति की, तांबे के तार की बेलनाकार आकृति की अनेकों फेरों वाली कुंडली बन रही है। और ये अनेकों फेरों वाली बेलनाकार कुंडली आपकी क्या कहलाती है, सोलेनॉइड, जिसको हम कहते हैं हिंदी में परिनालिका। ठीक है, अब यहाँ पर जो तांबे का तार है, ठीक है, तो इसके पहले का जो हमारा टॉपिक था वो हमारा था एक वृत्ताकार पाश। यहाँ पर भी हमारा क्या था, तांबे का तार ही था। अब ये समझ जाओ कि इस वृत्ताकार पाश को हम लोगों ने यहाँ पर क्या कर दिया है, आगे के बात पढ़ रहे हैं, आगे की साइंस पढ़ रहे हैं, तो आगे की साइंस थोड़ा सा यहाँ पर क्या हो गया यहाँ पर कि इस तार को जब हम अनेकों फेरों में लपेटे हैं तो यहाँ पर बहुत सारे वृत्ताकार पाश हो गए। क्या हो गए यहाँ पर, बहुत सारे वृत्ताकार पाश और एकदम पास पास लपेटे हैं। जितने पास पास लपेटेंगे उतना ही क्या होगा यहाँ पर, चुंबकीय क्षेत्र का मान ज्यादा होगा, मतलब कि फेरों की संख्या पर आपकी चुंबकीय क्षेत्र का मान यहाँ पर निर्भर करेगा। और किस पर निर्भर करेगा कि इस तार में जो हम लोग यहाँ पर बैटरी कनेक्ट किए हैं, बैटरी को कनेक्ट करके हम लोग यहाँ पर क्या कर रहे हैं, विद्युत धारा प्रवाहित कर रहे हैं। तो जितनी ज्यादा हम विद्युत धारा यहाँ पर प्रवाहित करवाएंगे उतना ही ज्यादा यहाँ पर क्या होगा, इन फेरों में जो है, इन फेरों के कारण जो चुंबकीय क्षेत्र का प्रभाव है, धारा बढ़ाने से आप लोगों के चुंबकीय क्षेत्र का प्रभाव जो है वो भी बढ़ता जाएगा। और ये जो परिनालिका है, ये परिनालिका भी क्या करेगी, जैसे वृत्ताकार पाश में जो है दो ध्रुव का निर्माण किया था, उसी तरह से यहां पर भी क्या होगा, दो ध्रुव का निर्माण होगा। तो पहले इसको समझ लेते हैं एक बार, फिर बिल्कुल इसको देखेंगे भी। और यहां पर जैसे ही हम लोगों ने बैटरी से कनेक्ट किया तो यहां पर क्या हुआ, धनात्मक सिरे से धारा का प्रवाह शुरू हुआ और धारा का प्रवाह जैसे शुरू हुआ तो यहां से अंदर घुसा, अंदर घुसा।
तो ये अंदर बिल्कुल इस तरह से सारे फेरों में जो है दिशा जो है विद्युत धारा की इस तरह से होगी, ठीक है, बिल्कुल इस तरह से विद्युत धारा की दिशा होगी। अब इनके कारण क्या बनेगा, इनके कारण आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पर जो है हर वृत्ताकार पार्श्व में, हर वृत्ताकार पार्श्व में उत्तर ध्रुव और दक्षिण ध्रुव बनेगा। उत्तर ध्रुव और दक्षिण ध्रुव आप लोग चित्र में देख सकते हो, मेंशन किया हुआ है पूरा पूरा, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो, ये जो परिनालिका है वो एक छड़ चुंबक की तरह व्यवहार करेगी। किसकी तरह व्यवहार करेगी? ये परिनालिका पूरी की पूरी छड़ चुंबक की तरह व्यवहार करेगी। और यहाँ पर जो बल रेखाएं बनेंगी, ये बल रेखाएं भी क्या होंगी, पूरी की पूरी छड़ चुंबक की तरह ही बनेगी। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो बल रेखाएं अंदर में जो है दक्षिण से उत्तर ध्रुव की तरफ आ रही है और बाहर में क्या होंगी, उत्तर से दक्षिण ध्रुव की तरफ जाएंगी। किधर जाएंगी? उत्तर से दक्षिण ध्रुव की तरफ जाएंगी, ठीक है। अब ये तो जा रही है, ठीक है। अब यहाँ पर सबसे बड़ी बात यह है कि यहाँ पर ये छड़ चुंबक की तरह व्यवहार कर रही है और पर यहाँ पर जो अंदर में सभी जगह पर विद्युत, विद्युत क्षेत्र का जो मान होगा, ठीक है, जो विद्युत क्षेत्र का, सॉरी, चुंबकीय क्षेत्र का जो मान होगा, चुंबकीय, चुंबकीय क्षेत्र का जो परिमाण होगा वह हर बिंदु पर क्या होगा, एक समान होगा। क्या होगा? चुंबकीय क्षेत्र का परिमाण हर बिंदु पर एक समान होगा, ठीक है। तो बिल्कुल हम लोग देख लेते हैं, इसके लिए भी हम जो है बिल्कुल देख लेते हैं। बढ़िया सा वीडियो आपके लिए मैं लेकर के आई हूँ, विजुअलाइज कर सकते हो आप लोग, इसको भी विजुअलाइज कर सकते हो। ये बिल्कुल आप लोगों का क्या है, सोलेनॉइड है और आप लोग इसको देखोगे सोलेनॉइड में हो क्या रहा है, सोलेनॉइड और उसकी प्रॉपर्टीज क्या है। तो बिल्कुल जो तांबे की लपेटी हुई तार है यहाँ पर, ठीक है, क्या है यहाँ पर, हाँ ये बिल्कुल देखो कॉइल है, कैसे लपेटा हुआ है, बिल्कुल देख पा रहे हो, बहुत अच्छे से इमेजिन हो पा रहा होगा आप लोगों को। ध्यान से देखना है सभी बच्चों को। हमने इसको क्या किया, बैटरी से कनेक्ट किया और जैसे ही हम लोगों ने इसको बैटरी से कनेक्ट किया तो यहाँ पर देख सकते हो कि धनात्मक सिरे से यहाँ पर क्या हुआ, विद्युत धारा का प्रवाह शुरू हुआ। और जैसे ही इसमें विद्युत धारा का प्रवाह शुरू हुआ तो यह एक छड़ चुंबक की तरह व्यवहार करने लग गया। छड़ चुंबक में जो है दक्षिण से उत्तर की तरफ चर चुंबक के अंदर जो है विद्युत चुंबकीय बल रेखाओं की दिशा होती है, जबकि बाहर की तरफ क्या होती है, उत्तर से दक्षिण की तरफ होती है। लगातार विद्युत धाराएं इसमें क्या हो रही है, लगातार विद्युत धाराएं प्रवाहित हो रही है। और आप लोग देख रहे हो कि यहाँ पर इस बिंदु पर क्या हो रहा है, बाहर आ रही है। क्या हो रही है, बाहर आ रही है। और बिल्कुल जब बाहर आती है तो क्या लेते हैं हम, बाहर आती है तो हम बीच में जो है डॉट का साइन बनाते हैं, और जब अंदर जाती है तो क्या करते हैं, अंदर जाती है तो दरवाजा बंद और क्रॉस का साइन। और यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि हो क्या रहा है, यहाँ पर अंदर की तरफ जा रही है, तो दक्षिण से उत्तर की तरफ, देखो ये साउथ पोल है, एस लिखा हुआ है, दक्षिण से उत्तर की तरफ अंदर की ओर जा रही है। इसके पहले आप लोगों को उत्तर से उत्तर से दक्षिण की तरफ बाहर आती हुई दिखाई दे, मतलब इसके पहले आप लोगों को जो है जब आप उत्तरी सिरे से जब देख रहे थे तब आप लोगों को क्या दिखाई दे रही थी, बाहर आती हुई दिखाई दे रही थी, ठीक है। अब हम आगे बात करेंगे अब ये तो आप लोगों ने देख लिया, ठीक है। यहाँ पर जो हमारी परिनालिका है, ये जो परिनालिका है वो किस पर निर्भर करती है, मैंने पहले ही बताया है, यहाँ पर आप लोगों को भी बता रहा है कि कितना विद्युत धारा हम बहा रहे हैं उसकी विद्युत धारा की मात्रा पर निर्भर करती है। जितनी ज्यादा विद्युत धारा हम बहाएंगे उतना ही प्रबल विद्युत चुंबकीय क्षेत्र होगा। क्या होगा? जितनी ज्यादा हम विद्युत धारा बहाएंगे उतना ही प्रबल चुंबकीय क्षेत्र होगा। और जितनी ज्यादा फेरों की संख्या रहेगी, क्या जितनी ज्यादा फेरों की संख्या रहेगी, है ना, उतनी ही ज्यादा आप लोगों का क्या होगा, चुंबकीय क्षेत्र होगा। तो बिल्कुल ये दोनों बातें आप लोगों को बताई गई है। और बिल्कुल यहाँ पर इसकी लंबाई पर भी निर्भर करेगा, किस पर निर्भर करेगा, यहाँ पर लंबाई पर भी निर्भर करेगा कि कितनी लंबाई में जो है, कितनी लंबाई में आप लोगों का जो है आ, परिनालिका बना हुआ है, इस पर भी आप लोगों का जो है निर्भरता रहेगा, ठीक है। तो ये तो हो गया आप लोगों का क्लियर। बिल्कुल ये चीज आप लोगों ने ऑलरेडी वीडियो में देख लिया है। ये सारे डायग्राम आप लोगों को एग्जाम में बनाने हैं, चाहो तो फटाफट आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। सारी चीजें मैंने आप लोगों को एकदम क्लियरली समझा दी है एंड I hope कि आप लोगों को वीडियो के माध्यम से बहुत अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। तो भाई किसको किसको मजा आया जल्दी से हैंड रेस करेंगे, फटाफट सारे बच्चे कमेंट करेंगे भाई। ओ मेरे प्यारे बच्चों, किसको किसको मजा आया जल्दी से बता दो भाई, जल्दी से बता दो, आया कि नहीं आया ना? वेरी गुड। तो बिल्कुल भाई मेरी क्लास में अगर आओगे तो मजा तो आएगा ही और बिल्कुल आसान हो जाएगी आप लोगों के लिए, फिजिक्स समझ में आने लगेगी। अब तक के हो सकता है कि आप लोगों को फिजिक्स बहुत टफ लगता हो, अब तक के आप लोगों को समझ में ना आता हो, बट आज की ये क्लास अटेंड करने के बाद बहुत अच्छे से आप लोगों को फिजिक्स समझ में आएगी, ठीक है। वेरी गुड, मजा आ गया भाई, मेरे को भी मजा आ गया, मेरे को भी। चलो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा चुंबकीय क्षेत्र में किसी विद्युत धारावाही चालक पर बल। मतलब कि अगर हम लोग किसी चालक तार जिसमें हम लोग विद्युत धारा प्रवाहित करवा रहे हैं उसको किसी चुंबक के पास में अगर लेकर के आएंगे तो किस तरह से बल लगेगा। तो आप लोग यहाँ पर चित्र में देख पा रहे हो कि यहाँ पर जो है एक यू शेप का यहाँ पर क्या लग रखा गया है, यू शेप का यहाँ पर एक चुंबक रखा गया है और इस यू शेप के चुंबक में यहाँ पर जो है उत्तरी ध्रुव है, यहाँ पर क्या है दक्षिणी ध्रुव है, ठीक है। और यहाँ पर क्या करा गया है, विद्युत धारावाही चालक। यहाँ पर बीच में एक विद्युत धारावाही जो हमारा, मतलब कि मान लो कि यहाँ पर किसी रॉड में हम क्या कर रहे हैं, विद्युत धारा प्रवाहित करवा रहे हैं, तो बिल्कुल हम उसको क्या कर लिए हैं, यहाँ पर जो है एकदम स्वतंत्र रूप से लटका दिए हैं, स्वतंत्र रूप से लटका दिए हैं, ताकि हम वहां पर जो है जो हमारा चुंबक है उसके प्रभाव को, उसके कारण इस चालक पर कितना बल लगेगा इसको हम लोग जो है समझ पाए, ठीक है। तो बिल्कुल इसलिए जो है ये बिल्कुल संरचना यहां पर बनाई गई है, ठीक है।
तो ये विद्युत परिपथ है, ये आप लोगों का धारावाही चालक है, ठीक है। अब इस धारावाही चालक को स्वतंत्र रूप से हम लोगों ने जब इसमें विद्युत धारा प्रवाहित करी है तो बिल्कुल विद्युत धारा का प्रवाह आप लोगों की इस दिशा में है, जिस दिशा में मैंने एरो का चिन्ह बनाया है। अब इस स्वतंत्र रूप से लटकी हुई धारावाही चालक के पास मैं क्या लेकर के आती हूँ, एक चुंबक को लेकर के आती हूँ, ठीक है। क्या लेकर के आती हूँ, चुंबक को लेकर के आती हूँ। तो सबसे पहली बात कि जब मैं इस धारावाही चालक में विद्युत धारा बहा रही हूं तो ये अपने आप में एक छड़ चुंबक की तरह व्यवहार करेगा या एक प्रकार का अस्थायी चुंबक होता है, इसका अपना प्रभाव क्षेत्र होगा जो चुंबकीय क्षेत्र कहलाएगा, ठीक है। तो जब मैं इस छड़ चुंबक को यहां पर लेकर के आऊंगी, ठीक है, तो ये स्वतंत्र रूप से लटके हुए विद्युत धारावाही चालक पर इस चुंबक के कारण तो बल लगेगा ही, यहां पर इस चुंबक के कारण तो बल लगेगा ही, बल को हम लोग एफ से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। परंतु ये धारावाही चालक भी हमारा धारा प्रवाहित होने के कारण एक चुंबक की तरह कार्य कर रहा है, तो यहाँ पर इसके कारण भी इस चुंबक पर क्या है, ये स्थायी चुंबक है, ये अस्थायी चुंबक है, ठीक है। मतलब विद्युत धारावाही चालक हमारा अस्थायी चुंबक है, तो विद्युत धारावाही चालक के कारण भी इस पर बल लगेगा। और बिल्कुल आप लोग याद कर सकते हो कि कक्षा नौवीं में आप लोगों ने गति के तीन, मतलब कि आप लोगों ने जो है न्यूटन के तीन लॉ पढ़े होंगे, जिसमें तीसरा नियम आप लोगों ने पढ़ा होगा क्रिया प्रतिक्रिया नियम। क्या, क्रिया प्रतिक्रिया नियम, बिल्कुल उसी तरह से। तो जैसे कि हम चुंबक को इसके पास लेकर के आएंगे तो इस चुंबक के कारण यहाँ पर चुंबक का चुंबकीय बल लगेगा, किस पर, धारावाही चालक पर, और बिल्कुल ये धारावाही चालक भी इस चुंबक पर प्रतिक्रिया बल लगाएगा, ठीक है, बिल्कुल इस तरह से जो है लगेगा। अब जब इसको आप लोगों को एक्सप्लेन करना होगा तो क्या लिखोगे, जब किसी चालक को किसी चुंबक के दोनों ध्रुवों के बीच मुक्त रूप से लटकाकर चालक में क्या कराई जाती है, धारा प्रवाहित करवाई जाती है, विद्युत धारा प्रवाहित करवाई जाती है, तो चालक एक दिशा में विस्थापित हो जाता है। तो क्या होगा, ये चालक जो है एक दिशा में विस्थापित होगा। जैसे कि मान लो ये इस दिशा में क्या हो रहा है, विस्थापित हो रहा है, तो आकर्षण लग रहा है कि प्रतिकर्षण लग रहा है, उसके अनुसार से यहाँ पर क्या होगा, विस्थापन होगा। पर इतना तो क्लियर हो रहा है कि यहाँ पर जो है एक दूसरे पर दोनों ही क्या कर रहे हैं, बल लगा रहे हैं। क्या आरोपित कर रहे हैं, चुंबक भी क्या करता है, विद्युत धारावाही चालक पर बल आरोपित करता है, और ये चालक तार भी क्या करता है, चुंबक पर बल आरोपित करता है। दोनों ही एक दूसरे पर क्या करते हैं, बल आरोपित करते हैं। तो अब यहां पर नई चीज आ गई है, बल। क्या आ गया है यहाँ पर, बल। तो इस बल का जो दिशा है उसको ज्ञात करने के लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं फ्लेमिंग के वाम हस्त का नियम। क्या इस्तेमाल करते हैं हम, फ्लेमिंग के वाम हस्त का नियम। तो बिल्कुल इसके पहले मैंने आप लोगों को दाहिने हाथ के अंगूठे का जो नियम आप लोगों को दिखाया था, उस वीडियो में ही मैंने आप लोगों को वाम हस्त के नियम का भी वीडियो दिखाया था। किसको किसको याद है? बिल्कुल आसान आप लोगों के लिए लग रहा होगा, बिल्कुल ठीक है। तो वाम हस्त के नियम के अनुसार हम लोगों ने क्या किया था, तीनों ही उंगलियों को इस तरह से 90 अंश के कोण पर हम लोगों ने फैलाया था, और जो हमारी मध्यमा थी वो क्या दिखा रही थी, हमारे ये विद्युत धारा की दिशा का प्रवाह की दिशा हम लोगों का दिखा रहा था, और ये बिल्कुल जो हमारी ये तर्जनी है ये क्या दिखा रही थी, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा दिखा रही थी। तो बचा कौन, अंगूठा।
बचा कौन? अंगूठा। तो यहाँ पर जो विस्थापन होगा वो किस दिशा में होगा? जिधर बल लगेगा उस दिशा में होगा। किधर होगा यहाँ पर विस्थापन? बल लगेगा उस दिशा में होगा। तो जैसे कि यहाँ पर क्या लग रहा है, जैसे कि यहाँ पर ये मध्यमा उंगली की दिशा में विद्युत धारा जा रही है, तो विद्युत धारा अगर इस दिशा में जा रही है तो मेरे दाहिने हाथ के अनुसार, दाहिने हाथ के अनुसार जो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा होगी वो बिल्कुल इस दिशा में होगी। चुंबकीय क्षेत्र की दिशा अगर ऊपर से देखूं तो, ठीक है, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा बिल्कुल इस दिशा में होगी, है ना। ये जा रहा है बल, तो ये, तो यहाँ पर जो बल है वो क्या लगेगा? अंगूठे की दिशा में लगेगा। तो इसको ही हम क्या करते हैं, वाम हस्त के नियम में लिखते हैं कि जब बाएं हाथ की तर्जनी, मध्यमा और अंगूठे को, तर्जनी, मध्यमा और अंगूठे को इस प्रकार फैलाया जाए कि ये क्या है, एक दूसरे के लंबवत है, तो यहाँ पर जो आपकी ये जो तर्जनी है वो क्या दिखाती है, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा दिखाती है, ठीक है। और जो मध्यमा है वो क्या दिखाती है, विद्युत धारा की दिशा आप लोगों की दिखाती है ये मध्यमा। और ये जो अंगूठा है ये क्या दिखाता है आप लोगों को, बल का दिशा दिखाता है। इसको हम क्या बोलते हैं, फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम या फिर वाम हस्त का नियम कहते हैं। दोनों का मतलब एक ही है बिल्कुल। ये जो है बल, और इसको जो है शॉर्टकट में ये जो बल है उसको एफ से प्रदर्शित करते हैं, चुंबकीय क्षेत्र को बी से और विद्युत धारा को आई से, तो इसको शॉर्टकट में एफ बी आई भी बोलते हैं। एफ बी आई नियम क्या बोलते हैं, एफ बी आई नियम के नाम से आप लोग याद रख सकते हो। दाहिने हाथ का नियम, अंगूठे का नियम तो बहुत ही आसान था, तो बिल्कुल इस तरीके से हम लाइक दिखाते हैं ना, थम्स अप दिखाते हैं, तो बिल्कुल लाइक कर दो। जो जो ये वीडियो देख रहे हो फटाफट से इस वीडियो को लाइक कर दो, लाइक कर दो और दाहिने हाथ के अंगूठे का नियम भी क्लियर कर लो बिल्कुल। और इस तरीके से आप लोग क्या कर सकते हो, तीनों ही उंगलियों को फैला करके आप लोग जो है वाम हस्त का नियम भी क्लियर कर सकते हो, ठीक है। और ये चीज भी मैंने आप लोगों को यहाँ पर जो है बहुत ही आसान तरीके से इस वीडियो में आप लोगों को दिखाया था। एक बार फिर से मैं आप लोगों को जो है दाहिने हाथ का नियम मेमोराइज करवा देती हूँ, एक बार फिर से आप लोगों के लिए प्ले कर देती हूँ। देख रहे हो ना, यहाँ पर जो है आवेश बह रहे हैं मध्यमा की तरफ, तो हमारी जो पहली वाली उंगली है तर्जनी जो है वो क्या है, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा बताती है, और ये जो हमारा अंगूठा है ऊपर की तरफ यहाँ पर, वो हमारी बल की दिशा को बताता है। आसान है कि नहीं? बिल्कुल सभी को समझ में आ गया, बिल्कुल मजा आया, एकदम क्लियर एंड कभी नहीं भूलोगे, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है जिंदगी में, हमेशा आपको ये नियम याद रखना है। और उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो देखने के बाद और मेरी ये क्लास अटेंड करने के बाद, इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग जो है ये दाहिने हाथ के अंगूठे का नियम और वाम हस्त का नियम जो है कभी भी नहीं भूलोगे, हमेशा याद रखोगे और याद रखना ही है आपको। और उम्मीद करती हूँ कि आप सभी को बहुत मजा आया होगा। जल्दी से कमेंट करके बताओ। बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक अब हमारा स्टार्ट हो रहा है, जो हम लोगों के ये जो हम लोगों ने अभी अभी नियम पढ़ा ना, लेफ्ट हैंड रूल, वाम हस्त का नियम, दाएं हाथ का नियम, किसका? फ्लेमिंग का। किसका? फ्लेमिंग का। इस पर निर्भर करता है हमारा ये विद्युत मोटर का कॉन्सेप्ट। बहुत ही इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट आप लोग पढ़ने वाले हो और इसमें आप लोगों को काफी ज्यादा मजा भी आने वाला है, ठीक है।
तो भाई देखो, ये कॉन्सेप्ट तो हम लोग अभी पढ़ेंगे और जो हम लोगों ने बाएं हाथ का नियम पढ़ा उसका भी इस्तेमाल करेंगे, दाएं हाथ के अंगूठे का नियम भी इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। अब विद्युत मोटर कहाँ कहाँ आप लोगों ने इस्तेमाल करते देखा है, ये बताओ जल्दी से। मैंने घर में देखा है, है ना, टॉय कार देखा है कभी? टॉय कार, उसके अंदर क्या होता है? मोटर, मोटर ही तो लगाते हैं। आप लोग छोटे छोटे प्रोजेक्ट्स कभी बचपन में सेवन्थ एट्थ क्लास में भी आप लोगों ने स्कूल में, अ, जो है आप लोगों ने विज्ञान समारोह वगैरह में आप लोगों ने देखा होगा, वहां पर भी बहुत प्रकार के प्रोजेक्ट्स में हम क्या करते हैं, विद्युत मोटर का इस्तेमाल करते हैं। हर साइज का विद्युत मोटर आता है, इतना छोटा सा भी आता है, इतना बड़ा सा भी आता है, इतना बड़ा सा भी आता है। तो बिल्कुल आप उसकी क्षमता के अनुसार जो है ये अलग अलग साइज का आप लोगों को मोटर अवेलेबल होता है और बहुत सारी चीजों में जो है इस्तेमाल किया जाता है। जैसे कि मान लो कि पंप है, मोटर पंप, तो वहां पर भी विद्युत मोटर का ही इस्तेमाल करते हैं। कई सारे इसके उपयोग है, बहुत सारे उपयोग है। इसके साइंस को आज हम लोग पढ़ने वाले हैं और इसके कॉन्सेप्ट को तो अभी हम लोग समझ चुके हैं जो बेसिक यहाँ पर इस्तेमाल होने वाला है। अब बारी आती है विद्युत मोटर की। तो ये जो विद्युत मोटर है वो क्या है, एक ऐसी युक्ति है जिसकी सहायता से हम क्या करते हैं, जो विद्युत ऊर्जा है उसको यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं। कैसे? जैसे कि मान लो कि आपको टॉय कार चलाना है, ठीक है, तो टॉय कार में क्या होता है, सेल लगा होता है या फिर वो चार्ज्ड होता है, ठीक है। तो सेल लगा है मान लो, तो सेल में क्या है, सेल में आपके पास विद्युत ऊर्जा जो है संरक्षित है और उस विद्युत ऊर्जा की सहायता से जब आप उस सेल को चालू करते हो, है ना, उस टॉय कार को अगर ऑन करते हो तो होता क्या है, वो टॉय कार चलने लगता है। जैसे कि मान लो कि रोबोट है, ठीक है, तो बिल्कुल उसके अंदर भी क्या होगा, बिल्कुल ऊर्जा संरक्षित होगी। उस विद्युत ऊर्जा को हम क्या करते हैं, जैसे कि रोबोट अगर चलता है तो वो रोबोट जो है क्या करता है, विद्युत ऊर्जा को रासा-, यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है, ठीक है। किसमें परिवर्तित करता है, विद्युत ऊर्जा को रा-, यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है। तो आप लोगों ने विद्युत ऊर्जा के बारे में भी पढ़ा होगा और नौवीं पढ़ के आए हो तो आप लोगों ने यांत्रिक ऊर्जा के बारे में भी पढ़ा ही होगा। कक्षा नौवीं में आप लोग फैमिलियर हो गए बिल्कुल ही, है कि नहीं। तो बिल्कुल यहाँ पर क्या होता है, आपकी जो, अ, यहाँ पर विद्युत ऊर्जा जो आप लोगों के पास होती है वो यांत्रिक ऊर्जा में जो है परिवर्तित होती है, कन्वर्ट होती है। तो बिल्कुल मैंने टॉय कार या फिर रोबोट का एग्जाम्पल आप लोगों को लेकर के बताया है। अब इसका सिद्धांत हम लोग देख लेते हैं। पिक्चर तो आप लोगों ने देख ही लिया होगा, इस तरह से ये दिखता है। अब इसके अंदर सारी संरचनाएं होती हैं, उसको हम लोग अंदर की बात को यहाँ पर सीखेंगे, ठीक है। क्या करेंगे, अंदर की बात हम लोग सीखेंगे। तो सबसे पहले आप लोगों को जब एग्जाम में आएगा तो विद्युत मोटर होता क्या है लिखना है, डायग्राम आप लोगों को बनाना है। उसके बाद नेक्स्ट आप लोगों को लिखना है कि विद्युत मोटर का सिद्धांत क्या होता है। और ये दोनों बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो आपका विद्युत मोटर और विद्युत जनित्र आगे हम पढ़ने वाले हैं। बिल्कुल इसको ना आप एकदम अच्छे से समझ लेना, बहुत ही अच्छे से समझ लेना, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। विद्युत मोटर चुंबकीय क्षेत्र में विद्युत धारा क्या है, विद्युत मोटर चुंबकीय क्षेत्र में विद्युत धार, धारा धारा धारावाही चालक लिखा हुआ है यहाँ पर, करेक्ट कर लेना इसको। विद्युत धारावाही चालक द्वारा आरोपित बल के सिद्धांत पर कार्य करता है। इस, इसका मतलब ये हुआ कि इसके पहले हम लोगों ने विद्युत धारावाही चालक तार के कारण जो बल का कॉन्सेप्ट पढ़ा ना, जिसमें हम लोगों ने जो है लेफ्ट हैंड रूल या फिर वाम हस्त के नियम के बारे में पढ़ा, तो इसी के सिद्धांत पर कार्य करता है। ये जो सिद्धांत हम लोगों ने पढ़ा अभी, इसी के सिद्धांत पर कार्य करता है। जो बल लग रहा है ना, हम लोगों ने क्या किया, चुंबक के बीच में हम लोगों ने धारावाही चालक को रख दिया, तो यहाँ पर क्या हुआ, यह मतलब कि वहां पर दोनों ही एक दूसरे पर क्या लगा रहे हैं, बल आरोपित कर रहे हैं, ठीक है। तो क्या होता है कि जब किसी आयताकार कुंडली को, आयताकार कुंडली मतलब कि धारावाही चालक तार की ही हमने क्या बनाई है, एक आयताकार कुंडली बनाई है जो कि बिल्कुल इस तरह की शेप की दिखाई देती है। ये क्या है, धारावाही चालक का। अभी वृत्ताकार पाश आप लोगों ने पढ़ा, फिर आप लोगों ने परिनालिका के बारे में पढ़ा, जहां पर बिल्कुल पास पास जो है क्या लपेटे हुए थे, तांबे के तार के फेरे लपेटे हुए थे, बेलनाकार आकृति बन रही थी। यहाँ पर आकृति कैसी बन रही है, आयताकार बन रही है। इसको हम क्या बोलते हैं, आयताकार कुंडली। कुंडली इसलिए बोलते हैं क्योंकि यहाँ पर भी एक फेरे नहीं होंगे, यहाँ पर भी कई फेरे होंगे, पर अभी हम लोगों को जब सिद्धांत को समझना है तो किसी एक फेरे के बारे में हम समझ के क्या करेंगे, सारे आगे के सिद्धांत को समझेंगे। तो अगर हम इस आयताकार मतलब कि यहाँ पर जो हमारा कुंडली है उसको क्या करते हैं हम लोग, यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र मान लो कि ये एन ध्रुव और ये एस ध्रुव, ये चुंबकीय क्षेत्र के बीच में हम क्या करते हैं, रखते हैं। तो चालक में विद्युत धारा जब प्रवाहित की जाती है, मतलब जब हम लोग इसमें क्या करेंगे, विद्युत धारा प्रवाहित करेंगे, तो धारा प्रवाहित होने के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र, ठीक है, यहाँ पर जो कॉइल में धारा प्रवाहित हो रही है तो धारा प्रवाहित होने के कारण क्या होगा, यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हुआ था। जैसे अभी अभी हम लोगों ने यहाँ पर पढ़ा ना, ये देखो यहाँ पर क्या बढ़ा, यहाँ पर क्या हो रहा है, चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो रहा है। इसके पहले भी हम लोगों ने पढ़ा था, यहाँ पर क्या हो रहा है, चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर सीधा तार था, इसके बाद वृत्ताकार पाश था, है कि नहीं। अभी हमारे पास क्या है, अभी हमारे पास आयताकार कुंडली है। कैसी कुंडली है, आयताकार। तो भाई वहां पर भी होगा, वहां पर भी होगा, यही कॉन्सेप्ट लगेंगे वहां पर भी, क्या लगेंगे, यही कॉन्सेप्ट लगेंगे वहां पर भी, ठीक है। तो यहाँ पर वापस आते हैं हम सिद्धांत में। तो क्या होगा कि दूसरे चुंबक के चुंबकीय क्षेत्र के कारण क्या महसूस होगा, एक बल आरोपित, दोनों एक दूसरे पर क्या करेंगे, एक बल लगाएंगे। विद्युत धारा वाली कुंडली जो है क्या करेंगे, उसके कारण जो है ये जो आयताकार हमारी कुंडली है, अब क्या होगा, इसके चुंबकीय क्षेत्र के कारण यहाँ पर बल लगेगा, पर इससे तो कोई मतलब नहीं होगा। मेन मतलब क्या होगा कि इस चुंबक के उपस्थिति के कारण, इस चुंबक के उपस्थिति के कारण इस धारावाही चालक पर क्या लगेगा, बल लगेगा। और ये बल जब लगेगा ना, उसकी वजह से क्या होगा, यहाँ पर ये जो कुंडली है ना, वो बिल्कुल जो है कुंडली जो है ये बिल्कुल ये ये मैं पूरा अपना हाथ को गोल गोल घुमा के नहीं दिखा सकती, ये कुंडली जो है बिल्कुल इस तरह से गोल गोल घूमने लगेगी। ये देखो आधी, मतलब कि ए, मैं इसको हाफ घुमा के दिखा रही हूँ। जैसे मान लो कि मेरा हाथ जो है हा, कुंडली है आयताकार, और ये बिल्कुल ऐसे घूमेगा, है ना, ये बिल्कुल इसी तरीके से क्या करेगा, रोटेट करने लगेगा, रोटेट करने लगेगा। बिल्कुल ये इसका सिद्धांत हो गया और बिल्कुल आप लोग नोट कर सकते हो इसका सिद्धांत। फिर मैं इसकी संरचना के बारे में और कार्यविधि के बारे में भी बताऊंगी, ठीक है। तो इसकी संरचना हम लोग देख लेते हैं। देखो हुआ क्या था, सबसे पहले हम लोगों ने क्या लिया था, एक आयताकार, एक क्या लिया था हम लोगों ने, आयताकार हम लोगों ने कुंडली ली थी, ठीक है। अब इस कुंडली में हम लोगों ने धारा प्रवाहित करवाई थी, तो धारा प्रवाहित करवाने के लिए हम लोगों ने यहाँ पर इसको क्या करा, इसको जो है विद्युत परिपथ से जोड़ा, ठीक है। जब हम लोगों ने इसको विद्युत परिपथ से जोड़ा तो यहाँ पर जो लगे हुए हैं, ठीक है, तो सबसे पहले तो हम यहाँ पर एक ब्रश लगाते हैं, ब्रुश इसको बोलते हैं, ठीक है, और यहाँ पे लगाते हैं विभक्त वलय। क्या लगाते हैं, विभक्त वलय, ठीक है। इसको कम्यूटेटर बोलते हैं अंग्रेजी में, पर कोई बात नहीं, अभी आप हिंदी में नाम याद रख सकते हैं, विभक्त वलय। और एक क्या लगाते हैं, ब्रश, ठीक है। और बीच में क्या लगी होती है, धुरी लगी होती है। और उसके बाद हम क्या करते हैं, यहाँ पर जैसे ही हम इसको कनेक्ट करते हैं इस धारावाही चालक तार से, तो यहाँ पर विद्युत धारा इस आयताकार कुंडली में प्रवाहित होने लगती है। और इसको जब हम लोग इसके दोनों तरफ क्या रख देते हैं, चुंबक रख देते हैं, तो होता क्या है, जैसे हम लोगों ने अभी अभी पढ़ा था, विद्युत धारावाही चालक पर जब किसी चुंबक को पास में रख देते हैं तो उसके कारण क्या लगता है, दोनों ही एक दूसरे पर बल का अनुभव करते हैं। तो यहाँ पर क्या होगा, इस चुंबक के कारण क्या लगेगा, इस आयताकार कुंडली पर बल लगेगा और इस बल के प्रभाव के कारण क्या होगा, यहाँ पर इस बल के प्रभाव के कारण ये जो है गोल गोल घूमने लगेगा। क्या लगेगा, यहाँ पे बल लग रहा है, बल के प्रभाव के कारण क्या होगा, कुंडली जो है वो बिल्कुल घूमने लगेगी, ठीक है। तो पहले तो इसकी संरचना को आप लोग समझ लो। संरचना में क्या लिखा हुआ है, एक विद्युत मोटर दो मुख्य युक्तियां होती है, एक आयताकार कुंडली होती है और क्या होता है, चुंबक के दो ध्रुव होते हैं, ठीक है। और ये जो आयताकार कुंडली है उसको हम ए बी सी डी लेते हैं, जैसे कि चित्र में यहाँ पर दर्शाया गया है, ए बी सी डी बिल्कुल नामांकित कर सकते हो आप लोग। अगर आप नोट नहीं कर पाओगे तो ध्यान से सुन लो, वीडियो खत्म होने के बाद, लेक्चर खत्म होने के बाद बिल्कुल आप पॉज करके जो है नोट कर सकते हैं, या तो आप फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो एंड आप बाद में नोट कर लेना, ठीक है। तो जैसे कि चित्र में दर्शाया गया है, विद्युत रोधी चालक तार की बनी होती है, ठीक है। आ, आ, इस कुंडली को हम चुंबकीय क्षेत्र के दो ध्रुवों के क्या लिखते हैं, दो ध्रुवों के बीच में रखते हैं। और यहाँ पर जो इसकी ए और बी और ए बी और सी डी जो चुंबक भुजाएं हैं वो क्या है, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा के क्या होती है, लंबवत होती है। इसका मतलब क्या हो रहा है कि यहाँ पर जो चुंबकीय क्षेत्र है वो बिल्कुल यहाँ पर जो है इस तरह से जो है जाएगा, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा के लंबवत होगा। कैसा होगा चुंबकीय क्षेत्र, मतलब यहाँ पर जो विद्युत धारा बह रही है और धारा ये धारा की दिशा और ये चुंबकीय क्षेत्र की दिशा दोनों ही क्या होंगे, एक दूसरे के लंबवत, क्योंकि हम लोगों ने वैसे भी अभी जो दाहिने हाथ बाएं हाथ का जो नियम पढ़ा था, इस बाएं हाथ के नियम में हमारा धारा जो है वो कहाँ से बह रहा था, मध्यमा से बह रहा था, और ये क्या थी, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा थी, ठीक है। तो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा थी। तो जैसे आप यहाँ पे सी और डी वाले कॉइल में देखोगे तो ये जो है मध्यमा विद्युत धारा की दिशा और ये चुंबकीय क्षेत्र की दिशा और ये बल की दिशा, बल बाहर की तरफ लग रहा है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगी, ये यहाँ पर जैसे चुंबकीय क्षेत्र की दिशा हो जाएगी। और उसके बाद बोल रहा है कि कुंडली के सिरों को विभक्त वलय के दो अर्ध भागों से जुड़े होते हैं, जैसे कि चित्र में दिखाया गया है, आप लोगों ने देखा है। और इन दो भागों को हम क्या करते हैं, यहाँ पर जो है पी और क्यू से दर्शाते हैं। किससे दर्शाते हैं, ये पी है और ये यहाँ पर क्या है, क्यू है। विभक्त वलय के अर्ध भागों की भीतरी सतह विद्युत रोधी होती है। कैसी होती है, ये जो भीतरी सतह होती है यहाँ पर, ये वाली जो सतह है ये कैसी होती है, विद्युत रोधी। ये कैसी होती है, विद्युत रोधी, ठीक है। आ, तथा धुरी से जुड़ी होती है। P तथा Q जो कि विभक्त वलय के दो भाग है, क्रमशः दो स्थिर चालक ब्रश X और Y से को क्या करते हैं, स्पर्श करते हैं। मतलब कि यहाँ पर जो विभक्त भाग है ना, यहाँ पर P और Q के, ये किसको स्पर्श करते हैं बोल रहा है यहाँ पर, इस ब्रश को जो है स्पर्श करते हैं। तो बिल्कुल इसकी संरचना आप लोगों को क्लियर हो गई होगी। और बिल्कुल मैं साइड हो रही हूँ, आप लोग चाहो तो फटाफट स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ले लिया, वेरी गुड, ठीक है। अब यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो कि यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर चुंबक रखा हुआ है, चुंबक के बीच में हम लोगों ने कुंडली रखा हुआ है। तो जैसे ही यहाँ पर विद्युत धारा प्रवाहित होना शुरू करती है तो आप लोग यहाँ पर डायग्राम में देख पा रहे हो कि यहाँ पर जो बीच की आयताकार कॉइल है वो क्या करेगी, यहाँ पर घूम, यहाँ पर विद्युत धारा प्रवाहित होगी। और सबसे पहले जब यहाँ पर विद्युत धारा प्रवाहित होगी तो धारा प्रवाहित होने के कारण चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा और इस चुंबक के कारण भी क्या होगा, चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा, जिसके कारण चुंबकीय बल लगना शुरू होगा। तो चुंबकीय बल जो लगेगा वो बिल्कुल हम लोग क्या करेंगे, अपने यहाँ पर बाएं हाथ के नियम से इन चुंबकीय बलों को हम लोग निकालेंगे। तो जब हम लोग बाएं हाथ के नियम से चुंबकीय बल को निकालेंगे यहाँ पर, ठीक है, तो होगा क्या, यहाँ पर चुंबकीय बल को निकालेंगे तो यहाँ पर लेफ्ट साइड में ये जो है ऊपर की तरफ घूमेगा और ये राइट साइड वाला जो कॉइल है ये सी और डी वाला कॉइल और ये ए और बी वाला कॉइल, तो ये इधर जाएगा और सी और डी वाला कॉइल इधर जाएगा। आप लोग इस डायग्राम में देख पा रहे हो तो बिल्कुल आपका जो यहाँ पर ये जो आयताकार कुंडली है वो घूमने लगेगी, ठीक है। तो जब ये घूमती है ना तो यहाँ पर क्या लगता है, बल आघूर्ण है ये। इसके बारे में आप लोगों को डिटेल में नहीं पढ़ना है क्योंकि ये आप लोग आगे की कक्षाओं में पढ़ोगे, ठीक है। तो अभी इतने डिटेल में नहीं जाना है, बस इतना समझना है कि यहाँ पर बल आघूर्ण लगता है जिसकी वजह से यहाँ पर जो है कुंडली गोल गोल घूमने लगती है। और घूमती हुई पहले तो यहाँ पर इस तरह से दोनों के बीच इस तरह से रखी हुई थी, ठीक है, दोनों के बीच इस तरह से रखी हुई थी, ये देख पा रहे हो इस तरह से। फिर घूमते हुए क्या हो जाती है, इस तरह से आ जाती है, यहाँ पर देख रहे हो इस तरह से आ गई। तो यहाँ पर क्या हुई, यहाँ पर जो है दिशा बदल गई, यहाँ पर जो है क्या हो गई, दिशा बदल गई। तो यहाँ पर जो है बल आघूर्ण का जो मान होता है वो शून्य होता है, बिल्कुल शून्य होता है यहाँ पर, ठीक है। वापस से क्या होता है, ये नीचे की तरफ आता है तो यहाँ पर जो है नीचे की तरफ घूमने लग जाता है। तो इस तरह से ये क्या होता है, घूमने लग जाना हो, घूमने लग जाता है। और इस कार्य प्रणाली को आप लोग यहाँ पर समझ सकते हो कि जैसे ही हम सबसे पहले क्या करते हैं, स्रोत से विद्युत धारा प्रवाहित करना शुरू करते हैं आयताकार कुंडली पर, तो होता क्या है कि X से बिंदु X से A B C D में क्या होता है, विद्युत धारा प्रवाहित होना शुरू होता है और Y से क्या होता है, परिपथ पूरा होता है तो विद्युत धारा जो है यहाँ पर बाहर निकलने लगती है। जैसे यहाँ से शुरू हुई बहना, ये X है और यहाँ पर बाहर निकली तो ये क्या है आप लोगों का Y, ठीक है। इसके बाद क्या होता है, धारा प्रवाहित हुई तो A से ए बी में, A से B की ओर भुजा में क्या है, सी डी में C से D की ओर क्या प्रवाहित हो रही है, धारा प्रवाहित हो रही है कुंडली की भुजा ए बी और सी डी में। तो बिल्कुल ये तो मैंने आप लोगों को डायग्राम में दिखा ही दिया है, चाहो तो फटाफट से आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। फ्लेमिंग के वाम हस्त का नियम लगाते हैं, वाम हस्त के नियम से धारा और चुंबकीय क्षेत्र की दिशा के कारण किस तरह से बल जो है परस्पर लंबवत लगता है उसकी दिशा को हम लोग ज्ञात कर लेते हैं और इसकी दिशा को जैसे ही हम लोग ज्ञात कर लेते हैं, ठीक है, तो आधे घूर्णन, तो यहाँ पर क्या होता है, पता चलता है कि वो बल के वजह से उस दिशा में जो है उस आयताकार कुंडली का घूर्णन होता है और जैसे ही वो मान लो कि इस तरह से जब वो पहुंचता है, ठीक है, तो वहां पर जो बल आघूर्ण का मान है वो शून्य हो जाता है। इसी वजह से वापस से वो क्या करता है, सी से सी से डी की तरफ जब हम बात करते हैं तो सी से डी की तरफ हमारा जो कॉइल है नीचे की ओर आता है, ए से बी के में ऊपर की तरफ जाता है, नीचे की तरफ आता है, फिर वो वापस से एक चक्कर पूरा करता है और यह क्रम जो है बार बार परस्पर कंटिन्यू लगातार चलते रहता है और वामावर्त दिशा में क्या होता है, घूर्णन शुरू हो जाता है आयताकार कुंडली का, ठीक है। परिपथ में विद्युत धारा को उत्क्रमित करने के लिए लगाई गई युक्ति विभक्त वलय को दिक परिवर्तक कहते हैं। दिक परिवर्तक मतलब कि क्या होता है कि वहां से जो है आ, मतलब कि वहां से जो है क्या होता है, दिक परिवर्तक दिशा का परिवर्तन होता है। इसको मैं वीडियो के माध्यम से और अच्छे से इसकी कार्यप्रणाली को आपको समझाऊंगी, तो जैसे ही आप इमेजिन करके देखोगे ना तो ये लिखा हुआ आपको और क्लियर हो जाएगा। घूमने की दिशा को एक ही ओर बनाए रखता है। क्या होता है कि मतलब ये जो विभक्त वलय का काम क्या है, देखो ये आप लोगों को पूछ सकता है, ये पॉइंट आप लोगों का इंपॉर्टेंट है कि विभक्त वलय का काम क्या है। तो वहां पे जो हम विभक्त वलय का इस्तेमाल करते हैं उसको दिशा परिवर्तन करने के लिए करते हैं, क्योंकि जब वहां पर बल आघूर्ण लगता है तो वो शून्य हो जाता है, फिर वापस से वो वापस आ जाता, परंतु वो वापस से वापस ना आए इसके लिए वहां पर दिक परिवर्तक लगा होता है, वो दिशा को बदल देता है, ठीक है, दिशा को वहां पर बदल देता है।
विद्युत धारा की दिशा किसकी दिशा को, परिपथ में विद्युत धारा की दिशा को बदल देता है, जिसकी वजह से कुंडली जो है वो क्या करती है, एक ही दिशा में जो है घूम पाती है और उसकी दिशा को जो है नियत बनाए रखने के लिए जो है काम आता है। बिल्कुल इसको मैं जो है आपको एक वीडियो के माध्यम से थोड़ा आसान कर देती हूँ, देख करके आप लोगों को काफी ज्यादा मजा आएगा। और बिल्कुल आप लोग देख पा रहे हो कि ये जो है, ये जो लगा हुआ है ये दिक् परिवर्तक विभक्त वलय है, जिसको अंग्रेजी में हम कम्यूटेटर बोलते हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये कुंडली से लगा हुआ है बिल्कुल। और यहाँ पर इसको हम क्या बोलते हैं, आयताकार कुंडली बोलते हैं, जो यहाँ पर आ, किसके बीच रखा हुआ है, दो दो चुंबक के बीच में रखा हुआ है, एक उत्तरी ध्रुव और एक दक्षिणी ध्रुव। अब इसको हम चालू करते हैं ना वीडियो को, तो देखना यहाँ पे जो है क्या होगा। सबसे पहले तो इसका पूरा जो है आप लोगों को बताएगा, इसमें विद्युत धारा प्रवाहित होना शुरू करेगी। दो चुंबक है यहाँ पर, ठीक है, उसके बीच आयताकार कुंडली हम लोगों ने रख दिया, इसको परिपथ से जोड़ दिया, ये विभक्त वलय है। और यहाँ पर हम लोगों ने जैसे ही यहाँ पर परिपथ में विद्युत धारा प्रवाहित करना शुरू किया तो आप लोग देख पा रहे हो कि ये जो है विद्युत धारा इस तरह से प्रवाहित हो रही है, विद्युत धारा इस तरह से प्रवाहित हो रही है। और बिल्कुल इसको ध्यान रखना, जैसे ही ये विद्युत धारा यहाँ पर प्रवाहित होगी तो होगा क्या, यहाँ पर लाइंस खींचना शुरू हो रहा है, विद्युत धारा की दिशा है, इस लाइन से हम चुंबकीय क्षेत्र की दिशा भी ज्ञात कर लेंगे, ठीक है। चुंबकीय क्षेत्र की दिशा जैसे ही हमको ज्ञात होगी वैसे ही हमको किसकी दिशा पता चल जाएगी, बल आघूर्ण की दिशा भी हमें पता चल जाएगी। देखते जाओ वीडियो में, इंटरेस्टिंग है, बहुत मजा आएगा आपको, ठीक है, बिल्कुल देखते जाओ। अब क्या हो रहा है आगे, विद्युत धारा बह रही है, बिल्कुल विद्युत धारा बह रही है। अब ये क्या बनने लग गई, चुंबकीय बल रेखाएं बनने लग गई। अब चुंबकीय बल रेखाएं बनी तो चुंबकीय बल का प्रभाव हुआ, इन चुंबक के कारण जो चुंबकीय बल लगा उसकी वजह से ये कॉइल देखो इस तरह से गोल गोल घूमने लगी। क्या लगी, ये गोल कॉइल जो है बिल्कुल गोल गोल घूमने लगी। और ये इसकी दिशा किस दिशा में घूमेगी, बल किस दिशा में लगेगा, उसके लिए हम क्या कर रहे हैं, वाम हस्त का नियम यहाँ पर लगा रहे हैं। तो यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड का मतलब चुंबकीय क्षेत्र है, जो हमारी पहली उंगली और मध्यमा जो है विद्युत धारा, और ये जो अंगूठा है वो बल की दिशा को बताता है। अब यहाँ पर बिल्कुल इस वाम हस्त के नियम का उपयोग कैसे होगा, तो आप लोग देख पा रहे हो कि यहाँ पर क्या हो रहा है, ये देखो इस तरह से, इस तरह से यहाँ पर जो है ये आपका क्या है, विद्युत धारा की दिशा है, ठीक है, किसकी दिशा है, विद्युत धारा की दिशा है। अब लगा ना सही, हाँ ये विद्युत धारा की दिशा है और ये हमारा जो पहला उंगली है, ठीक है, वो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा है। तो बल किस दिशा में लगेगा, ये अंगूठे की दिशा में बल लगेगा, ठीक है। ये देखो सही से लगा, हाँ ये इस हैंड इस साइड के लिए होगा, पर जब मैं इस साइड के लिए देखूंगी तो यहाँ पर देख सकते हो आप लोग कि ये बिल्कुल इस तरह से अगर मैं रख के दिखाऊं, ठीक है, इस तरह से रख के दिखाऊं तो बिल्कुल धारा और चुंबकीय क्षेत्र और बल, और जिसकी वजह से ये क्या होता है, बार बार घूमता है, ये क्या होता है, बार बार घूमता है। अब देखो यहाँ पर जब पहुंचता है, ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो जाता है, बिल्कुल जो है यहाँ पर पहुँचने पर जो हमारा विद्युत धारा और चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ना एक जैसी हो जाती, मतलब यहाँ पर हमारा विद्युत धारा और चुंबकीय क्षेत्र की दिशा जो है यहाँ पे क्या हो जा जाती है, यहाँ पर एक जैसी हो जाती है। विद्युत धारा और चुंबकीय क्षेत्र की दिशा एक जैसी होने के कारण उनके बीच का जो कोण, मतलब एक जैसी नहीं हो जाती, सॉरी, एक दूसरे के एकदम जो है यहाँ पर क्या हो जाती है, ये जो है 90 डिग्री में हो रही है, जिसकी वजह से वहाँ पर क्या हो रहा है, बल का मान शून्य हो जा रहा है, ठीक है। देखो बहुत ज्यादा डिटेल में आपको नहीं जाना है, आपको कक्षा दसवीं के हिसाब से जितना पढ़ना है उतना ही पढ़ना है, बट ये इमेजिनेशन बहुत जरूरी है, ये वीडियो आपको मदद कर रहा है इमेजिनेशन करने के लिए, ठीक है। तो वहां से जो है क्या होता है, वहां से जो है वो होके विपरीत आ जाएगी, क्या होगी, विपरीत आ जाएगी। अगर ये वलय नहीं लगा होगा, विभक्त वलय नहीं लगा होगा, तो ये विभक्त वलय मदद करता है, क्या करता है, ये धारा की दिशा को उल्टी कर देता है। तो जैसे ही धारा की दिशा उल्टी कर देता है तो वापस से वो क्या करती है, अपनी जो मतलब कि इस तरह से गति है, इस गति में घूर्णन गति में गोल गोल घूमने में क्या होती है वो आ, मतलब सहायता करती है विभक्त वलय, ठीक है। तो I hope कि आप लोगों को ये जो विद्युत मोटर का कॉन्सेप्ट है ये पूरा पूरा आप लोगों को समझ में आ गया होगा, और बिल्कुल आगे भी आ, इस टॉपिक को आप हो सकता है कि अगर इंजीनियरिंग में जाओ तो बिल्कुल आपको ये चीज पढ़ने के लिए मिलेगी, बट अच्छा है अगर बचपन में ही आप सीख जाओगे तो कभी आपको अगर मान लो कि कोई आ, कोई मान लो कि आपको प्रोजेक्ट बनाना होगा तो आसान होगा। वैसे आप लोगों को उसका उपयोग ही करना होता है, उपयोगिता आप लोगों को समझनी है कि कहाँ पे उपयोग किया जाता है करके, पर है तो इंटरेस्टिंग, बहुत ही इंटरेस्टिंग है और आता भी है बिल्कुल। आप लोगों को पांच नंबर का सवाल आ सकता है विद्युत मोटर से रिलेटेड। तो आ, मजा आया कि नहीं? सबको समझ में आ गया होगा, कम से कम आ, आप लोगों को पूरी कार्य प्रणाली तो समझ में आ ही गई होगी, और जो भी लिखा हुआ है वो आप स्क्रीनशॉट ले लेना अगर नहीं ले पाए हो, ठीक है, तो क्लास के बाद ले लेना, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, क्लास के बाद भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। अब हम यहाँ पर देखते हैं विद्युत चुंबकीय प्रेरण के बारे में, ठीक है। तो विद्युत चुंबकीय प्रेरण यहाँ पर कैसे उत्पन्न होता है इसके बारे में हम देखेंगे। तो यहाँ पर विद्युत चुंबकीय प्रेरण के लिए जैसे कि क्या करते हैं हम यहाँ पर, यहाँ पर विद्युत चुंबकीय प्रेरण के लिए हम यहाँ पर जो है एक बिल्कुल जैसे कि हम लोगों ने परिनालिका में क्या किया था, एक विद्युत रोधी बेलनाकार आकृति के ऊपर एक तार लपेटी थी हम लोगों ने, क्या किया था, एक तार लपेटा था, ठीक है, पर उसमें हम लोगों ने विद्युत धारा का प्रवाह करवाया था। यहाँ पर हम कोई भी विद्युत धारा प्रवाहित नहीं करेंगे। यहाँ पर क्या करेंगे, हम एक छड़ चुंबक को इसके पास लेकर के आएंगे, ठीक है। जब छड़ चुंबक को हम इसके पास लेकर के आएंगे ना, तो उसको बार बार लेकर के आएंगे, फिर हटा लेंगे, लेकर के आएंगे, फिर हटा लेंगे, लेकर के आएंगे, फिर हटा लेंगे। पर फाइनली हम जब इसके पास लेकर के आते हैं तो हम लोग यहाँ पर एक मतलब कि एक मीटर लगाए हुए हैं जिसमें हम लोगों को धारा का मतलब मान जो है यहाँ पर प्राप्त होता है, ठीक है। तो होगा क्या, इस चुंबक के कारण, इस चुंबक के कारण, कारण क्या होगा, चुंबकीय प्रभाव उत्पन्न होगा, चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा, ठीक है। और ये चुंबकीय क्षेत्र जब उत्पन्न होगा ठीक है, तो इस चुंबकीय क्षेत्र के कारण यहाँ पर जो है आ, मतलब ये जो हम लोगों ने लपेटा हुआ है, यहाँ पर तांबे का तार जो लपेटा हुआ है, इस तार में हम लोगों को विद्युत धारा प्राप्त होगी। ठीक है, तो ये विद्युत धारा कैसे प्राप्त हो रही है? चुंबक के कारण प्रेरणा से हो रही है। ये विद्युत चुंबकीय प्रेरण आप लोगों का कहलाता है कि जब हम लोग यहाँ पर चुंबक को पास में लेकर के आते हैं तो इस चुंबक को पास में लाने के कारण अस्थायी रूप से यहाँ पर क्या उत्पन्न होगा? अस्थायी रूप से यहाँ पर जो है विद्युत धारा उत्पन्न होगी। और जैसे ही हम इस चुंबक को हटा लेंगे, ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगा? जैसे ही हम इस चुंबक को हटा लेंगे तो यहाँ पर विद्युत धारा का प्रवाह होना जो है बंद हो जाएगा। ठीक है, तो ये क्या बन जाएगा? अस्थायी चुंबक बन जाएगा। क्या बन जाएगा? अस्थायी चुंबक बन जाएगा। और ये अस्थायी चुंबक कैसे बना? देखो, परिनालिका जो हम लोग पढ़ रहे थे ना, वो भी हमारा अस्थायी चुंबक था। जब हम क्या कर रहे थे, सीधा धारावाही चालक तार पर हम जो है विद्युत धारा प्रवाहित कर रहे थे, ठीक है, और उसके पास में हम जब मैग्नेट को लेकर के आए थे, दोनों के कारण एक दूसरे पर बल लग रहा था, वो भी हमारा जो है अस्थायी चुंबक ही था। पर यहाँ पर जो है बिल्कुल जो हम लोगों का जो है अस्थायी चुंबक जिसको आ, मतलब बनाने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, इस तरह से इसको प्रयोग में लेकर के आ सकते हैं। और ये कॉन्सेप्ट आप लोगों का क्या कहलाता है, बिल्कुल विद्युत चुंबकीय प्रेरण कहलाता है। और ये जो विद्युत चुंबकीय प्रेरण उत्पन्न जो हुआ, ये जो है आपके फैराडे के प्रयोग से उत्पन्न हुआ। आ, मतलब विद्युत जो फैराडे हैं, माइकल फैराडे, ये साइंटिस्ट का नाम है, इन्होंने एक प्रयोग करके देखा। ठीक है, इन्होंने क्या प्रयोग करके देखा कि बिल्कुल इस तरह से इन्होंने क्या करी, एक तार की कुंडली बनाई। यहाँ पर आप लोगों ने देख देख पा रहे हो ना, इस तरीके से तार की लपेटी हुई कुंडली यहाँ पर बनाई। और तार की लपेटी हुई जब कुंडली इन्होंने बनाई, बनाने के बाद यहाँ पर इन्होंने एक छड़ चुंबक को लेकर के आया। इस बार हम इसको डिटेल में समझेंगे। छड़ चुंबक का उत्तरी ध्रुव यहाँ पर हम लेकर के आ रहे हैं कुंडली के पास। तो जब हम पास लेकर के आ रहे हैं इसको, और जब ये चुंबक को पास लेकर के आ रहे हैं, तो ये छड़ चुंबक हमारा क्या है, उत्तरी ध्रुव है। क्या है? उत्तरी ध्रुव है। ठीक है, देखो अभी तक हम धारावाही चालक पढ़ रहे थे, धारावाही धारावाही चालक, पर अभी धारा प्रवाहित नहीं हो रही है, बिना धारा की कुंडली है। ठीक है, क्या है? बिना धारा की कुंडली है। तो जब हम कुंडली में धारा प्रवाहित नहीं करते हैं, फिर भी यहाँ पर हम कुंडली को रख देते हैं और उसके पास किसी चुंबक को लेकर के आते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर क्या प्रवाहित होने लगती है, जब हम इस चुंबक को लेकर के आते हैं तो हम लोगों को यहाँ पर विद्युत धारा प्रवाहित होने लगती है। और ये धारा प्रवाहित हो रही है करके हम लोगों को कैसे पता चलेगा, तो हम लोगों को इस धारा मापी के माध्यम से पता चलेगा, क्योंकि हम लोगों को यहाँ पर धारा मापी में क्या मिलेगा, विक्षेप उत्पन्न होगा। क्या उत्पन्न होगा? विक्षेप उत्पन्न होगा। उसी तरीके से जब हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, जब हम लोग इसको जो है दूर लेकर के जाएंगे, ठीक है, जब इसमें हम लोग इसको दूर लेकर के जाएंगे तो वापस में विपरीत दिशा में विक्षेप उत्पन्न होगा। देख पा रहे हो आप यहाँ पर दिशा, धारा मापी की दिशा, विपरीत दिशा में क्या होगा, यहाँ पर विक्षेप उत्पन्न होगा। ठीक है, तो यहाँ पर हम लोगों को इस फैराडे के प्रयोग से क्या समझ में आ रहा है, इस फैराडे के प्रयोग से हम लोगों को यह समझ में आ रहा है कि यहाँ पर विद्युत चुंबकीय प्रेरण हो रहा है। मतलब चुंबक को पास में लाने के कारण यहाँ पर इस कुंडली में विद्युत धारा उत्पन्न हो रही है। क्या उत्पन्न हो रही है? इस कुंडली में विद्युत धारा उत्पन्न हो रही है, जिसको हम बोलते हैं विद्युत चुंबकीय प्रेरण। मतलब चुंबक के कारण यहाँ पर कुंडली में विद्युत धारा उत्पन्न हुई। ये फैराडे का प्रयोग है, जिससे हम लोगों को इसके बारे में पता चला था, ठीक है। तो बिल्कुल ये फैराडे के प्रयोग के लिए यहाँ पर हम लोगों ने दो कुंडली ली हुई है और यहाँ पर दोनों कुंडलियों में को हम लोगों ने बिल्कुल इस तरह से जो है विद्युत रोधी के ऊपर लपेटा हुआ है, जैसे कि हम लोगों ने परिनालिका में लपेटा था। पर यहाँ पर जो हमारी पहली कुंडली है, इस पहली कुंडली को हम लोग विद्युत परिपथ से जोड़ रहे हैं और यहाँ पर क्या कर रहे हैं, धारा प्रवाहित कर रहे हैं। मतलब ये वाला हिस्सा हमारा परिनालिका है, मान लो क्या होगा, ये वाला हिस्सा हमारा परिनालिका है और ये वाला हिस्सा अभी जो हम लोगों ने फैराडे के प्रयोग में पढ़ा कि यहाँ पर क्या क्या है, यहाँ पर केवल और केवल कुंडली लपेटी हुई है, ठीक है। तो हम इसके पहले इसके पहले हम क्या कर रहे थे, इस पर हम लोग क्या कर रहे थे, इस कुंडली के पास हम चुंबक को लेकर के आ रहे थे, ठीक है। इस कुंडली के पास हम चुंबक को लेकर के आ रहे थे। अब जो ये दूसरा प्रयोग है, इस प्रयोग में हम क्या कर रहे हैं, इस कुंडली के पास हम ये वाला ये, ये इसको लेकर के आ रहे हैं। तो ये आपका कुछ और नहीं है बल्कि परिनालिका का ही आकृति यहाँ पर बना हुआ है। बिल्कुल एग्जैक्टली परिनालिका का ही आकृति बना हुआ है। ये अस्थायी रूप से चुंबक का ही काम करता है। तो जैसे कि हम छड़ चुंबक को लेकर के आए थे, जैसे कि हम क्या करके आ रहे थे, छड़ चुंबक को लेकर के आ रहे थे, वैसे ही यहाँ पर जो परिनालिका है वो किसकी तरह व्यवहार करेगी, छड़ चुंबक की तरह ही व्यवहार करेगी। कैसे व्यवहार करेगी, छड़ चुंबक की तरह ही व्यवहार करेगी। तो इस कुंडली एक के कारण जब ये परिनालिका छड़ चुंबक की तरह व्यवहार करने लगेगी तो इस कुंडली एक के कारण यहाँ पर इस कुंडली में क्या उत्पन्न होगा, विद्युत धारा उत्पन्न होगी। और ये विद्युत धारा उत्पन्न हो रही है चुंबकीय प्रेरण के कारण। किसके कारण, चुंबकीय प्रेरण के कारण। और ये हमको कैसे पता चलेगा, यहाँ पर हम लोगों ने जो धारा मापी लगाया हुआ है, इस धारा मापी में जब हम लोगों को विक्षेप देखने के लिए मिलेगा, क्या, जब हम लोगों को विक्षेप देखने के लिए मिलेगा तब हम लोगों को ये पता चलेगा कि बिल्कुल हाँ, यहाँ पर इस तरह से जब हम लोगों ने एक यहाँ पर जो लपेटे हुए तार को जब परिनालिका के शेप में हम लोगों ने लपेटा, उसमें विद्युत धारा प्रवाहित कराई, तो वह एक छड़ चुंबक की तरह व्यवहार किया। तो जैसे कि पहले यहाँ पर छड़ चुंबक को लाने से इस कुंडली में जो प्रतिक्रिया देखी जा रही थी, धारा उत्पन्न हो रही थी और इस धारा मापी में विक्षेप उत्पन्न हो रहा था, ठीक उसी प्रकार से यहाँ पर एक कुंडली के कारण दूसरी कुंडली में भी यहाँ पर विद्युत प्रभाव उत्पन्न होगा, विद्युत धारा प्रवाहित होगी, जिसकी वजह से हम लोगों को इस धारा मापी में विद्युत धारा का विक्षेप जो है वो जो है हम लोगों को महसूस होगा और मिलेगा, बिल्कुल, है ना, ठीक है। तो इस फैराडे के प्रयोग को अगर आपको लिखना है तो कैसे लिखोगे, जब आपेक्षिक गति होती है, तो कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल, कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है। क्या उत्पन्न होता है? प्रेरित विद्युत वाहक बल। मतलब कि जो पहले विद्युत धारा आ रही है, ये विद्युत धारा किसके कारण उत्पन्न होता है? क्योंकि ज़ाहिर सी बात है, हम लोगों ने इसके पहले जो है विद्युत बल के बारे में पढ़ा था। कहाँ पर पढ़ा था? बिल्कुल इसके पहले हम लोगों ने कहाँ पर पढ़ा था? यहाँ पर हम लोगों ने विद्युत बल के कारण बारे में पढ़ा था। तो ये विद्युत बल प्रेरित विद्युत वाहक बल कहला रहा है। क्या कहला रहा है? हमारा प्रेरित विद्युत वाहक बल। क्यों प्रेरित विद्युत वाहक बल कहला रहा है? क्यों? क्योंकि यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो कि इस कुंडली, ये कुंडली जो छड़ चुंबक की तरह व्यवहार कर रही है, इसके कारण यहाँ पर प्रभाव उत्पन्न हो रहा है। ये क्या उत्पन्न कर रहा है? इस पर विद्युत वाहक बल उत्पन्न कर रहा है। तो इसकी वजह से क्या होता है? प्रेरित विद्युत वाहक बल के कारण कुंडली में क्या उत्पन्न होती है? विद्युत वाहक बल को हम ई से प्रदर्शित करते हैं और इस विद्युत वाहक बल के कारण प्रेरित धारा उत्पन्न होती है। ये क्या है? प्रेरित धारा है। और इस घटना को हम लोग क्या कहते हैं? विद्युत चुंबकीय प्रेरण। इस घटना को हम क्या कहते हैं? विद्युत चुंबकीय प्रेरण। वह प्रक्रम जिसके द्वारा किसी चालक के परिवर्ती चुंबकीय क्षेत्र के कारण अन्य चालक में विद्युत धारा प्रेरित होती है तो विद्युत चुंबकीय प्रेरण कहलाता है। बिल्कुल दूसरे शब्दों में बताया गया है कि क्या हो रहा है, वह प्रक्रम, प्रक्रम का मतलब वह घटना जिसके कारण किसी चालक में, किसी चालक के परिवर्ती चुंबकीय क्षेत्र के कारण, मतलब कि यहाँ पर क्या है, ये चालक ही है, इसका जो है चुंबकीय क्षेत्र परिवर्ती है, मतलब अगर आप धारा बढ़ाओगे तो यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र क्या होगा, धारा बढ़ाने से चुंबकीय क्षेत्र भी यहाँ पर क्या होगा, बढ़ जाएगा, चुंबकीय क्षेत्र भी बढ़ जाएगा। धारा कम करोगे तो चुंबकीय क्षेत्र कम हो जाएगा, और अगर फेरों की संख्या कम करोगे तो भी चुंबकीय क्षेत्र कम हो जाएगा, फेरों की संख्या बढ़ाओगे तो भी क्या हो जाएगा, चुंबकीय क्षेत्र बढ़ जाएगा। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, परिवर्ती चुंबकीय क्षेत्र के कारण विद्युत धारा जो है प्रेरित हो रही है। किस पर, दूसरी कुंडली में क्या हो रही है, विद्युत धारा प्रेरित हो रही है। तो यही क्या कहलाता है आपका, विद्युत चुंबकीय प्रेरण कहलाता है। और बिल्कुल विद्युत चुंबकीय प्रेरण आप लोगों का तीन नंबर का सवाल आ सकता है। और यहाँ पर जो विद्युत चुंबकीय प्रेरण हो रहा है जिसकी वजह से आप लोगों की विद्युत धारा उत्पन्न हो रही है, इस चालक में प्रेरित विद्युत धारा को हम लोगों को अगर ज्ञात करना है, इसकी दिशा अगर हम लोगों को ज्ञात करनी है, तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, फ्लेमिंग के दाहिने हाथ का नियम। तो जैसे बाएँ हाथ का नियम था बिल्कुल वैसे ही यहाँ पर दाहिने हाथ का नियम है, ठीक है। बाएँ हाथ के नियम में आप लोगों को, बाएँ हाथ के नियम में चुंबकीय क्षेत्र और आप लोगों को धारा की दिशा पता थी, और ज्ञात क्या करते थे आप लोग, बल की दिशा ज्ञात करते थे, ठीक है। किसकी दिशा का ज्ञात करते थे, बल की दिशा। यहाँ पर क्या है, यहाँ पर आपको चालक की गति पता है, मतलब कि आपको बल पता है, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा पता है, किसकी दिशा पता है, चुंबकीय क्षेत्र की, और निकालना क्या है आपको यहाँ पर, निकालना है आपको विद्युत धारा की दिशा जो चालक में प्रेरित हो रही है विद्युत चुंबकीय प्रेरण के कारण। तो इस कॉन्सेप्ट पर आपका विद्युत जनित्र कार्य करता है। क्या कार्य करता है इस कॉन्सेप्ट पर आप लोगों का विद्युत जनित्र कार्य करता है। अगर इस नियम को आप लोगों को लिखना है तो कैसे लिख सकते हो, इस नियम के अनुसार अपने दाहिने हाथ को पूरी तरह से इस तरह से फैलाते हैं, बिल्कुल जैसे बाएं हाथ का नियम था वैसे ही दाएं हाथ का नियम, बिल्कुल इस तरीके से एक दूसरे के लंबवत फैलाते हैं। लंबवत फैलाने के बाद जो हमारी, देखो पहले भी हमारी जो ये वाली उंगली थी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा बता रही थी तर्जनी, यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा तर्जनी ही बताती है, ठीक है, सेम वही है। और ये जो अंगूठा है वहां पर हम बल ज्ञात कर रहे थे तो अंगूठे की बात आखिरी में हो रही थी, पर यहाँ पर हमको प्रेरित विद्युत धारा ज्ञात करनी है। तो यहाँ पर ये जो मध्यमा है इसकी बात बाद में होगी, पहले होगी अंगूठे की बात कि ये अंगूठा जो है चालक की गति को दिखाता है। क्या दिखाता है, ये अंगूठा जो है धारावाही चालक की गति को दिखाता है, और जो पहली उंगली है चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को दिखाता है। और इसके इसके कारण क्या होता है, ये जो प्रेरित विद्युत धारा, ठीक है, मतलब कि प्रेरित विद्युत धारा की दिशा कौन बताएगा यहाँ पर, प्रेरित विद्युत धारा की दिशा जो है हमारी जो मध्यमा उंगली है, ठीक है। तो कैसे लिखा हुआ है यहाँ पर कि यदि उंगलियां बाह्य चुंबकीय क्षेत्र की दिशा बताती है, अंगूठा धारावाही चालक में बह प्रवाहित होने वाली धारा, मतलब कि जो विद्युत वाहक बल जिस दिशा में उत्पन्न होता है। देखो जैसे कि ये आप लोगों ने पढ़ा तो यहाँ पे क्या हुआ, इस धारावाही चालक के कारण, इस कुंडली के कारण ही हम लोगों को क्या प्राप्त हुआ, विद्युत वाहक बल। क्या प्राप्त हुआ हम लोगों को, विद्युत वाहक बल। तो यहाँ पर जो धारावाही चालक, धारावाही चालक में जो धारा बह रही है, तो जिस दिशा में बह रही है उसी दिशा में यहाँ पर क्या उत्पन्न होगा, विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा, ठीक है। तो इसका मतलब ये हम, हमारा अंगूठा क्या है, यहाँ पर विद्युत वाहक बल की दिशा को बता रहा है, जिस दिशा में चालक की गति हो रही है, और चालक की गति की दिशा में ही पहली कुंडली में क्या बहेगी, विद्युत धारा बहेगी, उसी दिशा में विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा। तो कंफ्यूज मत होना। और उसके बाद जो दूसरी कुंडली है, इस दूसरी कुंडली में जो यहाँ पर प्रेरित विद्युत धारा होगी, ये क्या है, देखो वो चालक, धारावाही चालक की विद्युत धारा है और ये प्रेरित विद्युत धारा है जो कि इस कुंडली की विद्युत वाहक बल के कारण उत्पन्न हो रहा है, ठीक है। तो दोनों में अंतर है। तो ये प्रेरित विद्युत धारा जो है उसकी दिशा क्या होगी, ये हमारी जो है इस तरह से अगर हम रखेंगे, तो अगर इस तरह से अगर हम लोग रखेंगे, ये देखो ये, तो ये आप लोग देख पा रहे हो कि बाहर की ओर, ये वाला बाहर की ओर हम लोगों को प्रेरित विद्युत धारा की दिशा जो है मिल रही है। बिल्कुल आप लोग लिख देख सकते हो यहाँ पर डायग्राम में।
बिल्कुल इसी के सिद्धांत पर आप लोगों का विद्युत जनित्र कार्य करता है। विद्युत जनित्र एक ऐसी युक्ति है जो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करती है। यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करती है। इसका मतलब है जितने भी मतलब बहुत बहुत बड़े बड़े इंडस्ट्री, मतलब कि हमारा जो hydro power plant, thermal power plant, आप लोगों ने अपने घरों के आसपास सुना होगा कि बहुत बड़ी बड़ी इंडस्ट्री होती है जहां पर जो है बिजली उत्पन्न करी जाती है, जिससे आपके घरों में जो है सप्लाई भेजा जाता है, ठीक है। तो वहां पर क्या करा जाता है, जनित्र का उपयोग करा जाता है। और इसके अलावा आप लोगों ने जो है जनित्र के उपयोग मतलब जनरेटर आप लोगों ने आ, मतलब छोटे छोटे फंक्शंस में आप लोगों ने देखा होगा, जैसे कि मैंने डीजे के बारे में एग्जाम्पल दिया था आप लोगों को स्टार्टिंग में ही, ठीक है। तो वहां पे क्या हो रहा था, विद्युत ऊर्जा उत्पन्न हो रही थी, यांत्रिक ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में उत्पन्न हो रही थी। तो कैसे उत्पन्न हो रही थी, तो इसके सिद्धांत को हम लोग देख लेते हैं कि यहाँ पर जो है दाहिने हाथ का नियम लगता है सबसे पहली बात, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि विद्युत जनित्र का सिद्धांत विद्युत चुंबकीय प्रेरण पर आधारित है। किस पर आधारित है? विद्युत चुंबकीय प्रेरण पर, और इस परिघटना पर आधारित है जिसके आधार पर कुंडली के तल पर चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है। क्या होता है? कुछ चुंबकीय फ्लक्स। अब बेटा चुंबकीय फ्लक्स आप लोगों के लिए काफी ज्यादा नया होगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो चुंबकीय बल रेखाएं जो जा रही है ना, चुंबकीय बल रेखाएं जो जा रही है, ठीक है, तो उन बल रेखाओं की वजह से ही यहाँ पर फ्लक्स आएगा। तो बेहतर है कि इसको थोड़ा सा आप यहाँ पर याद रख लो, क्योंकि चुंबकीय फ्लक्स का कॉन्सेप्ट आप पढ़ोगे कक्षा बारहवीं में, काफी नया होगा यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, ये बिल्कुल चुंबकीय प्रेरण के कारण ही चुंबकीय फ्लक्स मिलता है हम लोगों को। क्या मिलता है? चुंबकीय प्रेरण के कारण जो हम लोगों को विद्युत वाहक बल मिल रहा है ना, यहाँ पर आप लोग लिख सकते हो कि किसी कुंडली के तल पर विद्युत वाहक बल में क्या होता है, परिवर्तन होता है, उस कुंडली में प्रेरित विद्युत धारा प्रवाहित होती है, ठीक है। बेहतर है कि यहाँ पर चुंबकीय फ्लक्स के जगह में आप चुंबकीय विद्युत वाहक बल लिख लो कि विद्युत वाहक बल जो उत्पन्न हो रहा है, विद्युत वाहक बल क्या होता है, परिवर्तित होता है, क्योंकि ये विद्युत वाहक बल जो है यहाँ पर जो पहले वाले कॉइल में विद्युत धारा बह रही थी उस पर निर्भर करेगा, और पहले वाले कुंडली की विद्युत धारा पर ही आ, मतलब कि विद्युत वाहक बल जो है डिपेंड करता है, उसी की दिशा में ही होगा, ठीक है। तो इस प्रकार से क्या होगा कि यहाँ पर विद्युत वाहक बल के कारण, क्या विद्युत वाहक बल के कारण हम लोगों को क्या मिल रहा था, दूसरी कुंडली में हम लोगों को प्रेरित विद्युत धारा मिल रही थी। क्या मिल रही थी? दूसरी कुंडली में प्रेरित विद्युत धारा। देखो तो जो धारा है वो अलग है, प्रेरित विद्युत धारा अलग है। प्रेरित विद्युत धारा हम लोगों को क्यों मिल रही है, यहाँ पर यांत्रिक ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन होने से मिल रही है। यांत्रिक ऊर्जा का क्या विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन होने से मिल रही है। तो इस पर जो है निर्भर करता है आप लोगों का विद्युत जनित्र। और अगर इसकी संरचना की बात करें तो बिल्कुल ये संरचना भी लगभग आप लोगों के जो है विद्युत मोटर की संरचना की तरह ही है। दो चुंबक के बीच में यहाँ पर ये जो है कॉइल रखा गया है, बिल्कुल यहाँ पर भी क्या होगा, यहाँ पर हम लोग धारा प्रवाहित नहीं करवाएँगे। यहाँ पर अंतर सिर्फ ये है कि यहाँ पर हम लोगों ने क्या किया है, यहाँ पर हम लोगों ने जो है वहाँ पर देखो, वहाँ पर हम लोगों ने एक विद्युत परिपथ बनाया था जिसकी वजह से हम धारा प्रवाहित करवा रहे थे। यहाँ पर हम लोगों ने चुंबक रख दिया है और चुंबकीय प्रेरण के कारण, चुंबकीय प्रेरण के कारण हम लोगों को विद्युत धारा यहाँ पर क्या होगी, प्रेरित होगी और यहाँ पर हम लोगों को क्या मिलेगी, प्रेरित विद्युत धारा मिलेगी। क्या मिलेगी, प्रेरित विद्युत धारा। और कितनी प्रेरित विद्युत धारा मिल रही है ये किस पर निर्भर करेगा कि यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र के कारण, चुंबकीय प्रेरण के कारण कितना विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो पा रहा है, उस पर हमारी ये प्रेरित विद्युत धारा निर्भर करेगी। तो अगर हम लोगों को ज्यादा विद्युत धारा चाहिए तो हम लोगों को ज्यादा विद्युत वाहक बल यहाँ पर उत्पन्न करना पड़ेगा, ठीक है, चुंबकीय प्रभाव को और ज्यादा हम लोगों को मजबूत करना पड़ेगा। तो बिल्कुल विद्युत जनित्र, यहाँ पर भी हम लोगों ने आयताकार कुंडली ए बी सी डी ही लिया जैसे हम लोगों ने पहले लिया था, ठीक है, जिसे स्थायी चुंबक के बीच में दो ध्रुवों के बीच में हम लोगों ने रख दिया और इसके दो वलय हैं आर वन तथा आर, आर टू से इसको हम लोगों ने संयोजित कर दिया। तो आप लोग इसकी संरचना में देख सकते हो कि यहाँ पर हम लोगों ने दो वलय लिया। देखो वहां पर हम लोगों ने पी क्यू लिया था, यहाँ पर आर वन और are to है और बिल्कुल इसके ब्रश भी दो है, बी वन और बी टू, ठीक है। तो वहां पर जो है ब्रश एक्स और वाई में कनेक्टेड थे। कहाँ कनेक्टेड थे, एक्स और वाई में। तो बिल्कुल आपको जो है क्लास खत्म होने के बाद, ये वीडियो लेक्चर खत्म होने के बाद दोनों जो पिक्चर है इमेज उसको कॉपी में आजू बाजू में बना लेना, विद्युत जनित्र का और विद्युत मोटर का दोनों को कंपैरिजन करके पढ़ना, ठीक है, तो मजा आएगा आप लोगों को, ठीक। तो इस तरह से क्या किया, संयोजित किया। इन दोनों वलयों को भीतरी भाग विद्युत रोधी होता है, इन दोनों वलयों का भीतरी भाग वहां पर भी विद्युत रोधी था, तो ये वाली लाइन तो सेम है। दो स्थिर चालक ब्रश B1 और B2 हम लोगों ने देख किया, पृथक पृथक रूप से क्रमशः R1 और R2 वलय को दबाकर रखा जाता है, लगाया जाता है। अब उसका कारण जो है डिटेल में जब इंजीनियरिंग में जाया जाता है तब पढ़ा जाता है, बस केवल संरचना को अभी आप समझ लो, है ना। और बिल्कुल R1 और R2 जो वलय है भीतर की दूरी से जुड़े होते हैं, कुछ दूरी पर जुड़े होते हैं, चिपका कर तो नहीं जोड़ सकते हैं। चुंबकीय क्षेत्र के भीतर स्थित कुंडली, चुंबकीय क्षेत्र मतलब कि जो हम लोगों ने दो चुंबक रखे हैं जिसकी वजह से यहाँ पर क्या उत्पन्न होगा, यहाँ पर उत्पन्न होगा चुंबकीय क्षेत्र, ठीक है। तो जब यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा तो इस चुंबकीय क्षेत्र के कारण क्या होगा, यहाँ पर चुंबकीय प्रेरण होगा और विद्युत चुंबकीय प्रेरण के कारण यहाँ पर क्या उत्पन्न होगा, प्रेरित विद्युत धारा उत्पन्न होगी, जिसकी वजह से यहाँ पर क्या होगा, इस कॉइल में आप लोग देख पा रहे हो यहाँ पर जो है दिशा भी दिखाई गई है, ये जो दिशा दिखाई गई है ये प्रेरित विद्युत धारा की दिशा दिखाई है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, घूर्णन गति क्या होता है, चुंबकीय क्षेत्र के भीतर स्थित कुंडली आयताकार कुंडली में घूर्णन गति देती है, ठीक है। क्या देती है, घूर्णन गति देती है, मतलब कि यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र के प्रभाव की वजह से वो कुंडली घूमने लगती है और दूरी को यांत्रिक रूप से बाहर से घुमाया जाता है, ठीक है।
इसकी दूरी को यांत्रिक रूप से बाहर से घुमाया जाता है। दोनों ब्रश के बाहर सिरों को बाहरी परिपथ में विद्युत धारा के प्रभाव को दर्शाने के लिए क्या करा जाता है, गैल्वेनोमीटर संयोजित किया जाता है। इसका मतलब जो हम लोगों ने ये गैल्वेनोमीटर मतलब कि जो धारा मापी हम लोगों ने लगाया है, ठीक है, तो वो बस इसीलिए लगाया हुआ है क्योंकि इसीलिए लगाया हुआ है क्योंकि यहाँ पर जो है आ, मतलब विद्युत धारा प्रेरित होगी, उत्पन्न होगी। तो यहाँ पर हो क्या रहा है, जैसे कि हम लोगों ने इसको चुंबकीय क्षेत्र में रखा तो ये हमारा राइट हैंड रूल से ये जो है पहली वाली उंगली ये हमारी क्या हो गई, राइट हैंड रूल से ये हमारी पहली वाली उंगली चुंबकीय क्षेत्र हो गई, ठीक है। अब यहाँ पर मान लो कि चुंबकीय बल, विद्युत वाहक बल जो चुंबकीय बल जो है यहाँ पर चुंबकीय बल की दिशा मान लो कि इधर अंगूठे की तरफ है, अंगूठे की तरफ चुंबकीय बल की दिशा है, तो यहाँ पर मतलब यहाँ पर जो हम लोगों का प्रेरित विद्युत धारा होगा वो क्या होगा, मेरी मध्यमा की दिशा में यहाँ पर प्रेरित विद्युत धारा जो है उत्पन्न होगी, ठीक है। अब इसकी कार्यविधि बिल्कुल आप देख सकते हो कि आर्मेचर मतलब कुंडली को ही आर्मेचर बोलते हैं। एबीसीडी को दक्षिणावर्त दिशा में क्या करा जाता है, घुमाया जाता है। तो कुंडली में विद्युत चुंबकीय प्रेरण के कारण क्या उत्पन्न होता है, विद्युत धारा प्रेरित होती है। धारा की दिशा फ्लेमिंग के दाएँ हाथ के नियम से ज्ञात की जाती है, तो ऑलरेडी मैंने आप लोगों को बता दिया है। आधा चक्कर जैसे ही पूरा होता है तो धारा की दिशा क्या रहती है, वही रहती है। अतः पहले आधे चक्कर में धारा की दिशा B2 से B1 की तरफ रहेगी। तो पहले आधे चक्कर में धारा की दिशा किधर रहेगी, पहले आधे चक्कर में B2 से B1 की तरफ रहेगी। पर यही चीज सेम आप लोगों ने जब विद्युत मोटर में भी पढ़ा था तो विद्युत मोटर में भी क्या हुआ था, हम लोगों को एक ही तरफ उसको स्थायी बनाने के लिए हम लोगों ने वहां पर विभक्त वलय लगाया था। ठीक उसी प्रकार से जब हम लोगों ने इसकी संरचना पढ़ी तो यहाँ पर भी हम लोगों ने विभक्त वलय के जगह हम लोगों ने दो पूर्ण वलय का इस्तेमाल किया है, दो पूर्ण वलय का इस्तेमाल किया है। तो विद्युत धारा की दिशा को एक ही दिशा में बनाए रखने के लिए यहाँ पर जो विद्युत वलय है, ठीक है, यहाँ पर मतलब कि कुंडली को एक ही दिशा में घुमाने के लिए यहाँ पर विद्युत वलय जो है काम आएगा। अब आधे चक्र में जो है यहाँ पर विद्युत धारा की दिशा इस तरह से होगी, तो बचे हुए आधे चक्र में क्या होगी, विद्युत धारा की दिशा इस तरह से होगी। और इस तरह से जो परिपथ में विद्युत धारा उत्पन्न होती है ये प्रत्यावर्ती विद्युत धारा कहलाती है। और प्रत्यावर्ती विद्युत धारा का मतलब यही होता है कि ये जो विद्युत धारा उत्पन्न हो रही है एक बार जो है धनात्मक दिशा में ऊपर की ओर, एक बार ऋणात्मक दिशा में नीचे की ओर, ठीक है। तो ये प्रत्यावर्ती धारा उत्पन्न करता है। और बहुत सारे ऐसे यंत्र होते हैं जिससे प्रत्यावर्ती धारा को जो है एक सामान्य धारा में परिवर्तित किया जाता है, जिसको हम बोलते हैं दिष्ट धारा। तो आप लोगों को एक नया चीज यहाँ पर पता चला कि अभी तक के क्या हो रहा था, विद्युत धारा प्रेरित होकर के उत्पन्न हो रही थी, ठीक है। तो यहाँ पर जो उत्पन्न हो रही है वो इसकी दिशा आधे चक्र में अलग, आधे चक्र में अलग अलग होगी, जिसको हम जो प्रत्यावर्ती विद्युत धारा बोलते हैं। तो विद्युत धारा दो प्रकार के होते हैं, एक जो है दिष्ट धारा कहलाती है और एक जो है प्रत्यावर्ती धारा कहलाती है। आप लोग देख सकते हो कि ये दिष्ट धारा और प्रत्यावर्ती धारा में जो है मैंने आप लोगों के लिए अंतर लिखा हुआ लेकर के आया है।
पर बिल्कुल ये आप फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो, ये आपके समझने के लिए है कि दिष्ट धारा और प्रत्यावर्ती धारा में अंतर क्या होता है, किसको दिष्ट धारा बोलते हैं, किसको प्रत्यावर्ती धारा बोलते हैं। तो बिल्कुल जो हम अभी विद्युत जनित्र में उत्पन्न कर रहे हैं वो प्रत्यावर्ती धारा है, जिसमें दिशा और परिमाण क्या है, लगातार बदलती रहती है, दिशा और परिमाण लगातार बदलती रहती है। और बिल्कुल आप स्क्रीनशॉट लेकर के इसको पढ़ सकते हो, पर अभी हम फोकस करेंगे जो हम पढ़ रहे हैं, समझ रहे हैं कार्यविधि को समझने के लिए। तो इस तरह से प्रत्यावर्ती धारा जो है उत्पन्न होती है। और जल्दी से अगर क्विकली अगर चाहो तो आप देख सकते हो इसका बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा वीडियो आप देख सकते हो। यहाँ पर आपको मैं दिखाऊंगी इस वीडियो को प्ले करके, और इस वीडियो में आपको मिलेगा, देखो ये धारावाही चालक है, ठीक है, बिल्कुल जो हम लोगों ने थंब रूल सीखा था यहाँ पर, ठीक है, थंब रूल सीखा था हम लोगों ने, और जो हम लोगों ने कॉर्क का स्क्रू रूल सीखा था हम लोगों ने, ठीक है, हो गया। और इसकी स्पीड हम थोड़ी बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो अभी तक के हम लोगों ने पढ़ी थी, तो ये तो है नहीं, नहीं बेटा ये नहीं, आपको देखना चाहिए ये, ठीक है, आप ये देख सकते हो यहाँ पर। तो I am sorry, गलती से आपके लिए जो है बिल्कुल रॉन्ग वीडियो प्ले हो गया था, I am really sorry. तो हाँ, ये है आपका जनित्र। जनित्र की अंदर की संरचना बिल्कुल भी नहीं पढ़ना है, ये तो आपके इंजीनियरिंग का हिस्सा है, ठीक है। बस आपको समझना है यहाँ पर क्या समझना है कि विद्युत जनित्र चलता कैसे है। तो जस्ट ये इमेजिनेशन के लिए है, इसके कॉन्सेप्ट को आपको पूरा पूरा समझने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, चुंबक के बीच में हम आयताकार कुंडली को रखे होते हैं। यहाँ पर सब में क्या होती है, कुंडलियां लपेटी हुई होती है, ठीक है। क्या लपेटी हुई होती है, कुंडलियां लपेटी हुई होती है। और बिल्कुल ये जो है जब मध्य में रखी होती है तो ये घूर्णन गति करती है। क्या करती है ये, घूर्णन गति करती है। देखो ये आयताकार कुंडलियां घूर्णन गति करती है, सब में कुंडलियां लपेटी हुई है। देखते जाओ फटाफट। अब इसमें क्या होगा, विद्युत चुंबकीय प्रेरण होगा, क्योंकि हम इसको क्या करते हैं, दो बड़े-बड़े चुंबकों के बीच में रखते हैं, तो विद्युत चुंबकीय प्रेरण के फलस्वरूप यहाँ पर क्या उत्पन्न होगी, विद्युत धारा बहने लगेगी। आप लोग देख पा रहे हो यहाँ पर ब्लू कलर की लाइन है, वो विद्युत धारा की दिशा को बता रही है। और विद्युत धारा इस तरह से हम लोगों को जो है हर बार जो है इसकी दिशा हम लोगों को अलग और परिमाण बार बार बदलते हुए मिलता है। आधे चक्र में हम लोगों को अलग दिशा में मिल रहा है, आधे चक्र में हम लोगों को अलग दिशा में मिल रहा है। और लगातार ये जो कुंडली है इस तरह से गोल गोल लगातार घूम रही है। आप लोगों को देख के ज्यादा बहुत अच्छे से जो है यहाँ पर क्लियरिटी हो जा रही होगी, यहाँ पे क्लियर हो रहा होगा आप लोगों को।
है कि नहीं? देखते जाओ, बस प्रेरित विद्युत धारा उत्पन्न हो रही है। ये जो आपकी ब्लू लाइन एरो जो दिखा रहा है, ये प्रेरित विद्युत धारा की दिशा को बता रहा है। ये बार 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 इस तरह से चेंज हो रहा है, तो बार बार जो इस तरह से जो चेंज हो रहा है वो आपका विद्युत धारा। ये तीन लाइंस क्यों दिखा रही है ना, इसके ऊपर मत जाना, ये इंजीनियरिंग का है पार्ट। तो बस मैं आप लोगों को दिखाना चाहती थी अंदर की होता कैसे है, इमेजिन करवाना चाहती थी। तो I hope कि आप लोगों को काफी अच्छे से जो है इमेजिन हो गया होगा, ठीक है। तो इसके डिटेल्स पे तो अब हम नहीं जाएँगे, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोगों को प्रेरित विद्युत धारा प्राप्त हुई, ये हम लोगों ने देख लिया। और ये विद्युत धारा हम लोगों को प्रेरित होके मिल रही है, ये हम लोगों को कहाँ से पता चलेगा? तो हम लोगों को इस धारावाही आ, मतलब कि यहाँ पर जो जो धारा मापी हम लोगों ने लगाया है, गैल्वेनोमीटर जिसको बोलते हैं, हम लोगों को वहां से जो है क्लियर पता चल जाएगा, ठीक है। तो बस इतना ही था आप लोगों के विद्युत जनित्र में। और घरेलू विद्युत परिपथ की जब अगर हम बात करें तो ये जो घरेलू विद्युत परिपथ है आपका, ये सिंपल आपके घरों का जो कनेक्शन होता है वही आप लोगों को चित्र में यहाँ पर दिखाया गया है, दर्शाया गया है। और बिल्कुल यहाँ पर जो है आप लोगों को पता है कि जब आप लोगों के मीटर में नीचे में कनेक्ट होते हैं तो ये जो विद्युत मीटर आप लोगों के घर में लगा होता है तो वहां पर जो है एक उदासीन तार होता है और एक विद्युतमयी तार जिसमें से विद्युत जो धारा आती है, जो अभी अभी हम लोगों ने जो जनित्र के द्वारा जो उत्पन्न किया वो बिल्कुल ट्रांसफार्मर के माध्यम से घरों तक के पहुंचाए जाते हैं। और हमारे आपके घर में जो विद्युत धारा मतलब विद्युत धारा आते हैं उसके लिए ये परिपथ बना होता है। और बिल्कुल वहां पे एक अर्थिंग का तार भी जुड़ा हुआ होता है, बिल्कुल हरे कलर का तार आप लोगों ने देखा होगा। तो इस तरीके से किसी स्विच में भी आप लोगों ने तीन तरह के तार देखे होंगे, ठीक है। बिल्कुल आयरन में भी तीन तरह के तार होते हैं, एक हरे रंग का तार अर्थिंग का कार्य करता है। अर्थिंग का मतलब ये होता है कि मान लो कि झटका लगा, करंट लगा या विद्युत धारा कम ज्यादा हुई, ठीक है, तो वो सीधे सीधे कहाँ चली जाएगी, धरती में चली जाएगी और आपको किसी तरह से क्षति पहुंचने में जो है क्या होगी, क्षति नहीं पहुंचेगी। तो इसकी वजह से हम लोग क्या करते हैं, हर जगह जो बड़े इक्विपमेंट्स रहते हैं जैसे कि फ्रिज हो गया, कूलर हो गया, है ना, और ऐसे बहुत सारे यंत्र जहां पे हम क्या करते हैं भू संपर्क तार लगाए होते हैं। हम अपने घरेलू परिपथ के बारे में यहाँ पे बात कर रहे हैं, तो घरेलू परिपथ में भी क्या होता है, भू संपर्क तार जो है लगा हुआ होता है, ठीक है। इस तरह से वितरण बॉक्स होते हैं, इस वितरण बॉक्स में अंदर में फ्यूज लगे होते हैं और इन फ्यूज का काम क्या होता है, इन फ्यूज का काम होता है इन फ्यूज का काम ये होता है कि आ, मतलब जैसे कि मान लो कि अगर किसी कारण से, किसी कारणवश जो भी हमारी विद्युत धारा आ रही है घर में, अगर वो बहुत ज्यादा हो गई, ठीक है, तो इस फ्यूज की वजह से, क्या इस फ्यूज की वजह से मतलब you fuse जो है वो मतलब बिल्कुल डिस्कनेक्ट हो जाता है और हमारे घरों में जो है शॉर्ट सर्किट होने से जो है क्या हो जाता है, शॉर्ट सर्किट जो है होने से जो है हम बच जाते हैं। तो बिल्कुल इसमें आपको बहुत ज्यादा एग्जाम में कुछ पूछेगा नहीं, सिर्फ पूछेगा फ्यूज के बारे में पूछेगा। तो आप लोग देख सकते हो कि फ्यूज के बारे में लिखा हुआ है कि ये सुरक्षा के लिए लगाया जाता है घरों में, बहुत ही आवश्यक युक्ति है ये, ठीक है। फ्यूज ऐसे तार का टुकड़ा होता है जिसके पदार्थ का गलनांक क्या होता है, बहुत ही कम होता है। मतलब कि अगर गलती से भी थोड़ी भी विद्युत धारा जो है ज्यादा प्रवाहित हुई, अधिक विद्युत धारा प्रवाहित हुई, ठीक है, ओवरलोड हुआ, अति भार हुआ, तो अति भार के कारण फ्यूज का तार विद्युत धारा के उष्मीय प्रभाव के कारणवश गर्म होकर क्या हो जाता है, पिघल जाता है, जिसके फलस्वरूप जो हमारा परिपथ है वो क्या होता है, टूट जाता है। तो शॉर्ट सर्किट होने से हम क्या होते हैं, शॉर्ट सर्किट होने से हम बच जाते हैं और धारा प्रवाहित होनी बंद हो जाती है, जिसके कारण हमारा परिपथ जो है मतलब डिस्कनेक्ट हो जाता है और उपकरण जो है खराब होने से बच जाता है, ठीक है। तो आपने देखा कि फ्यूज का कितना इंपॉर्टेंट इस्तेमाल है, ठीक है। तो बिल्कुल ये महत्वपूर्ण तथ्य आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, जो भी अब तक के हम लोगों ने पढ़ा है सारी चीजें यहाँ पर लिखी हुई है, फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो एक बार, बिल्कुल आप क्विक रिवाइज कर सकते हो। हम लोगों ने किसके किसके बारे में पढ़ा, हम लोगों ने यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र के बारे में पढ़ा, चुंबक, चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के बारे में, उनके गुणों के बारे में पढ़ा, फिर सीधे धारावाही चालक तार के कारण कैसे चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो रहा है, वृत्ताकार पाश के कारण कैसे चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो रहा है, फिर हम लोगों ने परिनालिका के बारे में पढ़ा कि फेरों की कुंडली में कैसे तांबे के तार के फेरों की कुंडली में जो है विद्युत क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है, और विद्युत चुंबक में नरम लोहे के क्रोड और चारों तरफ जो है किस तरीके से लपेटा हुआ होता है, जिससे हम लोगों को परिनालिका जो है मिलती है। तो बिल्कुल परिनालिका की पूरी कहानी हम लोगों ने पढ़ी और उसके बाद हम लोगों ने क्या पढ़ा, उसके बाद हम लोगों ने जो है आ, सारे नियम पढ़े, फ्लेमिंग के दाएँ हाथ का नियम, बाएँ हाथ का नियम, सब कुछ हम लोगों ने पढ़ लिया। और धारावाही चालक तार को जब हम चुंबकीय क्षेत्र में रख रहे थे तो फ्लेमिंग के बाएँ हाथ के नियम लग रहा था वहाँ पर, जिसके कारण हम लोगों को विद्युत मोटर का सिद्धांत प्राप्त हो रहा था। तो उस सिद्धांत के बारे में भी हम लोगों ने पढ़ लिया, उस उपकरण का सारा कार्यविधि सिद्धांत सब कुछ देख लिया। ठीक उसी तरीके से हम लोगों ने विद्युत चुंबकीय प्रेरण की घटना के बारे में पढ़ा और इस विद्युत चुंबकीय प्रेरण की घटना के कारण, इस विद्युत चुंबकीय प्रेरण की घटना के कारण किस तरह से हम लोगों को क्या प्राप्त होता है, किस तरह से हम लोगों को यहाँ पे प्रेरित विद्युत धारा प्राप्त होती है, और इस प्रेरण के सिद्धांत पर हमारा जो विद्युत जनित्र है कार्य करता है। यहाँ पर फ्लेमिंग के दाहिने हाथ का नियम लगता है, इसके बारे में हम लोगों ने पढ़ लिया पूरा, जो कि यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट कर रहा है। और बिल्कुल ये सारी चीजें तो हो गई है हमारी, सब कुछ हम लोगों ने पढ़ लिया, दाएँ हाथ का नियम, बाएँ हाथ का नियम, प्रत्यावर्ती धारा और दिष्ट धारा में मैंने आप लोगों को जो है मतलब यहाँ पर बताया कि जो विद्युत जनित्र के द्वारा हम लोगों की प्रत्यावर्ती धारा उत्पन्न हो रही है वहाँ पर दिशा और परिमाण बार बार बदल रही है, जबकि जो दूसरी प्रकार की जो धारा है वो हमारी दिष्ट धारा कहलाती है, जिसमें मान परिवर्तित नहीं होता है, निश्चित दिशा में रहता है। इसके बारे में बिल्कुल भी डिटेल नहीं पढ़ना है, पर क्योंकि हम लोगों ने विद्युत जनित्र पढ़ा तो वहाँ पे हम लोगों ने प्रेरित विद्युत धारा का वहां पर गुण देखा कि हर बार आधे में अलग आधे में अलग प्रत्यावर्ती धारा उत्पन्न हो रही थी, तो आप लोगों के लिए काफी ज्यादा नया था, इसलिए मैं ये बिल्कुल जो है प्रत्यावर्ती धारा और दिष्ट धारा में अंतर आप लोगों के लिए लेकर के आई हूं, ठीक है। तो बस आप स्क्रीनशॉट लेकर के उसको थोड़ा सा समझ सकते हैं, अंडरस्टैंड कर सकते हैं, ठीक। तो बिल्कुल यहां पर आज का हमारा ये बहुत ही पावरफुल सेशन और चुंबक का जो भी मैजिक था ये पूरा आप लोगों ने आज के सेशन में देख लिया। बहुत सारे वीडियोस भी हम लोगों ने देखे, बहुत ही मजेदार सेशन हम लोगों ने आज ये पूरा किया। बिल्कुल कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट्स के माध्यम से मेरे से पूछ सकते हैं, ठीक है। और बिल्कुल इसी तरह आप लोगों के लिए हम वीडियोस लेकर के आते ही रहेंगे, ठीक है। तो हम मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बच्चों।